अस्सलामु अलेकुम नौवेल स्लेवरी में खुशाम दी हाजरे खिदमत है बहुत ही खुसरत प्यारी सी नौवेल के साथ हमारी नौवेल एक्स्ट्रीम लफ बेस नौवेल है लव एट फॉस साइड बेस नौवेल है और किड्नेपिंग बेस नौवेल है हमारी नौविल का हीरो बहुत ही केरी और एक बिजनेसमेन है और हमारी नौविल की हिरोईन निडर है और गरीब है लेकिन उस पर अपने घर की जिम्मेदारिया है उनकी लोई स्टोरी किस तरह से आगे बढ़ती है आप लोग रीट कीजिए का सुनिए का आपको जरूर लाएंगी चलिए बढ़ते हैं हमारी खुबसरत सी नौविल के जानेब पूरे घर में सफे मातम बिच्छा था भांध भांध की आवासे लोग रो रहे थे अफसोस वरे जुम्लों का तबादला हो रहा था बहुत से औरते उसके साथ लिपट कर रो रही थी मगर वो यक साथ किसमत के होने वाले सितम से बढ़कर अपनी फैमिली की कफालत पर ठिक गई थी आंसों मातम वो सब भूल गई थी बेयकीनी की कैफियत थी कल तक तो बाबा बिलकुर ठीक थे और सुबा फजर की नमाज के दौरान ही ऐसा हार्ट टेक हुआ के पहली बार में ही उनकी ज साफ कर रहे थे जिन्दकी के हकिकत बस इतनी ही है इनसान के मरते ही सब अपनी अपनी दुनिया में मगन हो जाते हैं सिवाए उनके जिनका सबसे खरीबी रिच्टा उनसे जुदा हो जाता है अराज, वलिया, यमना, मुस्तफा और साइरा के अलावा इस दुख से किसी का त जालुक मतवस्त घराने से था, सदाकत बैंक में कलक की नौकरी करता था, तोनों के तीन बच्चे थे, विलिया बड़ी थी, उसके बाद यमना और मुस्तफा सबसे चोटा था, विलिया ने हाल ही में प्राइवेट गिरेजवेशन किया था, यमना अभी एफए के फास्ट को जैसे तैसे पढ़ाने का बेड़ा सर ले लिया था, विलिया बिये के बाद चोटी मोटी नौकरी ढून रही थी, मगर आचकल मुल्क के जो हालात है, इसमें एमे और एमफुल पाद जूदिया चटखा रहें, उसके बिये को किसने पूछना था, अभी वो इस ताकुदो पैसे कहां से ला जाया, कि जिन्दगी ने उसे इलाज की महलत ही न दी, अपने पीछे तीन बच्चों और वीवी को लावरिष छोड़ के चला गया, रिष्टदारों ने गुर्बत की वज़े से बहुत पहले उनसे मिलना जुनना छोड़ रखा था, हाँ, मगर अल्लह ने महलेदार रिष्टेदारों से बढ़कर अच्छे दिये थे, अब भी उन्होंने उन चारों पर च्छाओं रुकर रखी थी, वो सब तो गम्मे निढाल थे, इधा उधर वाले ही महमानों और कफन दफन का इंतिसाम कर रहे थे, अम्मा, आप क्यों नहीं समझ रही, यह महलेदारी उठाने से इंकार कर शुके थे, दो लाख उनके कितने दिन काम आ सकते थे, विलिया इस वक्त मां के पास बैठी कपड़े सिलाई करने की जाज़त मांग रही थी, साहरा वी कपड़े सिलाई करती थी, बच्चियों को इसने सिखाया भी था, मगर अपने साथ इस कितनी जगों पे अपलाई किया है, मगर बेरोजगारी सहत तक बढ़ चुकी है, कि मुझे कहां से नौकरी मिलेगी, और जो आस परोस के स्कुलों में मिलती है, तो वो छे साथ हजार से आगे देने की बात नहीं करते, अमा, इस महिंगाई में छे साथ हजार से हम कैसे किया साइरा मतजस हुई, में फड़क पर मैं एक छोटा सा होटल या खाने पीने की दुकान खुल लूँ, बहुत से लोग आते जाते हैं, मजदूर तबका होता है, हमारी दुकान चल जाएगी, और आप ही तो कहती है कि मेरे हाथ में बहुत साइका है, तो क्यों ना उसे ब बताओ, वो बेबसी से रो दी, अभी हाथ में वो पैसे है जो अबा के बैंक वालों ने दीए है, हम दुकान किराए पे ले सकते हैं, जब यवी खतम हो गए तो अम्मा सोचो क्या करेंगे, सारा बेबसी से आंसों भरी, आंखों को मेंच कर रह गई, दुपट्टा मुपे रखकर बमश्किल सिस्कियां रोकी, विलिया मां के पास चार पाई पर बैठ की, मुस्तफा और यमना भी मां से लिपढ़ के, अम्मा मैंने आज दिलावर से बात की थी, वो कह रहा था कि वो और उसके दो तिन और दोस्त मेरी मदद को तयार है, मैं सिर्व दुकान के एक ख़ूस उसे में पकाऊंगी, लोगों को खाना देना, ये सब वो संभालेंगे, और अभी तनक्वा, उन्होंने तनक्वा लेने से भी मना कर दिया है, कह रहा था, बैजी एक महीने बात सोचेंगे, अभी काम शुरू करो, वो साथ वाले रफीक चाचा के बेटे के बारे मे मा को बताने रगी, रफीक चाचा हकीकत में चाचा से बढ़कर थे, कहने को गैर मगर अपनों से बढ़कर उन्होंने उन लोगों का हमेशा साथ दिया था, दिलावर को को चरसा विलिया ने पढ़ाया भी था, इसलिए वो भी उसकी बहुत इज़त करता था, यही हाल उसके गहरे मिली तसलिया देने लगी और वो सब कर भी क्या सकते थे, यह कड़वा घूट तो उन्हें पीना ही था, तायरा को मानते ही बनी, आफिस का दर्वाजा अचलत में खोल के बंदर दाखल वा, पीछे पीछे रियास फाइल थामे इतनी ही तेजी में आया, दारिम ने टे चोड़े शफाफ माते पे बल वाज़े थे, सित्वानाग पे गुसे के बास, हलकी सी सुर्खे दराई थे, तर वो मैंने सोचा हम खुद मौमला हंडल करने की कोशिश करते हैं, अब आपको क्या दूर बैठे परिशान करें, रियास ने सचाय से अपना दिफा क्या जानता दारियों को जूट से शदीद नफरत है, रियास साहब में शार्जा गया था, दुनिया से नहीं चला गया था, और क्या आपको मैंने ये अथर्टी दे रखी है कि किसी डीलर से बात ना बनने पर आप मेरे इल्म में लाए बगर अपनी मर्जी से कोशिश करतें फिर, रिया रियास जाने रखा, फिर कुछ सोच कर रुका, सर वो एक और बात भी बतानी थी, अपके बार वो डरा डरा बोला, जी बताए, दारियम अपने सामने लेपटॉप खोल चुका था, एक हाथ से कोट का बटन कोल कर कोट उतार कर कुरसी के पीछे रखा, सर वो ये नौकरी छो पाते हुकम सादिर किया, जी जी सर, अभी बेचता हूं लिया, जल्दी से उसके आफिस से भागने के इसे अंदास में निकला, साहरा से इजासत मिलते ही, विलिया ने दिलावर और रफीक चाचा को घर पे बुलाया था, साहरा इदत की वज़े से उनके सामने नहीं आ सकती बात हो गई है, बस दो चार दिन में वो दुकान के चाबी हमारे हवाले कर देंगे, पंद्रह हसार महाना पे दुकान देने पे मान गए हैं, बिल के पैसे अलग होगे, रफीक ने तफसीर से बताया, आपा, मैंने दोस्त से बात कर ली है, वो से करहें दुकान से हमें सब फ आए, तो फिर कोई टेंशन नहीं, मैंने सब के पैसों का हिसाब इस डायरी में लिख लिया है, तुम ये अपने पास रख लो, एक कौपी उसकी मेरे पास होगी, एक तुम्हारे पास ताके हिसाब किताब इधर उधर ना हो, दिलावान एक डायरी उसके जानी बढ़ाई ज खोल देता है, मैं आप दुनों का शुक्रिया किस मूँ से अदा करू, नम लहजे और तशक कोई भाई नजरों से वो उन्हें देख रही थी, ले जहली ना हो तो, बाप और भाई को भी कोई शुक्रिया कहता है, मेरे इतनी हाला आप नहीं, मैंना मैं कभी तुम्हे ये सब ना करने देता, रफीक अपने जगे से उठकर विलिया के सर पर हाथ रखते हुए बोला, आपा आज तो ये कह दिया है, आइंदा ना कहना, दिलावर भी मान, भरी नाराज किसे बोला, बस तुम मेनों लिखो, और मुझे चीज़े बताओ, जो हम बनाएंगे, उसके लिए एक और काम निकाल चुका था, मेरा ख्याल है आगास, बिर्यानी, पकड़ो और समोसों से करते, एक बार ये चल पड़े तो फिर और चीज़ों का इसाफ़ा कर लेंगे, अपना ख्याल साहर करते हैं, उसमें रफीक अ दिलावर से पुछा, बिलकुल सही, अभी खरीब के ल ले जाना, कुछ चीज़े मैं रात में बना लिया करूंगी, और कुछ वहीं मिक्स कर लूँगी, हाँ ठीक है, दिलावर रफीक को देर मजीद बैट कर उसके दुकान को ही डिसकस करते रहे, फिर वापसी के लिए उड़ गए, उनके जाते ही साहरा बाहर आई, अल्ला तु लोगों को भी उसकी अजासत देता हूं, दारिम ने अगले दिन आफिस आते रियास की तल्बी की, जिस सर मैंने एक लड़के से बात की है, मेरा जानने वाला है, वो कह राता कि एक दो दिन में बंदो बस हो जाएगा, रियास ने उससे तसली दी, प्लीज दरा जल्दी, द दारिम ने मा को तसली दी, ओफ ममी, प्लीज क्या ये जरूरी है कि हर बार यही टॉपिक डिसकस हो, मुझे फिलाल अपनी मर्जी के लड़की नहीं मिली, जब मिली आपको बता दूँगा, और यकीन करे, देर नहीं लगाऊंगा, उसके घनी मुचों के साय तले मौजूद खुबसूरत तराशिद लब मस्कुराए, अच्छा कल कहां कहां मिटिंग है, अब उन्हीं मौजूद से हटा कर, उनके मतलब के मौजूद पे आ चुका था, और इसकी कोशिश कामियाब ही, सदव भी अपनी अमेरिका में होने वाली मिटिंग्स के तफसिलाद बताने लग डेरी फॉर्म्स और फैक्टरीज को वही समाल रहा था, चबके सदव एंजियो की सीई ओ थी, ये एंजियो औरतों के साथ होने वाले जल्मों सितम को मनजर आम पर लाकर उनकी मदद करवाते थे, दारी मगर इस एंजियों के खिलाफ नहीं था, तो हक में भी नहीं था, बह यावर मलिक में, ये एक मसरूफियत का जर्या था, इसलिए उन्हें मना नहीं करते थे, बलकि खुद भी वक्तन फॉक्तन डूनेट करते रहते थे, यार एक बखुत बड़े बंदे के ओफिस से ओफर आई है, उन्हें कुक चाहिए, तो बाजी से बात कर, वो वहाँ थे, शेहजाद की दिमाग में इसी वक्त से खलबली मची हुई थी, उस सब दोस इस वक्त विलिया की दुकान सजा रहे थे, मुक्तलिफ चीज़े सेट कर रहे थे, कल से उन्होंने दुकान पर काम करना शुरू करना था, नहीं यार, मैं उन्हें अच्छे से जानता हूं, और वैसे माहूल का कुछ नहीं पता, यहां तो हम सब होंगे ना, उनके पास, उनकी तरफ महली निगावे नहीं उतने देंगे, मगर वहां तो जानता है, ओफिस इसका माहूल कैसा होता है, दिलावर के लहज़न भाईयों जैसी फिकर थी, ऐसे ही तो विलिया उस पर इतना अंदह दिमाद नहीं करती थी, अच्छा, चल, जैसे तेरी मर्जी, खेर मैं तो कल जा कर देखता हूँ, वो दिलावर के दो टोक अंदास पर खामोश हो गया, जल्दी जल्दी वो सब काम निप्टाने लगे, सर मैं लड़के को ले आया हूँ, लियास साफ दारिम के ऑफि साथ ही पीछी पीछी उसके आफिस में दाखल लुआ, किस लड़के को, दारिम के जहन से महूं हो चुका था कि वो किस बारे में बात कर रहे है, आफिस के कुरसी पर बैठे एक हाथ मुबाइल थामे, वो अचंबे से बोला, तर वो कुक के लिए आपको बताया था, दारिम के सवाल पर नोने सहूलत से जवाब दिया, ओ हाँ, ले आए उसे, मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन लेना चाहता हूँ, दारिम ने मुबाइल मेंस पर रखा, और उन्हें फोरां से लड़के को लाने के लिए इशारा किया, वो ल्टे कदमों बाहर की चानिव गए, चंदी दारिम को सलाम किया, वालेकुमसलाम, आओ, बैठो, दारिम ने सीधा हाथ उठा कर उसे मेज के दूसरी जाने रखी कुरसी पर बैठने का इशारा किया, वो शुक्रिया करते हो, बैठ गया, लियास साहब भी उसके बैठते ही, साथ वाली कुरसी समाल चुके थे, क्या नाम दिया, आगे क्यों नहीं पढ़ा, सची इतने वसायल नहीं थे के पढ़ता, और अगर पढ़ता तो घर का हंडी चुला कैसे चलता, बस, कमाने के लिए निकल पढ़ा, उसकी बाद पे दारिम के चहरे पे गहरा साया लहराया, अभी उस लड़के क्यों मरी क्या थी, अब व तुम्हेरी कुछ शरायत है, तो तुम्हें माननी पड़ेगी, दारिम की बात पर उसने फॉरन सरह लाया, ता जो कहेंगे मानूगा, उसने जल्दी से हामी भरी, पहले तो ये के तुम यहां काम करने के साथ-साथ बी-ए की तैयारी करोगे, और चब बी-ए के पेपर पास क कर लोगे, ता तनुफ़ा में इजाफा हो जाएगा, दुसरा एके तीन महीने के प्रोफेशन प्रियर्ड के बात तुम यहां के मस्तकिल वरकर बन जाओगे, लहाजा तुम्हारे वालिद का इलाज और उनकी माजूरी को बहतरी में बदलने के लिए हम पूरी कोशिश करें उसकी शरायत पर शहजाद के आंके नम ही, बहुत शुक्री है सर, मैं जरूर पढ़ाई डारी रखूंगा, नम मगर मस्कुराते लहजे में उसके हामी बहने पर दारी लमा बर को मस्कुराया, गुट, रियास साब अब उसके काम की नुईयर बता दे और सफाई पर मैं किसी बात का कम्प्रॉमाइज नहीं करूंगा, रियास से मखातिब होते आखरी बात उसने शहजाद को देखकर तंबीही लहजे में की, जी जी सर, कोई शिकायत नहीं होगी, शहजाद भी उसकी बात का मतलब समझ गया, ग्रेट, उसकी बात खत्म होते रियास साब शहजाद को कुलियर उसके ऑफिस से बाहर आ गए आज उसका पहला दिन था दुकान पर सायरा से दुआइं लेकर वह अश्कबार निगाहों से अपने दुकान में दाखल हुए हर हर कदम पर उसे बाप की याद सता रही थी कौन से ऐसी लड़की होती है कि जिसका घर की चार दीवारी से बाहर निकलकर जमाने की सरदो करम नजडरी बरदाश करने को दिल करता है मंगर उसे बरदाश करना था वो कर रही थी, अपने घरवालों के लिए, अल्लह ने पेट और भूग की ऐसी जरूरत इंसान के साथ लगा रखी है, कि जिसको पूरा करने के लिए इनसान को हाथ पाउ मालने पड़ते हैं, और इसी मजबूरी की वज़े से विलिया को घर से बाहर निकलना पड़ा, मुस्त दुकान का नाम उसने मुस्तफा होटल के नाम से ही रखा था, महले वाले जानते थे इसलिए सारा दिन उसकी मदद के लिए गाहा की बढ़ाते रहे, दिलावा ने कुछ सेटिंग अरेंजमेंट दुकान के अंदर रखा था और कुछ बाहर, उसे उमीद थी कि इतने मुखल इस लोगों के हमराही में उसका कारोबार जल्दी तरक्य करेगा, आज उसे दुकान पर काम शुरू के पांचवा रोज था, और दिन बनी लोगों का रश बढ़ता जा रहा था, दो पैर का वक्त था कि एकदम विलिया को बाहर से कुछ शोर की आवाज आई, ये शोर कुछ गयर मामुली नौयत का था, उसने जरा सा पर्दा सरका कर बाहर देखा तो जीब से विलिये वाले लोग पार की कुर्सियों पर बैठे नजर आए, विलिया का दिल परिशान सा हुआ, सामने दो मर्द बैठे थे लंबे लंबे बालों वाले, क्रेबान के बटन खुले थे, स थोड़ी ही देर में दिलावर ने एक और काम करने वाले लड़के को विलिया के पास भेजा, जी बाजी, उस लड़के के शकल पर भी बारा बजे थे, कुछ परिशान सा दिख रहा था, मुदासे, ये बाहर कौन लग है, दिलावर को क्यों घेरे बैठे है, उसने तश्वी भरी, नहीं बताती, उसने भी वादा किया, बाजी, ये यहां के जमाद के गुंडे है, जो भी दुकान यहां खुलती है, वो इनसे भत्ता लेते है, दिलावर को भी मच्जबूर कर रहे कि हर हफ़ते उन्हें इस दुकान के कमाई का 30% देना होगा, अगर ना दिया तो बाजी वो धंकी दे रहे कि ऐसा ना किया तो वो तुम्हारे घर में घुसकर, दंगा फसाद करेगे, मदसर ने हिचकचाते बात की, वीलिया सर थाम कर बैठ की, कैसा माच्रिया है कि जिसमें एक औरत सुकून से रोजी रोटी भी नहीं कमा सकती, दो आंसु लुड़कर गा जो, उसने सरसबात मिलाते मदसर को कहा, वो पर्दा हटा कर बाहर निकल गया, कुछी देर बाद दिलावर उसके सामने मौजूद था, दिलावर पुछ इतना कहते हुने हर हफ़ते का उतना हिस्ता दे दो, वीलिया ने कुछ भी पूछे बिना उसे हुकम दिया, आपा, इस खमाश के लोग है, हमारी फिस्मत में जितना होगा लाह हमें दे देगा, प्लीज, उसने हाथ जोड़े उचानती थी, ये लोग इंकार करने वालों को उठा कर ले जाते हैं और फिर, बंद बोरी लाशे उनके घर वालों को देते हैं, विस दुकान के किसी बंदे को जाली कुरसियों को देखा और सुपका सांस लिया, रात तक के खबर जंग में आप की तरह, पूरे महलने में फैल चुकी थी किसे जमाद के लोग विल्या की दुकान पर भट्ता खोरी की नियास से आये थे, अद दिलावर को अच्छा धंका कर गये हैं, विक कैसे मुम्किन ठापतां खनान था को पता चल जाता और सारा को पता ना चलता, रात में जिस वक्त विल्या दुकान बं करके वापसा आई सारा उसे घर के दाकली दर PK गंके देए 7Lीया किजफे से निकल कर सेहन में आई, विल्या कि मैं क्या सुन रही हूँ बेटा, परिशान हाल सारा को द यमना इतनी देर में पानी लेकर आई विलिया ने चादर और कंदे से लटका बैग उतार कर चार पाई पर रखा सायरा को नजर अंदास करके यमीना से पानी का गिलास लेकर चार पाई पर बढ़ते एक ही सांस में पी गई विलिया देख बहाना मत करना कोई सायरा उसकी खामशी को चानती थी कि वो इतना वक्त तभी लेती थी जब उसे कोई बहाना गड़ना होता अमा ऐसा नहीं है आप इदर बैठे खाली किलास यमीना को थमाते उसने सायरा का हाथ थाम कर अपने पास बिठाया देखो अमा घर से बाहर के दुनिया आपको हर कदम पर निगनने को तयार होती है बच्टे वही है जो इस दुनिया के साथ और उसके मताबिक इस दरिया में बहते जाए जिसमें मोजो का रुख अपने मताबिक मोड़ा हुआ हाँ फिर तुफान ही आ जाता है और ऐसे तुफान दरिया में मौजोद हर चीज़ को निगल जाते है आप ये समझो के मैं भी अब इस दरिया में निकल खड़ी हुई हूँ और मुझे उसकी मौजो के साथ बहना है ऐसे में मुझे इसका साथ देना है और भता खोर तब तक हमारे खिलाफ नहीं हो सकते जब तक हम उनकी बात नहीं मानते अगर इंकार किया तो वो हमें निंगल जाएंगे विलिया ने बहुत तरीके से माँ को समझाना चाहा तो बेटा यही तो कह रही हूँ तू तू बस छोड़ ये सब बंकर दुकान बेटा मेरी दुनिया तुम तीनों ही हो मैं बरदाश नहीं कर पाऊंगे अगर तुम तीनों में से किसी को भी कुछ हुआ साहरा मुपर हाथ रखे रोने लगी कब से दब्द किये हुए थी अमा कुछ नहीं होता पिलीज आप ऐसे करेगी तो हमारा क्या होगा मुझे आपके होसले और हिमत की जरुत है अगर आप यू हार कर बैठ गई तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी अमा पेट पालने के लिए बहुत कुछ देखना पड़ता है अब मुझे इन चन्द दिनों में अंताज़ा हो गया है मगर मैं आप में से किसी को इस दुनिया के जलक नहीं दिखाना चाहती अमा पिलीज मेरा होसला बने मुझे कमजोर ना करे विलिया सायरा को साथ लगाए अश्कबार ही वो भी इस वाके के बाद से अब तक अपने आसों अंदर ही अंदर चमा किया हुए थी अब मा को सामने देखकर जब्त खो गई मैं आप लोगों के लिए मस्बूर चटान बना चाहती हूँ भर-भरी रेत का ठेला नहीं कहां से इसे ऐसी बड़ी बड़ी बाते आगई थी सारा नहीं जानती थी मगर सच है के मा का साइबान उठते ही बच्चे बड़े होचाते है सारा को विलिया की बाते सुनकर अंदाजा हो गया था ठीक है मेरी जान मगर एक वादा कर कहीं भी तुझे जरा सा खुद को भी तकलीब पहुशने का शायबा तक हुआ तो ये कारुबार बंद कर देगी विलिया तेरी जान से बढ़कर हमारी भूख मुझे अजीज नहीं है सारा ने आसों पोश्टे उसका चहरा हाथों में लेकर महबब से चूर लहजे में कहा मैं वादा करती हूं अमा अब खाना खिला दो बहुत भुक लगी है मां की हिम्मत बंते देखकर उसने भी खुद पर जब्द करके मौजू ही बदर डाला हाँ हाँ चल यमीना खाना लगा सारा ने दूसरी चार पाई पर बठी यमीना को पुकारा जी अमा वो भी मां और बेहन को रोता देखकर परिशान थी आसों उसकी भी आँखों में रवा थे आसों पोश्टे वो थी जी डैट मैं बस मम्मी को लेने के लिए निकल रहा हूँ हाँ आप दूसरी काड़ी भी भी बिचवा दे सामान उनका उस पर आ जाएगा और मैं मम्मी को ले आँगा घड़ी की सुईयों को दो और बारा पर मौजूद देखकर वो तेजी से सीट से खड़ा हुआ कोट कुर्सी की पुछ्ट से उठा कर पहना उसी इसना में यावर की उसके मुबाल पर कॉल आ गई बाप से बात करता हुआ वो ओफिस से निकल रहा था जैसे ही अपने रूम से निकला रियास साहब जो लंच करने मसरूफ थे दारिंग को अपनी सीट के पास आता देखकर उठ खड़ वे रियास साहब मैं एरपोर्ट जा रहा हूँ कोई जरूरी कॉल आएगी तो प्लीस आप फिंडर कर लीजेगा तो ड़ाई घंटे तक मेरी वापसी होगी रियास को काम बताता हुआ वो अचलत में बोला तर आपका लंच शहजाद त्यार कर चुका है नहीं अपर टाइम नहीं है शहजाद को मना करना याद ही नहीं रहा खेर वो आप देख लीजे का मैं निकलता हूँ हाथ के शारे से मना करते हुए वो तेजी से बाहर की जानी बढ़ा आज रश मामोल से जादा था या फिर विलिया को ही मैसुस हो रहा था 11 बजे से दुकान पर रश बढ़ता जा रहा था और उसके काम करने के रफतार भी आज तो उसे लग रहा था वो शदीद ठक जाएगी काम जादा बढ़ गया तो उसने कुछ चीजे मां को फोन करके घर से बनाने का कहा ताके गाहक वक्त पर अपने मतलब की चीज़ ना मिलने पर खफा नहों दिलावर को कॉल करके उसने अपने पास आने का कहा वो पर्दा हटा कर विलिया के पास आया जी आप आज खेर है रश काफी जादा है विलिया ने कब से दिमाग में कल बलाने वाला सवाल पूछा हाँ वो आज कोई जलूस है तो बहुत से लोग जो सड़क पर निकले थे वो फंस गहे उनका नुकसान है और हमारा फायता दिलावार ने मस्कुराते वज़े बताई विलिया भी मस्कुराई अच्छा मैंने घजसे कुछ चीज़े बनवा ली है तुम किसी लड़के को बेच कर मंगवा लो आज ज़रुत से ज़्यादा रश्ट था तो मुझसे अकेले मैनेज नहीं हो पाया विलिया ने उसे काम बताया लो जबरदस्त हो गया मैं बस अभी फखर को भेचता हूँ वो जल्दी से कहकर वापस मुड़ा बाकर क्या मसला है ये ट्रैफिक क्यों चाम है यहां बीस मिनिट हो चुके थे उन्हें सड़क पर खड़े ना तो आगे सिगनल था और ना ही कोई नाका के फसने के वज़े समझ आती दारीम जल्दी एरपोर्ट पर पहुशना चाता था और उतनी देर हो रही थी पुरे दो हफते बाद सदफ वापस आ रही थी आइरिम उन्ने बहुत मिस्ट कर रहा था वह शुरू से मां से बहुत करीब रहता था इसलिए हमेशा उनके दूर्स पर जाने के बाद वो उन्हें بहुत मिस्ट करता था तीन बचे के फिलाइट थी वो जो आदे घंटे में पहुँचने का सोचे वे था बिस मिर्च तो यही सड़क पर लग गए थे और इसके अलावा कोई और रास्ता भी नहीं था जहां से एरपोर्ट जाया जाता सन मैं बाहर निकल का देखता हूं इसके ड्रावर ने बाहर ने बाहर जाकर लोगों से पूछने का सोचा और अगले ही लमें वो बाहर जा चुका था कुछ देर बाद दो लोगों से बात करके वो आपस गाड़ी में आकर बठा स्थार आगे कोई जलू से दो गंटे तक हम यहां से नहीं निकल सकते उसके बात पर दारिम अच्छा खासा तब गया क्या मुसीबत है जुनलाट रूट पर थी यहां से वापस भी नहीं निकल सकते दारिम ने पिछे मोर कर अपने पिछे गाड़ियों के यह लंबी खतार देखकर स्वाल किया यह खुद से मुखाती हुआ बाकि समझने से खासिर था नहीं सर बहुत मुख्किल है बाकिर ने भी गर्दन मोर कर पीछे देखा रूमाय उसे से कोया हुआ अब दो गंटे उन्हें गाड़ी महीं बैटना था दारिम को सोचकर एकोफ तश्रू हो गई यार तुम ऐसा करो यहां कही से कुछ खा पी लो मेरी वज़े से तुमारा लंच भी निकल गया दारिम ने खिर्की से बाहर देखते हुए कहा और इनकी काफी सारे चोटे चोटे होटेल थे सर आपने लंच कर लिया था बाकिर ने उसकी बात के जवाब में सवाल किया नहीं यार पर तुम मेरी टेंशन ना लो कुछ खा लो दारिमी सहूलत से इंकार किया साथ ही मुबाइल निकाल कर कोई नमबर मिलाते कान से लगाया बाकिर उसकी कतियत भरे अंदास पर बाहर निकला दाय जानी बने मुस्तफा होटल को देखकर उसके कदम उस होटल की जानी बुठे जी डैडी मैं यहां ट्रैफिक में फस गया हूँ और अभी दो गंटे तक यहां से निकलने का कोई चांस नहीं उसने यावर को कॉल की उख पेटा कोई बात नहीं ट्रैवर अब तक एरपोर्ट पहुँच चुका होगा तुम कहां फसे हो यावर उसकी बात सुनकर परिशान हुए डारी में जगी का नाम बताया चलो तुम परिशान नहों और प्लीस कुछ खा लेना अब इतनी देर खाली पेट मत रहना सुबह तुमने नाश्ता भी ढंग से नहीं किया था बाप की लहजे में अपने लिए इतनी फिकर देखकर हो मस्कुडाया जी मैं देखता हूँ अलविदाए कलमार के बाद उसने कॉल बन कर दी वक्त गुजारी को गारी में गाने लगा दी कुछी देर में बाकिर गारी में आकर बैठा उसके हाथ में डिस्पॉजिबल लंच बॉक्स था जिसमें बिरियानी थी बाकिर के बैठते इच्टियांगेस खुश्बू पूरी गारी में फैल गई उसे लगा उसकी भूख चमक उठी थी हो यार ये कहां से लाए हो दारी में से जब रहा न गया तो बाकिर से पूछा बाकिर दो चमच खा चुका था नहीं तो वो वही उसे दे देता सर मैं और ला देता हूँ वो जल्दी से बिरियानी के प्लेट साइट पर रखकर उतरने लगा अरे नहीं यार तुम खाओ कोई सर्वेस बॉय होगा मैं उससे मंगवा लेता हूँ दारी में उसे उतरने से मना किया सर वो मस्तफ़ा होटेल से ली है मैं वहां के सर्वेस बॉय को आवाज देता हूँ उसने फौरन खिड़की नीचे करके सामने खड़े एक लड़के को इशारा किया उतेजी से काड़ी के जानी वाया यार बिर्यानी के कौर पिलेट भुचवा दो बाकर ने लड़के के पास आती ओर्डर दिया जी साब अभी लाता हूँ दारी में उचटती निगा होटल पर डाली बन उठी तोड़ी के नीचे रखे होटल के बाहर के हिस्से से होती उसकी नजर जैसे ही अंदरूनी हिस्से के जाने पड़ी वो चौंका दुकान के एक जानी परदा सा लगा कर अलग हिस्सा बनाया गया था अभी वो गौर ही कर रहा था के परदा हटा और एक लड़की चादर ओड़े पिर्यानी की पिलेट उसी लड़के को पकड़ा रही थी जो अभी अभी बाकिर से ओर्डर लेकर गया था एक दम दार्यम को हिस्सास होगा इस होटल पर कोई कुछ पकाता नजर नहीं आ रहा है थोड़ी देर बाद फिर परदा हटा और वही लड़की एक और लड़के को समोसो की पिलेटों से भरी ट्रे पकड़ाती नजर आई क्या हसन था उस चहरे पर अजीब सी नफास है दार्यम कुछ लमे पलके छपकाया उसे देखता रहा यहां तक के परदा फिर से वापस नहीं गिर गया इसी इसना में दिलावर बिल्यानी की पिलेट लेकर गाड़ी की जानी बाया उसकी तेज नजर से दार्यम के टुक्टुकी बान कर विलिया के हिससे की जानी देखना ओज़न नहीं रह सका यक्तम उसके चहरे के साविये तन गए दारिम ने उसे आता देखकर अपनी जानिक का शिशा गिराया जैसे ही दिलावर उसे प्लेट पकड़ा कर मुणने लगा दारिम ने उसे आवाज दी सुनो उसे पास आने का इशारा क्या दिलावर मू बनाता उसकी गाड़ी के करीब आ जाता है दारिम के सवाल पर चनपल वो से खश्मगी नजरों से घूरता रहा आम खाओ साब पेड मत गिनो वो हर लप्स चबा चबा कर बोला क्या वह लड़की पकाती है यहां दारिम नहीं जानता था कि बहुत गलत बात जगे पूच रहे बात सुनो साहब यह तुम्हारा पूचा था वो नहीं जानता था कि यह उसकी सुसाइटी नहीं जहां औरत की इज़ता और गेरत वाली कोई बात नहीं होती जगे एक चोटी थी मगर सोच उनकी सुसाइटी से कहीं बड़ी थी क्या बकवास करे हो बाकिर एकदम गुसे में आया दारिम ने उसके कंदे पर ह रखकर उसे खामोश रहने का इशारा किया एट सोके यार महाजूरत भाई मैंने यहें पूछा था यकीन जानो कोई गलत नियत नहीं थी खाना बहुत लजीज है शुक्रिया दारिम ने जल्दी से बात संभाली दिलावर हूं करके चला गया दारिम ने एक बार फिर ना दा का किया था कियू था तो बड़े आम से हुलिय में मौझूद थी फिर ऐसा क्या खासता दारिम समझना सका था क्या बात है यार तुम कुछ तिनों से बहुत परेशान से लगए हूं काफी दिन बाद दोनों को फूरसत से मिलने का मौका मिला मिलते तो रोस थे मगर बस सलाम दूआ और फिर अपने अपने घरों को चले जाते थे, कुछ खास नहीं, तुम सुनाओ, तुम्हारी नौकरी कैसे चल रही है, वो जो किसी गहरी सोच में था, शेजाद की बात को जुटला कर मौदू बदला, शुकर है यार, बहुत अच्छा काम चल रहा है, सर बहुत दिलावर की बात पर वो सरहिला करे गया, लेकिन मैं अब भी यही कहूंगा, कि तुम बहतर है, कि अपनी परिशानी मुझसे शेयर कर लो, मैं हल ना कर सका, तो वो सकता है, कोई बहतर मशुरा दे दूगा, चन्न लवों की खामशी की बात, शेजाद ने भी फिर से, वही मुझे आपा की बहुत फिकर हो रही है, दिलावर की बात उनका शेजाद में परिशान हुआ, सब जानते थे कि जमात वाले हुकूमत का काम, कम और गुंडों वाले काम ज़्यादा करते थे, वो ये भी जानते थे कि वो उनका मुकाबला किसी सुरत नहीं कर सकते, तुम जा जानते हो, अल्ला ने आपा को बनाया भी कितना प्यारा है, दिलावर के लहजे में भाई जैसी फिकर थी, वो सब एक दुसरे के लिए ऐसे ही परिशान हो जाते थे, पच्पन से एक दुसरे को जानते थे, मेरे जहन में एक आड़ी आया है, शेजाद जो कुछ देर पहले परिशान था एक दम जोच से बोला, बताओ, दिलावर भी मतजसस हुआ, मेरे बॉस के बहुत से लिंक्स है, यकिननों पुलीस तक भी पहुच रखते होंगे, और सबसे बढ़कर, उनकी अम्मी सोशल वर्कर है, क्यो ना, उनसे बात की जाए, शेजाद की बात पर दिलाव का, सब जोच छाग बन कर बैट गया, यार, तुम्हारी बात ठीक है, मगर कोशिश करने में क्या हच जाता है, ये जमाना आपा जैसी लड़कियों को हजब नहीं करता है, या तो निंगल जाता है, या उगल देता है, क्या हम हाथ पर हाथ धर के तमाशाई बने, तमाशा द कर सकता था, वो बेचारी पहले ही मसीबतों की मारी और परिशान हो जाती, शहसाद फामोश हो किया, मगर दिन में पक्का इरादा कर लिया कि दारिम से बात करके रहेगा, जब से वो चहरा नजर में आया था, ना जाने क्या बात थी, क्यों बुल नहीं पा रहा था, मसलसल माशरे में औरत का यू मरदों के माशरे में निकल कर कमाना आम बात नहीं थी, आफिस जॉब आम हो गई थी, मगर दुकान पर और वही भी एक लोकल होटल में, ये सब करना आम बात नहीं थी, ये किनन मजबूरी थी, और वो मजबूरी क्या थी, यही बात उसे बेचरें कर हुए ओ हाज्रा वाट आ प्लिजन्ट सर्प्राइज आने वाली को देखकर वो अपनी जगे से उठ खड़ा हुआ मेज के दूसरी चानिब जाते दोनों करम जोशी से हाथ मिलाया सोचा बहुत बीजी हो गए हो तो कराची आकर फुद ही मिल लो तुम्हें तो पिशावर ना आने की कसम खारक किये रॉयल बुलू कलर का दीदा जेब सूट जेबतन की वो हमेशा की तरह तमक रही थी कब आई तुम वोसे लियो ऑफिस के सोफे की च किया बस कल ही हम सब पहुंचे फुपु से मैं मिल चुकी हूं तुम्हारा पूछा तो पता लगा जनाब आज कल चलती जाते और देर से आते हैं सोचा ऑफिसी चल कर पकड़ो एक हाथ से खुबसरत लंबे बालों को पीछे करते हूं मुसक्राहत लेजिन बोली दारिंग के चेरे पर भी मुसकराहत मसलसल आहाता किया थी वो सब कजिन सापस में बहुत अच्छे दोस्त थे हाजरा और शाकिर तो थे भी उसके हम उमर इसलिए उनसे बहुत बनती थी इसका मतलब है अगले दिनों में मैं और भी बिजी होने वाला हूं सब का सुनकर वो मुसकराहते जी बिल्कुल क्योंकि हम सब का इरादा एक दो दिन के लिए तुम्हें चुराने का है हाजरा की बात पर उसने हलका सा कहका लगाया वेल मैं चोरी होने के लिए तयार हूं हाथ उठा कर उसने जैसे ग्यू अप किया गुट बाई तो बस उठो फिर और सब से मिलकर प्लैन क बोली यार अभी तो नहीं मैं लंट आवर्स में तुम लोगों को चॉइन करता हूं दो दिन के सब काम वर्कर्स के सपूद करते भी तो वक्त लगेगा सो प्लीज कुछ घंटे दो मुल्तची लहज़े में बोला कुछ घंटे याद रखना उसे बावर करवाते लहज़ें बोली हाँ हाँ कुछ घंटे उसने तद्दीक की तुम्हारी बात पर यकीन करके जा रही हूं जानती हूं कमिटेट बनते हो उससे जता कर उठी येस आयम मैं वो एक हाथ सीने पर रखकर मस्कुराते बोली ओके सी यू सून वो भी जैसे आई थी पैसे उठका चली गई दा गुजरा था कि दर्वाजा नौक हुआ येस की आवाज पर शहजाद अंदर दाखल हुआ हाँ भई शहजाद क्या हुआ दारी ने उसे एक नज़र देखकर तवच्छे वापस लैपटॉप पर मर्कूस की सर वो आपसे कुछ जरूरी बात करनी है शहजाद उंगलिया आप और फिर शहजाद उसे विलिया के बारे में सब बताता चला गया उसकी बात सुनका दारी ने अपकी बार लैपटॉप साइट पर करके मुकमल तवच्छे शहजाद पर दी सर मुस्तिफा होटल शहजाद उसके तवच्छे देने पर थोड़ा पूर जोश हुआ दारी ने ल माजी हाल सब के बारे में वाकिफ है गलक हंकार कर उसने हाथ नीचे के ये माश्रा ऐसा ही है औरत के आजादी की हर सांस चीनने वाला खेर तुम फिकर मत करो मैं कोई हल निकालता हूं मेरे बहुत से प्लीस में जानने वाले हैं और हाँ दिलावार को कहना हर पुलीस वाला उन गुंडों के हाथ बिका नहीं होता कुछ करते हैं शहजाद ने सब कुथिया सुलजा दी थी बहुत चुक्रिया सर मुझे उमीद थी कि आप ही कुछ कर सकते हैं शहजाद खुशी से जिल मिलाते लेजन बोला नहीं यार मैं नहीं वो उपर वाला करता है हम तो बस वसील से उठा जी जी सर शहजाद उसे उठते देखकर जल्दी से सीट से उठा और उसके निकलने से पहले खुद उसके कमरे से बाहर चा चुका था वो सब इस वक्त मशूर होटन बैठे लंच कर रहे थे हमें हर तीन माह बाद ऐसी गेट टूगेदर रखनी चाहिए कितना रिफ अजरा ने एक और प्रोग्राम तर्टीब दिया बिल्कुल कली चलते दारिम ने फौरण हामी भरी शाकिर तलहा पाइका फिजा और आलम भी राजी हुए फिजा और आलम की चंद माह पहले ही शादी हुई थी बाकिस सबब भी कमा रही थे लेकिन पिलीज हमें तुमारे व अफिस का एक कुक है और उसकी बहन है मैं उनसे बात करता हूँ उमान गए तो दो दिन के लिए उन्हें ले जाएगे दारिम की बात पर सबने सर हिलाया रात का वक्त था वो अपने कमने बैट पर नीम दरास किताब हाथ में पकड़े क्या पढ़ रहा था उसे नहीं मालुम हाँ असल में मेरे कुछ कजिंस आए हुए है और मेरे फॉर्म हाउस जाना चा रहे है दो दिन के लिए वैसे तो मेरे कुक वहां मौजूद है मगर उन्हें उनके हाथ का खाना कुछ खास पसंद नहीं तो मैं सोच रहा था कि तुम्हें साथ रे चलू और तुम जो उस लड का अंदाजा हो जाता तो मैं उसके लिए कुछ और सोच रहा था दारिम ने लहजे को हत्म मखदूर सरसरी ही रखा जी जी सर बलके मैं ऐसा करता हूँ आपको उनका नंबर दे देता हूँ आप खुद तफसीर से बात कर ले शहजाद उसकी शराफा से वाकिफ था इसलिए विलिया का नंबर देने का फैसला कर बठा फिर उसे उमीद थी कि अदारिम उसके लिए कुछ बहता सोच रखता होगा वो विलिया के लिए ये मौका हाथ से जाने नहीं देना जाता था दुकान में उसके लिए बस खत्रा ही खत्रा था तुम ऐसा करो पहले एक बार उनसे जासत दे लो मेरे बारे में बता दो ये नहों कि वो बुरा मान चाए शहजाद की बातों से इतना तो अंदाज़ हो गया था कि विलिया रख रखा वाली है जी जी सर मैं से पूर्ट कर आपको बताता हूं शहजाद को भी यही मुनासिब लगा ठीक है मैं तुम्हारे पर इंतजार कर रहा हूं क्योंकि कल जाना है लहाजा आज बात करना जरूरी है तारिम ने सहुला से कहा जी सर आप बस 10 मिनिट इंतजार करे शहजाद ने कहते साथी फोन बन करके विलिया को फोन किया वो इस वक बैठे कर की चीज़ों की लिस्ट तयार कर रही थी जी सब खेर हैं वो आप से कुछ बात करनी आप मसरूफ तर नहीं शहजाद की बात पर थोड़ा रिलैक्स हुई अरे नहीं कहो क्या बात है मेरे बास अपने कजिन्स के साथ अपने फॉर्म हाउस जा रहे दो दिन के लिए उन्हें कुक चाहिए मैंने कुछ दिन पहले आप खेर किया था कि वो हमारी मदद करें और आपकी उनसे चान चुड़वाएं शहजाद की बात पर उसका ध्यान करते थे शहजाद ने असल बात विलिया से चुपाई जिस वज़े से उसने दारें से उसका जिकर किया था लेकिन मैं कैसे जा सकती हूं दुकान को कौन और वैसे भी तुम्हारे बॉसे मेरे लिए तो अजनबी है विलिया ने मना करना चाहा अजनबी है मंगर एतिबार के बंदे है और वैसे भी मैं आपके साथ जाओंगा अकेले थोड़ी बचूँगा वो आप से बात करना चा रहे हैं तफसील बताने के लिए आप कहती है त अजिए जल्दी उन्होंने कल निकलना है शाजाद ने इनतजाहिया अंदास में का चाह मैं दिलावर से तो बात कर लो फिर अम्मा से पूछ लो उसके अजलत पे विलिया के हाथ पाफ फूले आप खाला से बात करो दिलावर को मैं खुद ही काल कर लेता हूँ शाजाद ने पून बन किया सारा के इस्तिफामिया नजरे विलिया के चेरे का तवाफ कर रही थी क्या हुआ सारा उसके पास यसके बैट पर बैट गई विलिया ने सारी बात मा को बताए बटे कभी कभी अल्ला हमारे लिए ऐसी जगों से सबब बना देता है जो हमारे वहम गुमान में भी नहीं होते क्या पता इस एक मौके से ऐसे रास्ते तुछ पर खुले जिनके बारे में हम में से किसी का गुमान भी नहों वरना कहां ये बड़ी लोग और कहां हम तो उसके बास से बात कर अचा शहजाद है तेरे साथ यहां कल का काम मैं समा लेती हूं तो फिकर ना कर अल विल्या का नमबर और नाम और नमबर मैसिज किया दारिम के चहरे पर हलकी से मुस्कुराइट विकरी फिस अंजिदा होकर नमबर मिलाया तीसरी ही बेल पर दूसरे जाने से फोन उठा लिया गया असलाम अलेकुम फोन के दूसरे जाने नफीस सी आवाज बिलकुल उसी की तरह उगरी वालेकुम ऐसलाम उसने गलक हंकार का जवाब दिया मैं दारिम मलिक बात कर रहा हूँ शहजाद मेरे आफिस में जॉप करता है दारिम ने अपना तारूफ करवाया तीसर मुक्तसर जवाब जबके दारिम को उसे सुनते रहने की खौर चाग रही थी मेरे ख्या मेदारी है आपको पूरी इज़त वाहतिराम से वहां रखा जाएका तारिम की गंबीर आवाज और शाहिस्ता ले जा विलिया के वो बेहत भला लगा वो नहीं जानती थी कि उसकी उमर क्या है ना उसे इससे मतलब था जी सर बस मुझे यही परिशानी थी खिर आप मुझे वक्त बता जीजे का मैं और शहजाद आ जाएंगे विलिया ने धीमे लहजे में कहा नहीं आपको ज़रत नहीं है आप बस सुबह 11 बजे तक तयार रहीगा मेरा ड्रावर आप दोनों को पिक कर लेगा और आप मेरा नंबर अपनी मदर को दे सकती है ताकि वो कॉंटेक्ट क करना चाहें तो कर ले दारिम के इतने फिकरमन लहजे ने विलिया को थोड़ा सा मुतमें किया जी जरूर ठीक है सर आपका दो दिन का मैनों क्या होगा मुझे थोड़ा सा अंदाजा हो जाए तो आसानी होगी विलिया ने प्रोफेशनल अंदाज बताया बार भी क्यो ही खाते मैं ज्यादा देशी खाने ही पसंद करता हूँ तो आपको मुश्किल नहीं होगी दारिम ने फिर से उसकी मुश्किल आसान की टी सर बहतर विलिया ने फिर मुक्तसर जवाब दिया दारिम को इसके इतना मुक्तसर बोलने पर चुड़ हुई फिर ख्याल आया वो कौन फ dulu से बर्सों से जानती है उनके दर्मियान तालु की क्या है ओके सर ऐला हाफिस विलिया ने दूसी जाने हमोशी महसुस करके फोन बंगर करना मुनासिब समझा जी कल मिलते हैं फिर ला हाफिस तारिम ने खुद को सरजनिश की और फोन बंगर झिया ये क्या हो रहा था, क्यों हो रहा था, अभी वो दो दिन इसके अलावा कुछ और सोचना नहीं चाता था वो दिल फेंक तो हर्किस नहीं था, वन्हा हजारों लड़कियां और हजारों मौके थे पिर ये पहली बार दिल किस डगर पर चल पड़ा था, उसने विलिया के नमबर को एक बार फिर देखा और हयात के नाम से सेव कर लिया पहली बार जिन लगी में, पहली बार किसी के लिए दिलियों उसे तंग करने पर दुला था अगले दिन साड़े दस बचे वो तयार थी, दो सूट रख लिये थे और बागी कुछ खाने पकाने से मतालिक सामान पहले बार यूँ घर से बाहर अकेली जा रही थी, तो दिल थोड़ा परिशान था, दिलावर को नचाने शहजाद ने क्या कह कर आमदा किया था कि उसने विलिया से कोई बास प्रस नहीं की दियान से रहना बेटा, सायरा ने जाज़त तो दे दी थी, मगर परिशान भी थी वो सब इस वक्त तेहन में चार पाई पर बठे शहजाद का इंतितार कर रहे थे, अमा को तंग मत करना, उनका हाथ बटा देना विलिया ने यमीना को नसीहत की, आपा आफ रिकर मत करें, मैं अमा की मदद करवा दूँगी, यमीना ने उसे तसलिद इलाई, ग्यारा बजने ही वाले थे जब बैरूनी दर्वाज़ा खटका, मुस्तफ़ा फोरण दर्वाज़े के करीब गया, कौन? मैं शहजाद, बाज अमान में, दर्वाज़ा पार करते हो शहजाद के साथ हो ली, शहजाद ने फौरण उसका छोटा सा सफरी बैग पकड़ा, दाए हाथ में पकड़ा और बाए हाथ में उसका अपना वैसा ही छोटा सा बैग था, चादर को पुरी तरह लपेटे विलिया शहजाद के हमकदम गाड़ी रोट पर है, शहजाद ने साथ चलते हुसे कहा, विलिया ने होले से सर हिलाया, थोड़ी देर में में रोट आ गई, सफेज चमचमाती करोला उनके सामने खड़ी थी, और साथ ही बावर्दी ड्रावर भी, सलाम करके उसमें आगे बढ़कर शहजाद से दोनों बै बाहर भागते दोड़ते नजारों में मगन हो गई, बीस मिनट बाद गाड़ी एक खुबसरत और रिशान घर के सामने रुखी, आप दोनों बैठिये, मैं साथ से पूछ कराता हूँ, फिर आप दोनों मेरे साथ ही फॉमाउस तक चलेंगे, ड्रावर ने शाहिसता लहज़ जिनमें तीन फैंशनेवल लड़कियां और चार उंचे लंबे खुबरों से लड़के बरामद हुए, शेहजाद उन्हें बाहर आता देखकर फॉरन गाड़ी से बाहर निकला, विलिया कुछ कंफ्यूस थी हुई, क्योंकि उस सब उनकी गाड़ी की चानी भी देख रहे थ विलिया की नजर अब शेहजाद पर पड़ी जो किसी से बकलगीर हो रहा था, फिर उस लड़के ने बारी बारी शेहजाद का तारूफ बाकिस सबसे करवाया, और एक उचरती निगा गाड़ी में बैठी, खुद को तक्ती, विलिया पर डाली, विलिया ने फिर चेहरा दा जानी मौलिया, या ला, मैंने शेहजाद से उसके बास की उमर का क्यों नहीं पूछा, ये सब तो बहुत यंग है, हाँ, क्या पता, उनके बच्चे हो, वो खुद से मफरूजे घरने लगी, हातों के उंग्लियों को इस तरा भी अंदाज में मरोड रही थी, मैं बैठी हू कि बाहर निकलाओं, ये शेहजाद का बच्चा भी जाकर चिपक गया है, कितना बुरा लगता है, उन्हीं की गारी में ठाट से बैठी, उन्हें नजरन्दास कर रही हूँ, वो शेहजाद को कोसने लगी, अभी वो इसी धेर बन में थी कि क्या करे क्या ना करे कि शेहजाद उसके चानिब वाले दर्वाजे के चानिब आया, बाजी एक मिनट बाहर आओगी, मैं आपको बहुत से मिलवा दू, शेहजाद दर्वाजा खोले, उसे बाहर आने की दर्खास कर रहा था, वो लब भेजे, कांपते वजूद से बाहर आई, और जो भी था, मालदार लोगो सब अपनी जगे खड़े थे, विलिया अपनी जगे पर ही खड़ी रही, असलाम अलेकूं, उसने उनके चानिब देखते आवाज की लर्जिश पर काबू पाया, वालेकुम असलाम, विलिया लड़की आगे आती, उसके चानिब ऐसे बड़ी जैसे बच्पन की सहलिया हो, और मुश्किल मस्कुराइ चुपा गया, यू आर सो प्रिटी, मैं दारिम की कजिन हूँ, उसने खुद ही अपना तारुफ करवाया, बाजी ये मेरे बहुत सर दारिम है, शेजदाद ने दारिम के जाने बशारा करते विलिया को बताया, कैसी है आप, बहुत चुक्रिया आ और भी अच्छे गुजरने वाले हैं, तुम्हारी कुकिन की दारिम बहुत तारिम कर रहा था, हाजरा की बात पर विलिया चौगी, शेजदाद ने विहरान होकर देखा, उसने कब विलिया के हाथ के बने खाने खाने खाए, अब विलिया की हरत में रूबी नजरे, दारिम की जानी बुठी, शेजदाद काफी तारिफ करता है आपकी, तो वही मैंने हाजरा से डिसकस किया, दारिम ने खा जाने वे नजरों से हाजरा को देखा, जिसे रात में उसने बिरियानी खाने वाले दिन का वाक्या बताय था, मगर अभी वो शेजदाद और विलिया के सामन किया, वो एकनम घुलने मिलने वाली नहीं थी, रिजाव सी परसनलिटी थी उसकी, वो सब मुक्तलिब गाड़ियों में बैठते, पॉम हाउस के जाने चल पड़े, क्या जरुरत ही तुम्हे ये बात कहने की, कि मुझे उसके खाने बहुत पसंद है, हाजरा दारिम की गाड से लुट फुटाया, हर बात, हर एक के सामने नहीं करते, उसे नहीं पता कि मैंने उसके होटेल से कभी कुछ खाया है, वो शहजाद के सामने मिले एक बिल्कुल अजनबी है, वो खुद भी हरान था कि उसे क्यूं, इस बात की पर्वा हो रही है, अगर वो उसके सामने खु हर एक क्या हाजरा ने उसे देखते जान बुचकर, बात अदुरी छोड़ी, दारिम को लगा, वो कुछ जादा रियक्ट कर गया है, पौरन बात बलटकर हाजरा कध्यान कहीं और लगाया, अभी तो वो भी, अपनी कैफियात को कोई हत्तमी सनत नहीं दे पा रहा था, किसी और को क्या बताता, गंटे के बाद गाड़ी एक बहुत पुरसुकून, खामोश, हरे भरे इलाके में पहुची, दूर तलक आबादी बहुत कम थी, ये पूर फिजासा इलाका विल्या को बेहत भला लगा, नजाने अल्ला की तक्सीम में इतजात क्यों है, खुद से मुखा अकर नहीं मिला शैजाद को घुरकने का, कि इसने अपने बास की उमर के बारे में उसे कुछ नहीं बताया था, उसकी बुकलाट की असल वज़े यही थी, वो तो यही समझे और सोचे बैठी थी कि कोई उमर रसीता शक्स होगा, मगर इस खुबरो शक्त तो बास की सुरत मे लगा कर और भी जाजब नज़र बनाया हुआ था, वो इस जगे के खुसूरती को सराह बगर ना रह सकी, जिसका भी जौक था, बहुत आला था, वो दूर जाकर थोड़ा सा रिहाशी हिस्सा था, सफेद मारबल से बना और रिहाशी हिस्सा हरे बरे दरफतों के दर्मियान बेहत भला मालू हो रहा था, गारी रुकते ही विलिया उतरी, उसके आगे उन सब की गारिया पी रुक चुकी थी, हाजरा को दारिम ने विलिया के पास भीचा, उसे लिए फिजदा और फाइका से मिलाने के लिए ले आई, वो दोनों भी गरम जोशी से उस से मिली, विलिय मेरो कितना नक्चड़ी और मगरूर नहीं थी बलके विलिया से ऐसे पेशाई थी जैसे उसकी दोस्त हो वो सब रिहाशी हिस्से के अंदर आ चुके थे तीन चार मिलाजिम उनके सामान लिए दारिम के हिदायत पर मुक्तलिक कमरों में पहुंचा रहे थे मेरा रूम वही होग हाजरा, फायका, अफिजा की बातों को जोब भी वो हूं हां के अलावा नहीं दे रहे थी ये वाला रूम आपका है, ये शहजाद का, उसमें दो कमरों के जाने बिशारा किया, विलिया को इस कॉरिडोर में आमने, सामने, मौदू सब कमरे एक जैसे ही लग रहे थे, आप चाहे तो फ्रेश हो ले, दारिम फिर से उससे मुखाति हुआ, विलिया मसलसर नजरे दारिम के अलावा बाकी सब चगों पर घुमा रही थी, पिर आप हमें किचन का बता दीजे का, ताकि दोपहर का खाना टाइम पे तयार कर ले, विलिया ने फिर से प्रोफेशनल अंदा से बना बैट, कमरे में फरनीचर की भरमान नहीं थी, बैट के अलावा दो खूसरत लगड़ी की कुरसिया मौजूद थी, बैट के साथ इसी तर्स के साइट टेबल थे, कमरे की खिड़की पिछले बाग की चानिब खुलती थी, विलिया हॉले से चलती बैट पर आकर बैट वो इस मुकाम पर आकर भी अपने वकात नहीं भूर रही थी, वो मुलाजिम थी और बस, बैट से उठकर वो तेज़ी से वाश रूम के जानी बढ़ी जिसका दर्वादा खुला था, चादर वो पहले उतार कर बैट पर रख चुकी थी, मूद होकर थोड़ा खुड़ा दुपट्टा उतारा वाश बेसिन के शिशे में खुद का जाजा लिया, एकदम निगाहों में हाजरा, फिज़ा और फाइका की ड्रेसिंग लहराई, जदिये तराश खराश की शर्ट्स के साथ कैपरी पहने वे थी, दुपट्टे सुरे से थे ही नहीं, उसने सर जटका, अपने साथ वाले कमरे का दर्वाजा खटखटाया, यही कालिबन दारिंग में बताया था, एक बार नौफ करके वो इंतजार में खड़ी थी, कि अंदर जाने की अजाज़त मिले तो वो चाए, या शेहज़ाद बाहर आए, अभी उस सोच रही थी कि दर्वाजा जटके से खुला, और जो सामने शेहज़ाद को देखने की अमीद करते हुए, दर्वाजे के जाने पल्टी, दारिंग को सामने खड़े देखकर बुखलाई, ओ, सारी, वो मैं समझी, यह शेहज़ाद का रूम है, उसने जल्दी से अपनी बुखलार पर काबू पाते वज़ाद की, इस ओके मैं, शेहज़ाद का रूम उस तरफ वाला है, उसने विलिया की ही साथ कमरे के दूसरे जाने बेशारा किया, मकसूत नरम सी मस्कुराहत ठेहरे पर सजाय, उसने विलिया की रहनुमाई की, ठैंक्स, विलिया ने उसकी घिनी मुटवतले तराशिदा लबो पर किलने वाली मस्कुराहत से नजरे चुडाई, तेजी से वो दूसरे दर्वाजे की जानी पड़ी, दारिम अपने कमरे का दर्वाजा बन करके कॉरीडर से गुजर कर जा चुका था, विलिया ने बेखतियार उसकी चौड़ी कुश्ट को देखा, प्लू जीन्स और लेमन कलर की ट कर कर के किचन में लेआया, इन दो दीनों के लिए आड दोनों का हुआ, उसकी जिम्मेदारी आप दोनों के कन्दों पर, दारिम ने खोश एक लाके की किचन में दाखल होते का, वो दोनों भी उसके पीछे आए, कुशadा चदीड तर्व का बना ये किचन विलिया को बेहत भला लगा, दारिम के अंदास पर हुले से मस्कुराई, दारिम ने किस कदर हसरत से इसकी खुबसरत से मुस्कान देखी, ओके सर, शहजाद की आवाज इसकी महुएत तोड़ी, फ्लीज अगर इस वक्त चाहे बना दे तो महर्बानी होंगी, दारिम ने दोनों को मखातिब क्य कोई स्नेक्स भी चाहिए उसके साथ, विलिया ने फिरिज की जानी बढ़ते सवाल किया, फिर खुलने से पहले उसके जानी देखा जैसे इजाज़त चाह रही हो, आपसे यहां की हर चीज आप दोनों की जब चाहे खुले, जैसे चाहे इस्तिमाल करे, मुझ समयर, दिल के क विलिज में मौझूद चीजों का जाज़ा लेते हैं, मसरूफ अंदाज में कहा, एक मस्कुरादी नजर उस पर डाल कर वो किचन से चला गया, आदे घंटे बाद शेजाद लौाजमा से सजी ट्रॉली लेकर सिटिंग रूम में आया, दारिम के मुलाजिम उसके आने से पह मौझ में फैल चुका था, वा, खुश्बू तो इतनी लाजवाब है, तो जाएका क्या होगा, शाके ने खुश्बू को आँखे बंद करके अच्छे से महसूस करते कहा, शाज़ाद ने सब को चार सर्फ की, भाई, तुम्हारी बाद जी के तो हम अभी से कायल हो गए, के विलियानी पे ऐसा आया था कि उसी के फरमाश कर बठा, हाँ ठीक है, रात में बाबे के रख लेते हैं, बाकियों ने वितायत की, जी, शेज़ाद मुर का जाने लगा के दारीम के आवास पर रुका, तुमने और विलिया ने चायली, उसके इस तफसार पर खामोशी रहा चलो, उसे एक नज़र तासुब से देखता हूँ, उसके साथ किचन के जाने बोलिया, जहां विलिया, चीज़े समेट रही थी, और फरम हाउस की ही एक मुलाजमा उसका हाथ बठा रही थी, डुपटा सरसे ढला कर कंधों पर मौजूद था, उसने भी ठीक नहीं किया, एक उसनी मर्जी के लोगों से, दारिम के लबों पर होली सी मस्कुराहट जहल की, किचन में दाखिल होते ही उठिका, बालों का उंचा सा जोड़ा बनाए, दर्वाजे के जाने पुष्ट किये, वो सिंक के पास खड़ी, धुले बर्तनों को कपड़े से साफ कर रही थी, दारि दारिम के पिचे किचन के दर्वाजे बनामदार हुआ, आप लोगों को मैं सिफ काम के लिए नहीं लाया, प्लीज जो भी खाना पीना हो, आप सहूलत से ले सकते हैं, मुझे खुशी होगी कि जैसे मैं आप लोगों को अपना समच कर यहां लाया हूँ, आप भी इस जगे क अपना ही समझेंगे, सो पहले चाय ले, उसके बाद को चौर के जे का, दो पहर और रात का मेनू, मैंने शहजाद को बता दिया है, आखिर में उसने निगा उठा कर उसकी जाने देखा जो हाथ को बांदे, अब नजर जुकाय खड़ी थी, जी, उफ, फिर वही मुक्तसर ज दारी में खश्मगी निगा, उसके जुके सर पर डाली, मुलक शहजाद को अंदर आने का रास्ता दिया, खुद निकल गया, विल्या को शहजाद के बास की बोलती नजरे, जरा अच्छी नहीं लग रही थी, पता नहीं, ऐसे क्यों घुरता है, शहजाद को घुरे, उसका म मस्तकिल मुलाजिम है, मैं तो नहीं हूँ, चाय निकालते हूं सलसल उसे सोचे जा रही थी, हाँ मगर अच्छा है, इज़त करना जानता है, और इसलिए अच्छा भी लगा है, चाय पीते हूँ अपनी सोचों मगन थी, दो पहर का खाना खाकर, उस सब पिछले बाग में ब मिलिया इस वक्छ फारिग थी, किचन से निकल कर वो योहीं पिछले हिस्से की चानिबाई, उन्हीं जानती थी कि वो सब भी वहाँ हैं, रिहाशी कमरों के आगे दालान सा मौझूद था, जहां बेहत खुबसूरत पौदे और बेले लिप्टी हुई थी, वो इन्हीं को द के साथ टेक लगाया और उन सब को हस्रत से हस्ते जिन्दगी को जीते देख रही थी, इस बात से अंचान के पूर से बाहर आकर दारिग जो एक चेहर पर बैठा, तोली से हाथ मूझ साफ कर रहा था उसकी नजरे, विलिया के चेहरे पर ही टिकी थी, और जिसे विलिया उसक तरह, वो हाजरा की नजरों से अंचान था, जो उसकी विलिया पर बार बार उटने वाली नजरों से बहुत कुछ जान गई थी, अपनी चेहर से उठकर वो उसके पास आई, एक बाजू की कोहनी उसके दाएं कंधे पर टिकाए, उसकी कान के करीब जुकी, दारिग ने की कुछ नहीं, किसके मादें, क्या बधजमी हो रही है तुम्हें, मेरे ख्याल से बिडियानी में ऐसा कुछ नहीं था, दारिमी हत्तमल मखदूर लहजे को सरसरी रखा, मगर संजीदा चहरे के हमरा, जिससे वो अपनी मस्कुराइट चुपाने की कोशिश कर रहा था, हाज मुझे चकर दे रहे हो, मुझे, वो अपनी जानीब उंगली करके हैरस से बोली, तुम्हें काफी चकर चड़ चुके है, पहले उन्हीं उतारो, अपनी जगे से उठकर खड़े होते, अब वो हाथ सीने पर बांध खड़ा हुआ, खोश तुम्हें लगा कर रहूंगी, उसम मुझे का अपस में ज्यादा बाते करते देखती थी, बाकी सब होते थे मगर वो दोनों ज्यादा फ्रेंक लगते थे, मुझे क्या, अपनी बात पर खुद को सरजनिश की, और मुझे का अंदर के तानिब चले गई, रात की भी तो तैयारी करनी थी, रात में वो हर चीज को मसाला पहले से लगा चुकी थी, दारी मने अंगेटी और खानी के टेबल का हित्माम बाहर लौन में ही कर दिया था, एक जानी पुरसिया लगा कर वो लोग बैठे थे, और उनके सामने शहजाद और विलिया तेजी से हाथ चलाते कबाब तिक्के बना रहे थे, बाजी ये पस अब जरा आहिस्ता आहिस्ता पंकी से हवा देते जाओ, आहिस्ता देना, तेज दोगे तो कोईले की राख हवा में ज्यादा तेजी से उड़ेगी, उसे हिदायत दे कर वो वापस अपने काम में मगन हो गई, जैसे सलात को अच्छे से सचा कर बुरी दारी में और उसके कजिन सुनी की जानी बारे थे, लाओ भई शहसाद हम भी शहीदों में अपना नाम लिखवा ले, आलन ने उसके हाथ से पंकी पकरते उसे चिलाते वे कहा, विलिया जो दूसरी जानी बहुत सीखे तयार कर रही थी, दारी में को अपनी जानी बाता देखकर चिचकी, कोई तसीरे ले रहा था और कोई सीखों की सेटिंग में मौदूद था, सरा आप लोग इंजोय करें, हम है ना कर लेंगे सब, विलिया ने दारी में को अपने करीब खड़े देखकर मसरूफ अंदास में कहा, एक सीख उसके सामने से उठा कर वो भी बरतन में मौदूद चिकन की उसके हाथ देखे जो सीख कबाब लगा रहे थी, वो भी एक सीख लेकर उसी के अंदास को फॉलो करने लगा, इसकी बात पर चंद रमों के लिए विलिया के चलते हाथ रुखे, इनसान को नहीं लोगों से बात करनी चाहिए जो उसके मकाम और मरतबे के मताबिक हो, अगर मकाम से उपर वालों से बात करता है, तो मुग के बल गिरता है, और अगर अपने से नीचे वालों से बात करने की कोशिश करता है, तो लोग उसे मुग के बल गिराने में कोई कसर नहीं ठोलते, विलिया की बात परो लहसे भर को, उसकी बात की गहराई पे शिश्टर रह गय विलिया ने पहले बाद जो की आँखे उठा कर उसकी जाने देखा जो अपनी बात के तासुरात उसके चेहरे पर देख रहा था विलिया की नजरे बहुत कुछ जताती सी थी जब इनसान गरीब हो अलाचार भी तो वो इस मकाम पर रहते हुए भी दुनिया के बहुत से चेहरों को परक लेता है बहुत से तज़ुबे हासल कर लेता है मगर ये बात महलों में रहने वाले नहीं जान पाते इसका लहजा तन्जिया नहीं सादा सा था जिसे अपना तज़ुबा बता रही हो तो लोगों को परकने के फन से आशना है आप दारी ने सराहा अपने तई कोशिश करती हूँ मगर कौन जाने कब कौन कैसे बदल जाए सारी की सारी परकी वी बाते वही की वही रह जाती है इसलिए मैं किसी की जात के हवाले से किसी को कुछ नहीं बताती इससे पहले कि दारीम उसे कहता कि उसके बारे में कुछ बताए विलिया ने जैसे उसे शेट अप कॉल दी थी दार्म मतासर हुए बिना ना रह सका अगर वो इतने मर्दों की बीर्ड में दुकान चला रही थी तो कैसे और क्यूं चलाए थी दार्म को आज इस वाद का जवाब मिल गया था अल्लह ने उसे इस खदर एतिमाद से नवाजा था उनका मजबूत किरदार मकाबल को चारों शाने चुट कर देता है जिसे रफ़ता रफ़ता दार्म हो रहा था दार्म को खामोश करवा कर अब तुन्दही से अपना काम खतम कर रही थी खाने तक फिर उनके दर्मियान कोई बात नहीं हुई खाने के बाद विलिया और शेहसाद बाकी मुलाजमों के साथ चीज़े समेट कर अंदर जा चुके थे जबके वो सब अभी बाहर ही बैठे थे यार कल करीब के दरिया से मशली का शिकार ना करे आलम की बात पर फिज़ा सबसे ज़ादा एकसाइटेड हुई वाँ कुछ आइडिया मेरा ख्याल ही यहाँ एक तारीख किला है उसकी सैर करके आते हैं पायका ने भी मशुरा दिया ऐसा करते हैं पहले किला देखकर आते हैं फिर वहीं से मशली पकर कर वहीं पर पका कर खा लेंगे शाकिर के मशुरे की सब ने तायद की बेटर प्लैन दारी ने भी सराज शहजाद और विलिया को साथ ले जाएंगे हाजरा ने भी मशुरा दिया जाहर है तुम निकम्मियों को मशली पकाने का तरीका कहां आता होगा शाकिर की बात पर उन तीनों ने तीखी चतुनों से उसे देखा बागी सब लड़कों का कहका बेसाखता था शहजाद चाय के कप लिए उनके जानी बाया जीते रहो तलहा ने फुश हो कर उसे दूआ दी आ जाया यार इधरी बैचा आलम ने उसे भी वही एक खाली कुरसी पर बैठने का शारा किया तुम चाये नहीं पीते शाकिर ने सवाल किया नहीं से इस वक्त नहीं पीता उसने मताना से जवाब दिया विलिया क्या कर रही है उसे कहो इधरी आ जाये हाजरा को उसके कमी महसूस हुई और यकिना दारिंग को भी उसे लगा हाजरा ने उसके दिल की बात कह दिये एको चट्टी निगाह हाजरा पर डाली उसने शाह से आँख दबाई उसकी शराद समझकर टहरे पर खिलने वाली मुस्कराट को उसने बमश्किल बागी सबसे छुपाया बाजी नमास पढ़ने चली गई है अपने कमरे में शराद की बाद पर हाजरा ने गहरा सांस लेकर चान बुच कर दारिम को देखा विलिया के हवाले से छेड़ चारों से बहुत अच्छी लग रही थी जिन्दगी में पहली बार वो ऐसे किसी जजबे से वाकिफ़ा था चाय खतम करते ही दारिम ने सब को उटने का इशारा किया चलो यार रेस्ट करो फिस सुबा जल्दी उटना है शहजाद कर हम यहां करीब एक किले को दिखने जा रहे फिर मचली के शिकार के लिए तो तुम भी तयार है न और विलिया को भी बता देना दारिम की बात पर उसने असबात में सरे लाया अंदर उनी हिस्से के जानी बढ़ते हूँ सब अपने अपने कमरों में चल भी दारिम दर्वाज़ा धकेर कर अंदर दाखिल वा अपने पीछे दर्वाज़ा बंकिया लॉक लगाया और रिलैक्स अंदाज में बैट पर चाकर दब से उस पर गिरा विलिया ने जब्दी जदी नफिल खतम करके सलाम फिरा कमरे के एक कौने में और नमास पढ़ रही थी कमरे में किसी की मौजूदगी महसुस करके घबराई चाप मरदाना महसुस हुई तो घबराई सवा हुई सलाम फिरते जैसे ही बैट के जानी पटी पटी नज़रों से देखा दारी मौंदी मूब लेटर नज़र आया यगदम वो चानमास से उठी खामशे में किसी की कपड़ों के सरसराहट महसुस करते दारी में लेटे लेटे ही सीधा हुआ सामने नमास के स्टाइल में डुपटर लपेटे विलिया को हेरत और दहशत भरी नज़रों से देखते पाया छटका खा कर अतनी जगे से उठा आप यहां क्या कर रहें हैरत और दहशत की जगे अब इश्टियाल ने ले ली सौरी मैम यह मेरा रूम है यगदम दारीम को बात समझ आई तो आसाब रिलैक्स रहाइशी हिस्से फास कर कमरों की सजावाट करते यह दारीम का ही मशुरा था कि सब कमरों की सेटिंग स्टाइ हता के फरनिचर भी एक सा हो कभी कभी आने वाले वाकई परिशान हो जाते थे कि कौन सा कमरा किसका है और विल्या के साथ भी वही हुआ लेकिन यह रूम तो आपने मुठे दिया था वो अब भी बेयकीन खड़ी थी नहीं मैं यह रूम नहीं था माजूरत असल में सब रू इसी निकलने से पहले अपना बैक और हैंड बैक अलमारी में रख आई थी इसलिए अंदर आते से कोई ऐसी चीज़ नजर नहीं आई कि जिसके बास तो चौंकती ठकी वी थी इसलिए जल्दी जल्दी वजू करके बाहर निकली कि कहीं सुस्ती के चक्र में नमाज ना निकल प्रसीब लगा कमरे में आने पर नहीं बलके मुझे बड़तिमाद समझने पर दारिम की बात पर उसने होट बेटे मैं मानता हूँ के हम अजनबी है मकर इतना गया गुसरा हूँ के आप नहीं हो बैतिवारी सहर के दारिम के लेटे में हलका सा शिक्वा था विलिया से कोई बार उसे अपना नाम लेते सुना था अपकी बार वो कुछ भी कहे बिना बाहर निकली दारिम उसके पीछे आया एक हाथ से रोका फिर चंद कदम उसके आगे चलकर उसके कमरे का दर्वाजा खोलकर एक जानिब भा उसे अंदर जाने का शारा करते कुछ तेजी से उसकी जा मुल से हटकर संजीदा था विलिया ने प्रिंटेट सादा सी शलवार कमीज पर उनी रंगों से हमरंग डुपटा चादर की तरह ले रखा था दार्म ने हाजरा को कुछ कहे कर विलिया के जाने बेज़ा जो शहजाद के साथ खड़ी बातों मसरूफ थी तुम दोनों हमारे साथ आजाओ हाजरा ने विलिया के करीब आते मज़े से उसका वाज़ो अपनी कैद में लेते उससे साथ चलते वे कहा विलिया कोई भी पैसे उपेश किये बिना खामशी से उसके साथ चलने लगी गाड़ी की पिछली सीट पर विलिया और शहजाद जबके डराविंग आगे एमे का क्यों नहीं सोचा एक और सवार मार्श की फिकर इल्म की फिकर से जादा थी इसलिए किसी एक कश्टी का सवार होना पड़ा विलिया की बात पर संगिलासस के पीछे चुपी दो नजरों ने बड़े गौर से देखा अजीब फलसफी लड़की थी छोटी सी बा फिर दारिम के अन कहे अलफास को जुबान दी इल्म सिर्फ किताबों में होता तो पड़े लिखे जाहल इस माशरे में नाजर ना आते विलिया ने हंकारा भर कर कहा वो भी तो ऐसे ही माशरे के बीच थी जहां पड़े लिखे लोग भी हमावाक्त उसे कुछ करने नहीं दे पा रहे थे मैं उमीद करती हूँ हम दोबारा फिर कभी जरूर मिलेंगे हाजरा ने साफ को इसे कहा आप बहुत अच्छी है विलिया ने होले से मस्कुरा कर अतिराफ किया अरे यार तुम खुद इतनी अच्छी हो क्यो दारिम एकदम हाजरा ने उसे जवाब देते दारिम को बहुत अच्छी से समझा गया चौक कर बेक्वी मिरर में देखा मगर हायरे ये संगिलासस विलिया ने सराच से आंकी फेरी मगर वो उसकी नजरों की चोरी बड़े आराम से पकट चुका था हाजरा अपनी शरात का इतना बेतुका जवाब सुनकर बदमजा हुई घंटे के ट्राइग के बाद वो सब पुराने किले पहुँच चुके थे खंडरात में ये भी एक शाहकारी था हो भी आरा था मगर अजीब सी कशिश भी रखता था सब गाणियों से निकल कर टोलों की सुरत उस किले के जाने बड़े हाजरा और विलिया के पीछे फिज़ा और फा सही से मरमत करवाई जाती तो ये जगे टूरिस्ट के लिए बहतरी अट्रेक्शन बन जाती दारिम ने भी उसे सराहते अफसोस से कहा यही तो अल्मिया है हमने मलक तो ले लिया मगर अपनी जगों से महबत ना की ना ही उनका ख्याल रखा आलम की बात पर सब ने इतिफा कि यहां शहजादे और शहजादिया भी रहते होंगे विलिया की बात पर आजेजड़ा ने भी उन्हें देखा दारिम को इस जगे की सट्रीका काफी इwn था पजिए बिलकुल बाद्शाहों के ही बनाएं हुए है और यहाँ उनकी ऑुलादें यह शहजादे और शहजादिया उनको मरवा देते थे विल्य तजस्स के मारे एक और सवाल करके वो इतनी कम को थी कि उसके सवाल पर दारिफ हराम था हाँ यार मैंने भी कुछ ऐसा ही सुना है फिजा ने भी उसकी ताइद की जी ऐसा ही होता था इन फैक्ट इस दोर में लोग इतने महरूर और खुद को नोस बिला खुदा समझते थे के वो अपने जैसे चीज़ किसी और की बरदाश नहीं करते थे उनका यही ख्याल होता था कि बस जो हमारे पास है इस जैसा किसी और को रखने या बनाने की हिमत ना हो बस इसी जाम में ना सिफ आर्किटेक्स को बलके कुक्स तक को मार देते थे अगर आप इस दोर में होती तो यकिनन अपने शाहकार खानों के बाद किसी बाच्चा के कहने पर आपको मरवा दिया जाता दारिंग ने जिस कदर संजीदगी से बात चुरू की थी एक्तिताम हर्गिस संजीदगी पर नहीं था विलिया पहली बार उसकी बात पर मुँ बनाया कुछ देर वहां गुजाने के बाद वो लोग मश्ली पकड़ने की गरसे दरिया पर चले गए सब मश्ली पकड़ने के फन को इंजॉय कर रहे थी जबके विलिया उनसे जरा फासले पर दरिया के करीब एक बड़े से पत्थर पर बराटवान थी कुटनों पर बाजु रख्यों न जाने किस सोच में थी कुछ देर बाद उसे अपने करीब आहट का हिसास हुआ बू जीन्स और हलकी स्किन सी टी शिर्ट पहने दारीं भी उसके बराबर थोड़े फासले पर बैठ गया विलिया ने चहरा मोड का उसके जाने देखा जो उसके जाने मतवज़े होते भी नहीं था अजीब बेनियास भी रहता था और नहीं भी विलिया ने चहरा वापस मुड़ा मुझे आपका रात का रवया समझ नहीं आया विलिया ने ना चाते भी बात का अगास किया फिर भी आपको बुरा लगा तो माज़ूत मगर इंसान अंचान लोगों पर यकदम एतिवार नहीं करता विलिया ने धीरे से बहुत कुछ समझाते वे कहा मैंने रात में भी आपको कहा था आप जैसी चहरा शनास को ये बात समझ देनी चाहिए थी मैं रहाल मुझे बुरा इसी लिए रगा कि मैं एक बुरा दिन आपके सामने रहा कि मैंने कोई गलत हरकत कोई गलत नजर आप पर डाली विलिया ने उसके सवाल पर होले से सरनफी मिलाया मेरी हरानगी से आपको समझ जाना चाहिए था कि मुझे भी इस सिच्वेशन का अंदाज़ा नहीं हुआ खेच छोड़े दारीन बात की लिया करते करते मौदू ही बदल गया आपकी कुकिंग देखने के बाद मैं चाहता हूँ कि आप उसे बहतर अंदाज में प्रोफेशन बनाएं दारीन जो कहना चाहता था उस मुझे पर आया मेरे पास जो जराय थे उनको ब्रॉय कार लाकर मैं फक्त उसी को उसी हद तक प्रोफेशन बना सकती थी एक गहरी सांस खारिच करके उसने कहा अगर मैं आपको कुछ आप्शन्स दूँ इसने बात करते हुए सवाल नजरों से जाचा इसने ना समझी से पूछा अगर मैं आपको एक शौप बना कर देता हूँ पैसा फिलाल मैं लगाँगा आप शहजाद और उसी तरह के चंड लड़के जो आपके शौप पर भी हैं उन्हें खाना पकाने में ट्रेंड कर दे फिर केटरिंग का काम वो समालेंगे और आप सिफ और्डर्स लेकर मेनू सेट करेगी और मुक्तलिफ इवेंट्स और हमारी क्लास की शादियों में आपको इन मैं करवाँगा दारिंग की बात पर जितना हिरान होती कम था लेकिन आप ये पैसा इतना सारा क्यों लगाएंगे विलिया ने हिरान होते पूछा क्योंके मेरे पास बहुत फालतू पैसे है सोचा थोड़ इसे आपको देखा सबाब कमाओ दारिंग की संजीदा बात में छुपे मसाग को समच कर विलिया के तासुराद बिगड़े महतरमा आप जो भी कमाएगी उसका 50% मैं रखोंगा 50 आप दारिंग की बात पर वो थोड़ा पुरसकून ही मुझे आप सिर्फ ये बताए कि आप उन लड़कों को कितनी देर तक अपने जैसा ट्रेंड कर सकती है शहसाद तो पहले से ही है दारिंग की बात वो अपने मकसुस अंदाज मस्कुराई शहसाद के अलावा मेरी शॉप पर जितने लड़के है वो काफ़ी ट्रेंड है मजीद मुझे 15 दिन में वो और भी ट्रेंड हो जाएंगे विलिया की बात पर उसने हुले से सर हिलाया मैं चन्द दिनों में एक एनिवर जिनर अरेंज करवा रहा हूँ अपने घर आप वहां आकर पहला इवेंट अरेंज करें दारिम ने उसे पहली ओफर भी की इसका 50 परसन भी आप रखेंगे दारिम के नरम से लजे ने विलिया को बावर करवाया कि वो बुरा इंसान नहीं अफिर जब उसने नए जहानों को दयाफ्ट करने के लिए उसका सारा लेना है तो फिर खौामवखा के रूटनेस दिखाने का क्या फाइदा उसके सवाल पर दारिम के जहरे पर नरम से मुस्कुराइट विकरी नहीं उससब का सब बाप का होगा हाँ शौप उपन होने के बाद में कोई रियायत नहीं दूँगा उसने मस्नुहीं सरजनिश की मशली पकड़ी जा चुकी है अब आप हमें अच्छे से खाने से इंटर्टेन करें दारिम ने दाएं जाने देखते उसे उटने का इशारा किया शाम तक उन सब ने वापसी किरा ले मगा साइरा की बाद विलिया के लिए सच साबित हुई थी यह आना उसके लिए किसमत के नए दर्वाजे खोल गया था वापस आकर विलिया ने साइरा को दारिम से होने वाली सब गुर्टगू बताई मैंने कहा था ना विलिया ये एकदम से कंजान रास्ते पर चलने का हुकम आना ऐसे ही नहीं था साइरा ने मुस्कुराते उसे कहा हाँ अमा मैं तो समझती थी ये बड़ी गाड़ियों वाली होते ही मगरूर है मगर अमा वो सब बहुत अच्छे है एसास नहीं हुआ कि पहले बार उन से मिल रही थी विलिया ने खोयवे लहज़े में कहा जैसे अभी भी हो हाँ बिटा मगर उन से तालुक बड़ी सोच समझ कर बनाना ये उपर ले जाने वाले नीचे भी उसी तेज़े से फैंकते है तो बस फोश्यार रहना सायरा भी थोड़ा डरी भी थी और फिर विलिया लड़की जात थी वो जानती थी कि उसे अपनी हदूत का इलम है मगर किसी दूसरे को तो नहीं पता होता न विलिया ने चंदी दिनों में उन सब लड़कों को काफी हटा कुकिंग में ट्रेंड कर दिया था वहां से आने के कुछ दिन बाद दारीं की विलिया को कॉल आई कैसी है सलाम दूआ के बाद उकोया हुआ जी अलहमदलिल्ला आप सुनाए विलिया इस बार काफी शायस्तगी से पेश आई इस वीकेंड पर डिनर तो है मैं चाहरा था कि आप एक बार मेरे घर आकर किचन और लॉन का जायसा ले ले लेती ताके खाने पीने की चीज़ों को कैसे रखना है उसका अंदाजा भी हो जाता और मिनों भी बैट कर डिसाइड कर लेते दारीं की बात पर चनलमों को सोच उपड़ गई मैं कल गाड़ी भीजवा देता हूँ आप पहले आफिस आचाए वहां से शेज़ाद को साथ लेकर मैं आपको घर भी दिखा देता हूँ दारीं उसकी शचुपंट से किसी कदर वाकिफ था यकिनन वाकिले नहीं जाना चाहती थी उसे बिना चताए दारीं ने फौरण हल निकाला जी ठीक है अब की बारों आराम से मान गई चले फिर कल मिलाकात होगी दारीं ने अलविदाई कलमात कहे कर फोन बन कर दिया विलिया इस वक्त दुकान पर मुझूद थी जब तक नया काम ना चल पड़ता दिलावर ने उसे अभी दुकान खतम ना करने का मशुरा दिया था वो भी समझ गई थी इतना अंदाजा तो हो गया था कि कोई भी बिजनेस एक्दम नहीं चल पड़ता अगले दिन दोपहर के बाद दारीं ने अपनी गारी बिचुआ दी गारी का नंबर और कलर वो पहले ही बता चुका था विलिया ने दिलावर को पढ़ा दिया दिलावर उसे गारी तक छोड़ने आया था कुछ देर में गारी एक शांदार से बिल्डिंग की पार्किंग की तरब बड़ी विलिया इस वक्त अप्मी मक्सूस बड़ी सी चादर में वाजूद थी गारी पाक करने से पहले ही ड्राइवर ने किसी को फोन किया कुछ देर बाद उसे शहजाद गारी के जाने बाता दिखाई दिखाई दिया वो गारी सुतरी कैसी है बाजी वो मस्कराते उसे लिए आके बढ़ा बिल्कु ठीक तुम सुना वो भी खुछ दिली से बोली पढ़ाई कैसी चाड़ रही है तुमने कुछ दिनों से घर का छक्कर नहीं लगाया अम्मा तुम्हें बहुत पूछ रही थी वो मुहम्बत भे लजेंबुली दिलावर और शहजाद की रूटीन थी के वो रोज़ना रात में घचाने से पहले उसके घर आते सारा को सलाम दूआ करने के बाद किसी चीज़ की जरुत होती तो जरूर पुछ कर जाते बस बाजी आज आउंगा आप से तो रोज मुलाकात हो जाती है चीज़े सीखते वे असल में आज कल पढ़ाई में ज्यादा मसरूफ हूँ क्योंके वीकेंड पर तो हम सर के घर बीजी होंगे इसलिए सोटा पढ़ाई का हरज ना हो तो इन दुनों कवर कर रहा हूँ शहजाद मुक्तलिफ रास्तों से होता उसे लिए एक कमरे के दर्वाजे तक आया सर का ओफिस दर्वाजा खूलने से पहले इसने बताया पहले दर्वाजे पर दस्तक दी कम इनकी आवास पर वो दर्वाजा धकेल कर अंदर दाखल वा दारिम उन्हें अंदर आता देखकर अपनी सीट से खड़ा हो गया विलिया ने धीरे से सलाम किया जिसका दारिम ने खुछ दिली से जवाब दिया प्लीज आईए दारिम ने एक कुरसी के जाने उसे इशारा करके बैटने का बोला दारिम के आँखों में एक मखसूस चमक थी शुक्रिया मेरे कहने पर एक बार फिर आप मेरे सामने हाजिर है शहजाद उसे बैटा देखका जा चुका था नहीं शुक्रिया आपका के आपने मुझे इतना एहम मौका दिया मुझे पर और मेरी सलाहियतों पर एतिमाद किया विलिया साथ कोई से बोली आपकी तकरीब में अन्दास कितने बंदे होंगे विलिया ने प्रोफेशनल अन्दास पूछा यही कोई लगभग देड़ सो मैं बहुत बड़ी गदरिंग नहीं रखता बस मेरे आफिस के वरकर्स होंगे और कुछ दोस्त कुरसी के बाज़ों पर हाठ रिकायवों से तफसील बता रहा था इस वक्त आफिस के फॉर्मल हुलिये में वो इन फॉर्मल से दारिंग की निजबा तावर भी खुबसरत और डेशिंग लग रहा था विलिया ने दिल में उसे सराहा कुछ ही देर में शहजार चाय के कपकी ट्रेथ हामे अफिस में दाखिल लगा अरे जी ओ यार दारिंग खुच दिली से बोला एक कप उसने विलिया के आगे और एक दारिंग के आगे रखा और फिर से चला गया प्लीज उसे हाथ पर हाथ धरे देखका दारिंग ने चाय पेने का इशारा किया आपके घर के कितने लोग होंगे विलिया ने एक बार सिसला फिर से वहीं से जोड़ा मेरे घर के सिर्फ मैं और मेरे मॉम एंड डैड होंगे हमारी बहुत लंबी टोड़ी फैमिली नहीं है एक भाई और भाबी वो बाहर होते और यहां पर हम तेन दारिंग की बात पर उसने सर हिलाने पर इक्तिफा किया शाम का वक्त था विलिया चोके दारिंग के घर थी लहाजा दिलावर ने सोचा कि दुकान शाम में जल्द बंद कर देखा उसने भी किसी जरूरी काम से जाना था और वो पहले ही विलिया को बता चुका था विलिया को भी कोई अतिराज नहीं था अभी वो दुकान पर से सब चीज़े समिट रहा था जमात का एक बंदा दुकान के अंदर दाखल वा दिलावर ने उचरती निगास पर डाली और अपने काम में मसरूफ रहा वो शेक्स अब दिलावर के करीब आ चुका था उसके एकंदे पर हाँ चमाया तेरी बहन आचकल बड़ी उची उड़ान उड़ रही है बौस का हुक तुम लोगों को उससे मतलब नहीं होना चाहिए दिलावर ने दिल कड़ा करके अपना दिफा किया उसके जवाब पर उस शेक्स ने दिलावर के कंदे पर अपने गिरफ्त मस्बूत की पान की पीक उसके पाव के करीब फैंकते दिलाल अंगारा आंकों से दिलावर के ऐसे कच्छा चबा जाएगा तेरी तो उसके कंदे को जोड़ से चकड़ा तुकान पर काम करने वाले लड़कों को उनके दर्मियान कुछ गयर मामूली पन का हिसास हुआ सब उसके गिर्द गिना डाले खड़े कड़ी नजरों से अब उस बंदे को देख रहे थे जैसे आंकों स की मां को दे दे आगे हम जानें और हमारा काम और अगर उसे इन बड़ी काणियों का शौक है तो आज के आज लाइन लगा देंगे बस वो हमारी लाइन पर आ जाए आके में काम दबा कर खबासा से जो बात का हवाला वो देख कर गया दिलावर को खौल उठा मगर कभी हूं उसने उन सब को तसलिए दिला दी मगर वो अंदर से इस लम्हें बेहत परिशान था अब उसके लिए ना गुजेर हो गया था कि वो किसी वड़े को इस सब के बारे में बाख़बर ना करता तुकान बंद कर लिया था कि आज रात अपने बाप से सब का जिकर करेगा व वो दोनों अपने अपने कामें बिजी है ममी तो सोशल वर्कर है और मेरे फादर का अपना बिज्मेस है तो वो दोनों इस वकत अपने आफिस में होते हैं वो तफसीर से व्लिया को बता रहा था जी जhicि जनाब तो लोप लगा था उस तरह बड़ी चॉकलेट फाउंटेन अगर यहां सेट करें तो क्या ख्याल क्योंकि आप जिस जानिब कह रहे हैं वहां बैक ग्राउंड में सब डार्क कलर्स के फूल है और चॉकलेट का कलर भी डार्क है तो वह बैक ग्राउंड दब जाएगा वाइट टि तो बड़ा ट्रेडिशनल सा बार कलुक आएगा इसने सामने ही एक जाने मौजूद लॉन अम्रेला को देखकर कहा वंडरफूल आइडिया क्या ख्याल है शेजाद दार्रिम ने उसकी सोच को सराहा और साथ ये शेजाद को शामिल गुफतगु किया बाटें बहता जानती ह लकीना सही कह रही है शेजाद ने सकी हाम यहां मिलाई आप में तो इवेंट्स को डेकॉरेट करने की सेंस भी मौजूद है दारिम ने साथ कोई से कहा चले तो डन हो गया और मेनों की लिस्ट आपके पास मौजूद है ना दारिम के सवाल पर उसने बात में सरीलाया चले फ पिलीज इस तरह अच्छा नहीं लगता नहीं सर बाजी ठीक कह रही है बस अब हम चलते हैं शहजदाद ने भी सवलत से मना किया चलो फिर मैं छोड़ाता हूं दारी मान ही गया नहीं पिलीज आप ड्रावर से कहकर हमें बिटवा दे आप अब कहां हमें इतनी दूर ठोड़ने जाएंगे विलिया की बात पर वो हले से मुस्कुराया अब उससे क्या बताता कि कुछ देर मज़ीद उसकी हमराही के ख्याल से ही तो वो ये सब कर रहा है इट्स ओके आप कि बाते कर रही थी तब यकदम यमना ने पूछा वो दारिम के बारे में सब कुछ यमना और मा को बता चुकी थी नहीं मेरी जान इतना बड़ा तो नहीं है हां अगर काफी बड़ा और खुबसूरत है विलिया ने साधे से लहजे में बताया उसका इश्तियाग देखकर व देखो मेरी शेहजादी जैसे टीचर के लिए सब स्टूरेंट्स बराबर होते हैं मगर इंतहार में जब हम सवालों के जवाब लिखते हैं तो हर स्टूरेंट के एक जैसे नमबर नहीं आते हैं कि उसके नमबर जादा क्यों और मेरे कम क्यों हैं इसलिए कि हम जानते हैं कि वो सकता है हमने जो जवाब लिखा हो उस्ताद की मियार पर इस तरह पूरा ना उतर सका हो जिसे दूसरे स्ट्रेंड का हो तो फिर अल्ला ही बहता जानता है कि उसने ये तक्सीम क्यों और किस लिए रखी है बस ये याद रखो कि कुछ लोगों को अदला दे कर आसमाता है कि वो उसकी दीगरी नेमतों और पैसे का इस्तेमाल कैसे करते है जब कि कुछ को ना दे कर आसमाता है कि वो अपने मियार की जिन्दवी हासिल करने के लिए सही रास्ते का इंतिखाब करते है एक अलत का समझ रहे हूं ना? विलिया के पूछने पर यमना ने सरस्वात मिलाया बस ये याद रखना है कि हम अल्लह के बताए रास्ते के मताविक जद्वजहत करें अगर ये जद्वजहत जिन्दगी से निकल जाया ना तो यमना हमारी जिन्दगें बेसुकूनी बढ़ जाएगी बड़े और अमीर लोगों में बेसुकूनी इसलिए ज़्यादा होती है कि उनके पास सब होता है कोई मकसद और उसका हसूल ऐसा नहीं होता जिसके लिए उन्हें मेहनत करना पड़े तो बस वो अपना पैसा इदवदर उड़ाते है और बेसुकूनी समिरते है विल्या की बातों को वो किसी हद तक समझ सकी थी किसी हद तक नहीं आपा आपके पास उनकी तस्वीर है यमना चंद पल खामोश रहने के बाद एक और सवाल उठा चुकी थी मैं क्यों उनकी तस्वीर रखो यमना के सवाल पर याद दाश्ट के परदे पे दो खूबसरत चमक्ती आँखे लह रहाई क्या वो बहुत खूबसरत है वैसे भी जब फिकर और फाका ना हो तो इनसान के चहरे पर खूबसूरती आही जाती है वीलिया ने फिर बाद को गोल करना चाहा अब की बाद खूबसरत सी मस्कुराहट याद आई वीलिया ने खुद को सरजनिश की मगर हम तो फिकर और फाके में मुब्तिला रहते हैं फिर भी आप कितनी प्यारी है वेमना की बाद पर वो लाच वाब हो गई अच्छा अब बाते बन करो वीलिया ने अपकी बाद से डबटा इसे जांट कर वो करवट दूसरी जाने करके सूने लगी मगर आँखे बन करते ही तो देर पहले दारिम के साथ थी गाड़ी में गुजरे लमे याद आ जाते वो उन दोनों को बाहर ही उतार कर चला गया था हाला कि इसने कहा भी था कि उनके घर तक छोड़ देता है लेकिन वीलिया ने सहूला से इंकार कर दिया और फिदारिम ने इस रार नहीं किया वो कुछ नहीं भी कहता था मगर जब जब विलिया को देखता था उसकी आंखे बहुत सी अंकही बाते कर जाती थी जिनें विलिया सुनना और समझदा नहीं चाहती थी अबू आप से एक जरूरी बात करनी है दिलावर रात में बाप के आने का शिद्ध से मुंतजर था रफीक जैसे ही खाना खाकर फारिक हुआ दिलावर बाप के पास आकर बेर गया हाँ हाँ बेटा कहो क्या बहुआ रफीक को दिलावर परिशान से लगा उसके पूछते दिलावर शाम का वाक्या बताता चला गया ये तो बहुत परिशानी की बात हो गई है, रफीक भी सब सुनकर परिशान हो गया, वो तुम क्या नाम लेते हो शहजाद के बास का, रफीक ने जहन पर जोर डालते हुए कहा, दारिम सर, सर दारिम, दिलावा ने जर्च से बताया, तुम उससे बात करके देखो, अब तर वै वैसे भी, तुम लोग उसके लिए काम करने वाले हो, और वैसे भी असर रसूख वाला बंदा है, शायद कुछ मदद कर दे, मेरा तो ख्याले कल ही दुकान बंद कर दो, ये लोग ये काम चरने नहीं देंगे, तुम उससे बात करो, और सुबह साहरा बहें से मैं खुद बा करके देखता हूँ, शायद के कहने पर दिलावर को मकमल तो नहीं मगर थोड़ी से तसली हुई, रात के दस बज़े थे, शायद जानता था कि दारिम इस वक्त जाग ही रहा होगा, इसलिए पहले मैसेज किया, उसके मैसेज के जाब में दारिम ने कॉल मिला दी, क्या हुआ शायद खरिया थे सब, दारिम इस वक्त अपने कमरे में ही नीम द्रास सामने मौझूद एलेडी पर नियूस देख रहा था, कि शायद का मेसेज आ, सर आप जाग रहे हैं, तो मुझे आप से कुछ जरूरी बाते करनी है, वो चौनका, पौरन से पहले उसे कॉल मिला दी, ज इस वज़े से ये सब कहे रहा हूं, खैर मेरा कजिन पलीस में है, मैं कलना सिर्फ उसे बात करता हूं, बलकि ममी से कहता हूं कि किसी लॉयर से बात करे, काफि सारे वकील उनके जाने वाले हैं, उनका कुछ बंदोबस करते हैं, तुमने अच्छा किया मुझे बताया, और द में सब मौमला सैट कर दिया, बलकि दिलावर को भी ले आना, उसे यूं विलिया को अकेले बिलाना ठीक नहीं लगा, ठीक है सर, बहुत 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 शुक्रिया, शर्जार बेहत मश्कूर था, अच्छा बस, अपना शुक्रिया अपने पास रखो, अपने पास रखो, अ में इस बार अपना एनेवल डिनर किस से अरेंज करवा रहे हो, सदफ ने इस्तितामिया लेजर में पूछा, मम्मी, जो लास्ट वीकेंड मेरे फॉर्म हास पर गई थी उन्हीं से, मैं आएट लाया थो ने एरिया दिखाने, ताके वो अपने हिसाफ से चीज़े अरेंज कर करनी थी, तारिम ने ठहरे वे लेचे में कहा, हाँ हाँ, बताओ, वह मतन गोश हुई, कुछ जमात वाले उनकी पीछे लग गए है, पहले तो उनकी दुकान पर भट्ता खुरी के लिए आए, अब फीलिया को देखकर उन पर गलत मियत रखे वे हैं, दारिम ने ढखके चु मिलकर इवेंट्स और्गनाइज करने का काम शुरू करूँ, और फिर दारिम ने अपना इरादा बताया, जिए अच्छी बात है, हमारी एंजियोस के तो बहुत से इवेंट्स होते हैं, मैं इस तड़की के लिए बहुत सारा काम ला सकती हुई, उसा दभी पूर जोश के दर्वाजे पर बेवक्त होने वाली दस्तक पर परिशान होती, कौन? दर्वाजे के खरीब जाकर वो हुले से बोली, बहन मैं रफीक हूँ, मुझे कुछ जरूरी बात करनी है, आप महरबानी करके बस थोड़ा सा दर्वाजा खोल कर उसकी ओट मोह जाए, रफीक के आव मेरी सांस भरकर मुनासिब अलफास में उन्हें सारे मसले से आगा किया, आप परिशान मत होएगा, हम उसका कोई ना कोई हल निकाल लेंगे, आपको बताने का मकसद परिशान करना नहीं, बस यही था कि एक तो आप मुनासिब तरीके से विलिया को दुकान पर जाने से रोक हम कर लेंगे, मगर मुझे इस बात का वाहध हर यही लगता है, जब वो मनुस इनसान जान लेगा कि बच्ची की शादी हो रही है तो खुद बखुद पीछे हर जाएगा, रफिक का मशरा सारा को भी बहता लगा, जी भाई साब मैं आपको कल तक बताती हूं, आप सब की मह की दुपटे से साफ करते बोली, जी बिल्कुल बहन, मैं फिर आपके जवाब का इंतजार करूंगा, अच्छा आप मैं चलता हूं, रफिक के जाते ही सारा शिकिस्ता कदमों से सेहन में बिच्छी चार पाई, यह जानी बाई, उन्हें लग रहा था, उनकी टांगों में अ तो फिस साइरा की जिरलब दुआ को कैसे न सुनता, उसकी आँख मुबाईल पर आने वाले मेसेज के टून से खुली, मिंदी आँखों से सिराने पर बड़ा मुबाईल उठा कर देखा, दिलावर का मैसेज था, बाजी मुझे कुछ ज़रूरी काम है, दो तिन दिन मैं फोन उठाया, कैसी हो बाजी, सलाम दूआ के बाद उसने हाल पूछा, ठीक हूँ, फैरियत, अभी तो दिलावर के मैसेज की मुझे से नहीं निकल सकी थी, कि अब शहजाद का सुबह ही सुबह फोन आ गया, हाँ बाजी, वो सर दारिम का रात को फोन आया था, वो हमें दु पुकान भी नहीं खुलनी तो चलते हैं, तुमारे साथ चाओंगी, उसने हामी भली, हाँ बाजी, सर गाड़ी बिजवार है, आप तयार हुटाओ, तो बस मैं थोड़ी देर में आता हूँ, ठीक है, मैं रिजी होती हूँ, तुम नाश्ता इधर ही का कर लो, तुमारा पसं समालते हैं, सफिय उल्ला को फोन मिला चुका था, बिल्कुल ठीक, तुम कैसे हो, अडियार सूरच कहां से निकला, उसने तारिम के फोन करने पर चोट की, यार, मेरे तो घर के लौन से निकलता है, तुमारा कहां से निकलता है, मैं कुछ कह नहीं सकता, वो मस्कुराहत दब वो भी नहीं है, और भाई भी छोटा है, तो बस इसी बात पर सूमरू शेर बन गया है, और उसके कजिन को धंकी दी है कि उसे उठवा लेंगे, अगर उसे सूमरू के हवाले ना किया तो, तुम तो जानते हो, ये लोग गरीब की गुर्बत और बेवसी का पाइदा उठात है, तो बस उसके साथ भी ये हुआ, दारी में उसे किसी हद तक असल बात से आगा क्या, तो अब तुम मुझ से क्या फिवर्ट आते हो, सफी ने सब बात तहम्मल से सुनी, उस लड़की के इफादत चाहता हूँ, दारी में साफ लेजमें कहा, ठीक है, मुझे लोकेशन बत पर खिलती मस्कुराहट दबाई, शहजदाद और विलिया दोनों आफिस महा चुके थे, शहजदाद उसे दारिंग के आफिस में छोड़का, खुद के चन में चा चुका था, कैसी है आप, चरे पर बश्राश से मस्कुराहट जमाएए, वो हमेशा कितरा, विलिया को फ्रे हैरान हूँ, विलिया की साफ गई पर वो मस्कुराया, वो अब बहुत हद तक, उसके प्रोफेशनल उप्तगों से हट कर भी बात कर लेती थी, मगर अंदाज ले दी वाला ही होता, क्यों, हैरान की किस बात की, उसने चंबे से पुछा, कल तक तो आपने ऐसा कोई जिकर नह हो गया, उसकी बात पर वो बस होले से मस्कुराये, प्लेन हम नहीं, अल्लह बनाता है, और उसके बनाए गए प्लेन हरान को नहीं होते है, वो बात को बड़ी खुबसूरती से किसी और चानि मोर गया, ये भी ठीक है, विलिया ने उसकी बात से तिफाक किया, मैं जरा पता क कर लो, मार्किट खुल गई है, तो उचल का दुकान देख लेते हैं, तारिम ने कहते साथ ही मुबायल पे कोई नंबर डायल किया, अपनी कुरसे से उठकर दायन चानि बनी किर्की के करीब खड़ा हो गया, पुछ तो विलिया की चानि थी, विलिया ने बेखिया उसकी चा था, इस पर से नज़र हटा कर विलिया ने तायरान नज़र उसके आफिस पे डाली, आफिस के सजावड़ पर खास तवज़ दी गई थी, चान इंडोर प्लैंट्स माहल को फिरेश से लुक दे रहे थे, विलिया का रतिकास दारिम के आवाज से खतम गई, चले, दारिम ने तीनों दारिम के आफिस के करीब मौजूद मार्कीट के दुकान में ख़ले थे, तीनों को लोकेशन बेहत पसंद आई, दुकान फाइनल करके वो कुछ ही देर में आफिस के बाहर पारकिंग में मौजूद थे, शहजाद तुम जाओ, मैं विलिया को डॉप करके आता हूँ दारिम के उकम पर शहजाद तो फौरान से बेश्टर उतर गया, विलिया ने चौंप कर से देखा, आप आगे आजाए, शहजाद के उतरते दारिम में बेकर मीरर से, विलिया की कुछ हैरान और किसी कदर, परिशान आखों में देखा, आप मुझे ट्रैवर के साथ वापस उसकी बात पर दारिम ने भुवें उचकाई, आप दूसरी बार मुझे बेरतिवार कर रही है, दारिम के खतरनाक हट तक संजीदा आवास पर वो कड़ बढ़ाए, ऐसा नहीं है, मैं तो आपके कीमती वक्त थी वज़े से कह रही थी, उसमें वज़ाद की, मुझे अच्छ यही रही, मिलिया खड़की से बाहर भागते दोड़ते नजारों को कम और अपने दिल के अलगी अंदास में धड़कने की धुन को ज़्यादा सुन रही थी, और उसे डपटने मसरूफ थी, अमीर लोगों के बारे में आपके क्या ख्याला थे, दारिम के सवाल पर कुछ है किस किसम के ख्याला, उसका सवाल समझ नहीं सकी, मतलब कि वो अच्छे होते हैं या बुरी ही होते हैं, दारिम के बात पर वो चंड लमें खामोशी रही जैसे अलफास तर्तीब दे रही हो, मेरा ख्याले लोगों के अच्छे हैं बुरे होने का तालुक अल्हा की रज़ा से होता है, बहुत से गरीब भी बहुत बुरे होते हैं और बहुत से अमीर भी बहुत अच्छे होते हैं, उसके च्वाब पर वो फिर से होले से मुस्कुराया, विलिया ने उसके चानिब से नजरे चुराई, जैसे कि मैं, उसके बेसाखता च्वाब पर विलिया भी मुस्कु लगाए बगर नहीं रह सका फिर दूसरी बात था जब विलिया उसे कहका लगाते देख रही थी विलिया ने अभी तक उसके बहुत से रूप देखे थे संजिदा खफा मस्कुराते अरब कहका लगाते और उसे मानना पड़ा कि वहर रूप में वज्जी आए वेल सेड उसने वह मुश्किल अपनी हसी रोकते विलिया के जवाब को सराहा चले आज आज आपके घर वालों से भी मिल लेते हैं दारिम गाड़ी उसके घर के बाहर रोकते बोला अमी तो अभी इदत में है शायद ना मिल सके मैं बहन और भाई से मिलवाती हूं विलिया की बात पर वो होल है इतने पैसे जाय करने की वैसे भी मैं वहां मेमान नहीं कुछ बन के जा रही हूं उसके बावर करवाने पर वो मुव बना गई हां तो इसका मतलब है कि आप अच्छे कपड़े पहन कर नहीं जा सकती और फिर से मुव फुला कर बोली जबसे उसने दारिम को देखा था उ क्यलाओ कोई नहीं दिखता उफ हो यमना अच्छा सुनो वो जो हमेरा के शादीम फ्रॉग बनवाया था वो पहन लूगी अप प्लीज तुम टुक कर जाओ उसकी बातों से परेशान होती जल्दी से बोली हाँ अपा वो तो मुझे याद ही नहीं था डन इस सूट का खयाल आते हो भी खुशी से बोली वो अफिस से जल्दी निकल आया शायजाद उसी के साथ उसके घर आया था विलिया को लेने के लिए उसने ट्राइवर को भिजवाय दिया था विलिया के साथ दिलावर और दो तीन और लड़कों ने भी आना था लहाज़ा उससाभी खटे आ आ हो चुका है यार ये इदर इस छत्री के नीचे ये टेबल सेट करो यावर को चवाब देते हो सामने खड़े एक लड़के से बोला उसी इसना में एक और मिलाजम अंदरूनी हिस्से के जाने से दोड़ता हुआ उसके पास आया दारीम भाई वो जिन्नोंने खाना पकाना है वो आ गई है उसे इतला देते हो लड़का फिर से अंदरूनी हिस्से के जाने बढ़ा आई डैड आपको विलिया से मिलवाता हूँ यावर को लिए वो भी अंदरूनी हिस्से के जाने बढ़ा मगर लाउंच में दाखिल होते उसे कदम आगे बढ़ाने दो भर हो गए थे अन्हें अंदर आते देखकर वो जो सुपे पर बैठी इनी का अंतिजार कर रही थी अगिदम अपनी जगे से खड़ी हुई डाग बलू प्लेन शिपोन के लंबे से खुबसद फ्रॉक पर हमरंग डूपटा लिया हुआ था जिसने सर और सीने को धाम रखा था मेकप के ना से हाथ फिरने के बाद फाल एवाल पूच रहे थे विलिया ने दारिम का ठीटकना नोट किया था मगर चहरे पे कोई भी तास्र लाए बिना वो धीमी से मस्कुराहट के साथ उसे सलाम करने के बाद यावर से बात तो मगन थी शहजाद दिलावर और बाकी लड़के भी वह इनी केचन में लिजा, तारिम के कहने ही वो सब उठे, ओके बेटा जी कुछ देर बाद मिलते हैं, यावर ने खुछ दिली से उन्हें उठते देखकर खुछ दिली से कहा, ये तुम्हारे बास आपा को कुछ ज़्यादा ही नहीं कुरते, तिलावर कबसे दारिम की विलिया के करीब आकर उस पर विगड़ा क्यों क्या हुआ कि हमें बहुत ओवर लग रही हूं पस यमना की बच्चे ने दिमाग खराब कर रखा था बताओ दिलावर बहुत बुरी लग रही हूं विलिया एकदम परेशान हुई वो तो तयार होकर आना ही नहीं चाहती थी अभी भी अ अपने उरूट पर था विलिया और सब लड़कों ने बड़ी माहरा से सब समाल रखा था जूसेज, सैलेड, बार्बिक्यू, मीठा और भी नजाने क्या-क्या वो बना चुके थे और सब पाफेक्ट था सदब जब पारलर से आई तब दारिम को लिए वो खास विलिया से मि किचन में आई, अरे, यह तो बहुत पैारी बच्ची है, विलिया को कले लगाने के बाद वो दारिम से मुखाती हुई, जिसकी नजरे तो नजाने कितनी बार उसकी नजर उता चुकी थी, जैंट तो मसला है कि बच्ची बहुत पैारी है, अब मुझे सब से पैारी लगती ह दारिम के गहरी निगाहों पर ना ठाते भी विलिया का चेहरा पल भर को सुर्ख हुआ था माशालला नजाने उसने माँ को जवाब दिया था या उसे कुछ बावर करवाया था बहुत खुशी हुई आउंटी आप से मिलकर विलिया ने खिलाग किया आत निभाए करवा रही थी और बाके का काम सब लड़के कर रहे थे दारिम खुद बलेक टूपेस में बलेक ही शार्ट और लाइनिंग वाली बलेक टाई लगाए पुरे माहुल पा चाया हुआ था सब खुशकप्यों में मसरूफ थे विलिया एक पिलियर के साथ खड़ी खामोश नज़रों से सब को देख रही थी दारी में एक नज़र से अलग तलग देखा खामोश से चलता उसके खरीब आया कैसी लगी आपको मेरी फैमिली अपने खरीब उसकी खुशबू महसुस करते हूँ पहले ही चौकरना हुई और फिर खुशबू पर हैरान भी वो कब से उसके खुशबू को पहचानने लगी बहुत अच्छे है आपको देखकर लगता ही है कि आपकी तर्बियत बहुत अच्छे हाथों ने की है और आज यकीन भी हो गया वीलिया ने उसकी चानिब देखने से गुरेज किया ये मेरी तारीफ है या मेरी फैमिली की उसने फिर से उस उल्टाया 80% आपकी फैमिली की और 20% आपकी दारीम उसकी हाथे जवाबी से फिर से लुटफ अंदोस हुआ और इस फैमिली का जब आप हिस्सा बनेंगी तो यकिनन ये और भी अच्छी हो जाएगी दारीम की इस बेमौके बात पर अपकी बारों जटके से उसके जाने मुड़ी दारीम का इस लमें दिल किया वहां से सब भट जाए उनके इर्दगित कोई ना हो और फुरसत से उन हैरान आँखों में देख सके मैं बात खुमा फिरा कर नहीं करता आपको जिन्दगी में शामिल करना चाहता हूँ जब वक्त मिले इस बात पर जरूर सोचे का वो ऐसे बात करा था जैसे कोई नौकरी आफर करके पूछे मेरी आफर पर सोचना और अपनी बात कहकर मज़े से उसके बात से हट गया उसने ये भी देखने की जहमत नहीं की कि इस बात के बाद आँखों के साथ साथ विलिया का मूभी अब हैरा से खुल चुका था बमश्किल खुद को सब की नजरों से बचाने के लिए उसने चहरा मूल लिया हाथ खुद बखुद दिल पर जा ठहरा वो सोच भी नहीं सकती थी कि वो जो अभी खुद को जुटला रही थी कि दारिम के नजरे कुछ अन कहे पैगाम देती है उन्हें यूं सबके दर्मियान सरे रहा कह डालेगा उसे वहां खड़े रहना दो भर लगा उसने बमश्किल पिल्लर का सहरा लिया खुआप था यह हकीकत वो खुद से सवाल कर उठी आपा उसलिए में दिलावर वहां आ चुका था उसकी मखदूश हालत देखकर वो परिशान हो उठा क्या हुआ है उसे तो लग रहा था दिमाग ठीकाने पर नहीं रहा आपको क्या हुआ है दिलावर उसके नजदी काते बोला अपको दारिम ऐसे जान निकालनी थी दिले दिल में वो दारिम से बुरी तरह खफा हुई कुछ नहीं बस ऐसे ठकर सा आ गया था उससे बहाना ही नहीं बनना मुश्किल हो गया किसी ने कुछ कहा तो नहीं वो जीरक निकाह रखता था उसका नज़रे चुराना और चेरे पर मौजूद खिफफत को नोच कर चुका था नहीं पागल मुझे किसी ने क्या कहना है तुम बताओ अब कि बनो काफी हद तक खुद को समाल चुकी थी वो खाने की तो सब चीजे हमने सर्फ कर दी है अब उसके बाद टी बी रख दे दिलावर के साथ बाते करती वो अंदर के जानी बढ़ गई फिस सारा वक्त तो दारिम से चुपती ही रही वो अभी तक बेयकीन थी कि वो सच कह रहा था या जूट उसे यही लग रहा था कि सब मजाक ही था वो इतना अमीर जिसे लड़कियों की कोई कमी नहीं वो बेवकुफ था के गरीब को अपनाए मगर वो नहीं जानती थी कि वो ये बेवकुफी कर चुका था फंक्शन खतम होते सब के जाने के बाद वो लोग भी वापसी के लिए तयार खड़े थे आते वक्शहजाद तारिम के साथ आया था लहाँ साब वापसी पर ड्रावर के साथ आते वो सब पांच लड़के तो गारिम बैठ सकते थे मगर उनके साथ वीलिया की जगे नहीं बनती थी आप लोग ड्रावर के साथ बैठे विलिया को मैं अपनी गारी में छोड़ाता हूँ आगे पिछे ही निकलते हैं तारिम की बात पर दिलावा ने एक तीखी निकाउस पर डाली जबके यावा ने चौंक कर बेट्टी के जानिव देखा उन्हें आज सारा दिन उसके टहरे पर एक गएर मामली चमा कर खुशी नजर आई थी उन्हें ऐसा लगा था ये चमा किस लड़की की मरूने मिनना थे मगर अभी शक्त था यकीन नहीं ठीक हैसा है शेजाद तो पहले वैसे ही उसकी हाम हाम मिलाता था यावर और सदब भी उन्हें बाहर तक सियाओफ करने आए मुझे तारिम ने आपके बारें बताया था मैं उमीद रखूंगे कि आप हमारी NGO के लिए भी काम करो सदब ने महबबस से उसे साथ लगाते कहा वो मुस्कुरा भी न सकी तारिम की इस बात के बाद हो उससे छुपती फिर रही थी और अब उसी के साथ घर तक का सफर करना मुश्किल था बमश्किल चहरे पर हरकी सी जबरदस्टी की मुस्कुराहत लाई अच्छा बैटे लाहाफिस यावर ने भी महबबस से उसके सर पर हाथ फिरा वो सब लड़के भी सदाफर यावर से मिलकर ट्रावर के साथ गाड़ी बैट चुके थे जबके दारिम ने विलिया के लिए फरंट सीट का दर्वाजा वा किया जैसे हो बैठी वो दुसरी जानिब से घुनका ट्राविंग सीट पर बैट चुका था अगली गाड़ी के बाहर निकलते ही दारिम ने भी अपनी गाड़ी उसके पीछे बाहर निकाली विलिया उस लमे शदीद गबराहट का शिकार थी दारिम ने एक नज़र उसके को फिकर चहरे पर डालकर हलकी आवाज में गाड़ी का इस्टरियो आउन किया तारिम को लगा था इसलमें ब्राइन और्डियम की काड़ी में पुझने वाली आवाज ने उसके दिल की कैफियत की मजीद तर्जमानी कर दी थी विलिया होट भेंटे हुए थी मुझे कब तक जवाब का इंतजा करना पड़े का तारिम ने आखरी बात का अगास किया मेरे ख्याल में ये इंतहाई भुनडा मजाग था मुझे आप से इस सब के उमीद नहीं थी विलिया ने सख्त लहज़ में कहा अब जब सर पर पढ़ गई थी तो इस मुश्किल से निवर्टना था अगर आप जहरा शनास है तो आपकी ये बात मेरे खालिस जजबात की तोहीं के लावा और कुछ नहीं है दारिम के लज़ा भी साख्त था ये बेवकूफी है वो बेबसी से बोली ये महबत है दारिम ने हर हर लबस पर जोड़ देते उसके हसीन चेहरे को पल भर को देखा आप गलत कह रहे हैं वो मसलसर उसे जुटला रही थी आप मुझसे ज़्यादा गलत कर रही है उसके पास जैसे हर बात का जवाब था आप समझ ही नहीं रहे उसे छोड़ चुकी थी समझ तो आप भी नहीं रही दारिम अब उसके उलजने से महजूस हुआ बेसाखता मुसकरा ठोटों में दबाई उफ विल्या ने उक्ता कर माते पर हाथ मारा दारिम कहका लगा गया आप बुरा कर रहे मेरे साथ वो रुहांसी लहज़िंग बोली और आप भी बहुत बुरा कर रहे मेरी महबत की नफी करके दारिम का गंभी लहज़ा विल्या की धरकरे मनतशर कर गया आप में मुझ में बहुत फर्क है वो किसी तरह उसे इस सब से हटाना चाहती थी क्या फर्क है क्या आप और मैं अल्लह के बंदे नहीं क्योंकि ये जिन्दगी गुजाने के लिए तरजीहात नहीं है ये सिर्फ जरूरते है जिसे खाना पीना खुद को कपडों से ढांफना बस मैं रिश्टों को दौलत में तोलने के हक में ना कभी था ना कभी हूँ दारिम ने अब के बार और भी बसाहती मगर हम इस माशरे से कटकर तो नहीं रह सकते जहां गदम गदम पर यही सब अतराजवाद हमें झेलने पड़ते है आप बहुत अच्छे है आप अपनी जैसे ही लड़की अच्छी लड़की डिजाव करते है बचानती थी वो उसके खुआफ देखनी के मुर्तकिप नहीं हो सकती फिर क्यूं वो खुद को और उसे मुश्किलों में डालती अच्छी नहीं अमीर कहे दारिम ने उसके तस्ही की एक ही बात है विलिया ने फिर से दामन बचाया एक बात नहीं है क्या आपके अच्छे होने में कोई खोट है फिर वो अच्छी रड़की आप क्यों नहीं हो सकती और जहां तक माशरे की बात है तो मैं इसमें लिकिनन आप मेरी फैमिली की बात कर रही है उन्हें इस सब के लिए राजी करना मेरा काम है वो आप से कभी कुछ नहीं कहेंगे आप अपनी बात कहे उसने तो जैसे सब सवाल ही खतम कर डाले थे अधारिम आप गलत कर रहे है विलिया ने पहली बार उसका नाम लिया उसके गाड़ी जटके से रुकी हैरान की से उसके चेहरे पर देखा जहां गाड़ी रुकने पर वो परिशान हुई चले इसी बहाने आपने पहली बार मेरा नाम तो लिया गाड़ी स्टार्ट करते वो महजूस कुन मस्कुराट उसके चाने बच्छालता बोला विलिया को अपनी बेख्तियारी का अंदाजा नहीं हुआ पर वाट उसने अचंबे से पोछा आपका नाम लेने पर विलिया ने चेहरा खिड़की के चानी मोर कर कहा चेहरे पर आने वाले रंगों को वो उससे चुपाना चाहती थी क्यों मेरा नाम इतना बुरा है कि वो लेने पर आपको अफसोस हुआ दारिम ने एक मलामती नज़ा उस पर डाली जो अपनी इरादों में इंतहाई सखते साबित हुई थी विलिया अपकी बार खामोश रही गाड़ी उसके घर के बाहर रुकी इससे पहले कि उतरती उसके पकारने पर उसके जानी देखे बिना रुक गई पुष्टदारिम की ही जानी थी मैं आपकी किसी भी बोधी दलील को नहीं मानता बैतर है कि कोई स्ट्रॉंग वजुहाद ढूंडे मैं जब इरादा कर लूँ तो पिछ नहीं हटता अच्छे से सोचे मुझे जल्दी नहीं है आपको जिद नहीं दिल की खुशी बनाना चाता हूँ उसे बावर करवा रहा था कि वो उसकी बातों से पीछे हटने वाला नहीं विल्या ये वक्ती चजबा नहीं है और नाम मैं टीन एज़र हूँ ये मेचौर इंसान की महबबत है जो किसी भी वजूद के हुसूल से हटकर रूह के हुसूल की होती है उमीदें आप समझ गई होगी जाइए और अच्छे से सोचे मुझे ये सोच कर ही तसली हो रही कि आपकी सोचों का महवर अपसे मेरी जात होगी उसके लहजे में बसी महबबत विल्या को बेबस कर रही थी ख़दा हाफिस वो कुछ भी नहीं कह पा रही थी खामशी से उतर कर घर के दर्वाजे के चानी बढ़ गई पीछे देखने की गलती नहीं की हाला की चानती थी उसने गाड़ी बढ़ाई नहीं दर्वाजा खुलती अंदर चली गई उसके जाते दार्मने भी काड़ी आके बढ़ा दी मंतशा सोचो के हमरा वो घर में दाखल भी कपड़े बदल कर वो खामशे से बैट पर बैठी थी यमना उससे तफसीर सुनने को बेचाएं थी मगर सारा ने उसे चाय बनाने भीच दिया था और खुद उसके सामने बैट पर बैट गई मेरी बेटी ठक गई होगी मुहबब से उसके चहरे पर एक हाथ रखकर कहा नहीं अमा उसके चहरे पर रकम फिकर को ठकावर समझी थी मुबायर को बेधियानी में वो मसासल हाथ में गुमाती जा रही थी मुझे तुम से कुछ जरूरी बात करनी है अब की बार उनका रुख मुकमल तोर पर विलिया की जानी था जी अमा कहें वो भी माँ की जानी मतवज़वी देखो बेटा तुमारे अबू के बाद में बहुत मुश्किल परिशान हूँ तुम तीनों की जिम्मेदारी बहुत भारी है मुझपर वाक्त का कोई भरोसा नहीं मैं चाहती हूँ तुम अपने घर की बचा माँ की बाद पर वो अब की बार चौंकी खवगी से उने देखा अमा कैसी बाते कर रही है पिलीज अभी तो हमें एक कम से नहीं निकले और आप सारा की हाथों को थाम कर खववा से नहीं बोली कुछ दिन पहले रफिक भाई ने अपने भांजे का रिष्टा बताया था मैंने आज उन्हें हाँ कर दी है लड़के की तस्वीर देख ली है और आज शमा भावी लड़के की माँ को लेकर घर आए मुझे तो बहुत अच्छे लोग लगे सादा से है और हाँ तुझे भी उन्होंने देख रखा है तो कोई इतिराज ही नहीं समझ बात पकी थी उनकी जानिब से और हाँ लड़के को तेरे काम से भी कोई अतिराज नहीं है तो अपना घर बसा कर भी हमारी मदद कर सकती है विलिया शिच्टर सी माँ की बाते सुन रही थी अम्मा उफक यही कह सकी आज का दिन ही कुछ अजीब था जो उसके लिए हर कदम पर हिरानिया लेकर उत्रा था विलिया देखिये मेरे हाथ सारा ने एकदम हाथ चोड़े अम्मा ऐसा ना करे और रो देने को थी इंकार ना करना बेटा मुझे तेरी बहुत फिकर लगी है बस तो अपने घर की हो जा बाकि सब ठिक हो जाएगा अल्ला हमारे घर की गाड़ी चला ही देखा वही चलाने वाला है नज़ा चुरा कर उसे इस चल्दी की वज़े नहीं बता सकी थी उसने बेबसी से आँखे बंग करके गहरा सांस वरा बेटा अमीर लोगों के साथ कारोबार तो हो सकता है मगर रिष्टेदारी नहीं के आँखों में गाउर से देखती वो क्या बावर करवा रही थी विलिया ने नज़े चुराई उसने ताभी डर के मारे खुआप भी ना देखे थे विष्टे को महसूस किया था मॉबाइल की विप पर वो अपने इन खुआबों की किचियां समेट गई जो अभी सजाए ही नहीं थे मॉबाइल का पासवर्ट खुला तो दारीम का नाम जगमगाया एक खामोश आंसूस की आंख से बहकर उन महबत भरे लबजों पर गिरा कल से उसने दारीम की दिलाई ही दुकान पर बैठना था उस दुकान का काम फिलहाल दिलावर ने अपने जिम्मे ले लिया था और कल दारीम ने भी वहां मौजूद होना था वो कैसे कल उसका सामना करेगी एक किस मुश्किल में आपने डाल दिया वो दारीम के होले से मुखातिब ही विलिया मैं सोच रही हूँ के बस अगले जुम्मे वाले दिम तुम्हारी मंगनी रख दू सहरा बाहर से बोलती अंदर आई उसने तेजी से चहरा साफ किया अमा आपको जैसे बहतर लगे वाहस्ता से उनकी हाम इहाम इला गई पस मैं कली शमा भाबी से कह देती हूँ वो लोग तो कली तुम्हें अंगोठी पहना के पहनाने के लिए आना चा रहे थे मगर फिर शमा भाबी ने मेरी एड़त की वज़े से चाए पीती वो खुद को कंपोस करने लगी मुझे तो जरा अच्छा नहीं लगा उसकी बात पर छम से मस्कुराता कह कह लगाता कोई याद के परदे पलहराया यमना पिलीज यार मैं बहुत ठकीवी हूँ पिर इस बारे में बात करेंगे तुम लाइट आफ करके नाइट बिलब आउन करो और सो जाओ मैं भी टाय खतम कर के लेर जाओंगी वो बेजाल है जिंबोली सौरी आपा उसकी ठकावट का ख्याल करती लाइट आफ करती चल दी विलिया इस वक्त तनहीं चाती थी वो इतनी मजबूत नहीं थी के किसमत की सितम जरीफी को इतनी जल्दी और इतनी आराम से सह लेती क्या ख़बर है वो शर्ट पहनता अपने खास बंदे के साथ फोन पर मसरूफ था बास वो उसी लड़के के साथ मिलकर एक और दुकान खोल रही है शायद अब यहां ना बैठे दूसरी जानिब के आवास उनका उसने हुंकारा भरा फोन सुनते हो खिर्की में जा खड़ा हुआ चेहरा मोड कर बैट पर विक्रे वजूद को देखा जिसे कुछ देर पहले ही वो टिशू पेपर के तरह मसल चुका था उसे उठवाने का बंदबस करो बस चन्द दिन और देख लो फिर वो मुझे यहां इस कमरे में मिले और हाँ मैं कमरे से जा रहा हूँ मेरे कमरे में मौजूद इस गाली को उसके बाप के घर के सामने फिकाऊ ताकि उसे मालूब हो मुझे इंकार का अंजाम क्या होता है वो करखत लहजे में बोलता पून बन करकता कमरे से निकलता चला गया अर अगले दिन वो उसके रुबरू थी शहजाद और दिलावर के साथ वो दुकान पहुंची थी जहादारीम पहले से मौजूद था उसे उनके हमरा आता देखकर वो हुले से मुस्कुराया पहले दिन के बाद विलिया दोबारा इस दुकान में नहीं आय थी दारीम शहजाद और दिलावर नहीं सारी दुकान सेट की थी एक जानिब लकडी की दिवार से बनाकर विलिया का आफिस बनाया हुआ था जबके बागी दुकान में दिवार के दोनों जानिब सोफे और कुर्सिया लगाए गई थी दिवार पर मुक्तलिक खानों और रेट लिस्ट के बोर्ट थे ये सब उन सबने कब किया उसे कुछ मालूम नहीं था दुकान की बेस्मेंट में कैटरिंग का सामान आज ही आया था जिसे दिलावर और शहजाद अपनी निगरानी में रखवा रहे थे दारिम उसे लिए आफिस के जानिब आ गया जिसे शॉर्ट नोटिस पे दारिम ने अपनी मर्ज़े से सेट करवाया था शिशे की टेबल के एक जानिब रिवाल्विंग चेयर और दुसी जानिब दो कुरसिया थी एक कोने में वैसे इंडोर प्लांट्स थे जैसे दारिम के आफिस में माज़ू थे शायद उस दिन दारिम ने उसे वो प्लांट्स कोर से देखते वे देख लिया था एक दम उसकी महबत पर विया की आँखों में आसो जिल मिलाएं उसे अभी दारिम से बात करनी होगी कैसा लगा ओफिस इन्शालला जैसे जैसे आप तरक्की की मनासल तैय करेगी इस ओफिस को हम और बड़ा करते जाएंगे अभी तो शुरवात है उसके सामने मौजूद एक कुरसी पर वो खुट टिक गया बाजू टेबल पर रखे और जीन्स और टी शार्ट में अपने रफ भुलिये के साथ वो वियलिया को मुश्किल में डाल रहा था अपनी बात के जवाब में उसकी गहर मामली खामशी और मसलसल नजरे चुडाना दारीम से छुपा न रह सका वियलिया क्या बात है अब की बार उसके मुस्कुराते जहरे पर भी संजीद की उगरी मेरी मंगनी है अगले जुमा को एक गहरा सांस भरकर उसने हिम्मत मुश्टमा की उसकी बात पर वो बेयकीन नजरों से देखी गया हमें बहुत फर्क है दारीम हम कभी भी एक खटर नहीं चल सकते कल रात अमा ने मेरा रिश्टा दिलावर के कजिन से तैक कर दिया है अब की बार नजरे उठाए उसने दारीम की बेजान होती नजरों को देखा फिलीज मुझे माफ कर दे मैं आपके जजबे की बहुत कदर करती हूँ मगर मैं उसे समाल नहीं सकती अपना नहीं सकती विल्या ने बेबस इससे देखा जो बिल्कुल खामूश था उसकी बड़ती खामूशी विल्या को परिशान कर रही थी आपने तो मेरे लिए अपना मुकादमा लड़ने का कोई मौका ही नहीं छोड़ा हाथ की मुठी बना का छूड़ी के नीचे रखते वो चहरा दिवार के जाने मोर गया इस लम्यों कितना बेबस था यह सिर्फ वही जानता था मैं एक बार आंटे से मिलना चाहता हूँ उसके जाने देखते उसने फिर से फैसला सुनाया आप क्यों नहीं समझ रहे हैं क्या ज़री है महबबत में सब मिली जाए वहर मुम्किन तरीके से उसे रोकना चाहती थी यानी मैं यक तरफा महबबत का ही मुर्तकिब हुआ उसकी आंसो धकेलती आंखों को अपनी घोर आंखों में जकड़े वा इतिराफ चाता था इतना तो हक रखता था उसकी बात पर आंखों से गिरते आंसों ने खामोश इतिराफ कर लिया विलिया ने नजरे जुका ली चले इतनी तो तसली हो गए कि इस रिश्टे में मैं अकिला सफर नहीं कर रहा था ये अन कहा इतिराफ ही बहुत है उसे सताना नहीं चाहता था इसलिए उठकर वहां से चला गया विलिया ने जहरा हातों में चुपा लिया मह хочу किस्बत ने चस्बता ही आया महबत की किस्बत में खसारा ही आया तुम्हरा क्या गया हमने तो सब कुछ लटाया दारिम ने उसके बाद विलिया से किसी किसम की बात नहीं की दिन युन ही पर लगा कर उड़ते गए विलिया का काम भी अच्छा शूरू हो गया था यह यह कहना बहतर था कि काम के मौमले में किसमत उस पे महर्बान थी इन्ही दिनों सदक ने भी अपने NGO के दो फंक्शन्स के लिए विलिया के केटरिंग भी थी दारी में एक दो बार के बाद उसके आफिस नहीं आया और वो भी दिलावर रश्रेजाद से मिलकर चला गया विलिया ने एक जानिब तो सुका सांस लिया कि उसे बार बार दारीं का सामना नहीं करना पड़ रहा था वहीं कसा खट से सिवा थी नंगनी से एक दिन पहले सारा के असरार पर दुकान पे नहीं गई ये देखो लड़के वालों ने तुम्हारा सूट भेजा है हलके काम वाला सूट विलिया ने बस एक नज़ा देखा सारा को नज़ाने क्यों उसका अंदाज इतना बुझढ बुझढ क्यों लगा विलिया क्या बात है बेटा तुम खुश नहीं सारा ने इसे जाचती नज़रों से देखा नहीं अमा बस मैंने इतनी जल्दी इस सबका नहीं सोचा था विलिया ने सिधे सबाव से कहा बेटा चल्दी या बदेर मगर ये सब तो करना ही था वो फिर से उसे समझा रही थी अपने बाउस को दावत दी है सारा की बात पसने चौंप कर देखा नहीं वो बदिक्कत बोली अरे तो फोन करो ना सारा नजाने जान बुच कर कह रही थी या उनका अंदास सरसरी था फोन करो अभी कर दूंगी अमा वो कभी भी उसको फोन करके इतनी बेरहमी का सुबूत नहीं दे सकती थी अरे बाद में भूल जाएगा अभी करो सारा मिसर थी विलिया ने बेबसी से मा की जिद्धी लहजे को देखा फिर मुबायल पकड़कर दारिम का नमबर मिलाया अस्सलाम अलेकुम चौती बेल के बाद दूसरी जाने उसे फोन उठा लिया गया वालेकुम अस्सलाम कैसी है महबबा से गुंधा लहजा विलिया का बस नहीं चल रहा था रो दे सर वो कल मेरी मंगनी है विलिया अटक अटक के बोली जबी ज़ी जानता हूँ काश ये दिन में आपकी और अपनी जिन्दगे से मिटा सकता उसकी बात पर विलिया के चेहरे करह मुतगर हुआ सारा को और से देख रही थी वो जान गई उसकी माने जान बुचकर ये करवाया है हम चाह रहे थे कि आप भी कल आए नजरे जुकाए वो बेतासुल नहीं जिम गोली अगर मैं आ गया तो आप किसी और की नहीं हो सकेगी उससे जादा वो नहीं सुन सकती थी ऐसे शक्स की महबत सारा के जाती वो लग भीज़ कर आंसों रोकने की नाकाम कोशिश करने लगी और बिलाखिर वो दिन भी आ गया शाम में हलका फुलका मेकप किये वो बुझे दिल के साथ तयार थी कुछी देर में लड़के वाले आने ही वाले थे वो कमरे में खामोश बैठी हातों में पहनी चूड़ियों और उंगोठियों से खेल रही थी यमना ने रात में जबरदस्ती उसके हातों पे महंदी भी लगा दी थी विलिया अपनी तयार इसे उलचन महसुस कर रही थी आपा ये तुम्हारे बास का ड्रावर दे कर गया है यमना हातों में बुके और एक गिफ्ट थामे अंदर आई विलिया ने बुझे दिल से वो दोनों चीज़े थामी बुके पर एक कार्ड लगा था उसने कपकपाते हातों से दोनों चीज़े थाम कर कार्ड खोला हाथ से बुके और गिफ्ट बैट पर रखकर एक हाथ में कार्ड थामे दुसरे हाथ से वो मुझे अपनी सिस्किया रोक रही थी इसी लमे फोन पर दारिंग का नाम जगमगाया वो आँखी मेच गई आंसों तवातर से कालों पर गिर रहे थे इसमें हिम्मत नहीं थी इस लमे उसका फोन उठाने की मगर दिल था के हमक हमक कर उसी के जानिब खीच रहा था आखरी बेल खटम होने से पहले उसमें फोन उठा दिया कान से लगा इसके सिस्कियां दूसरे जानिब वो बास्ता नहीं सुन सकता था मुझ में हमत नहीं थी कि आपको किसी और के नाम होता देखता इसलिए माज़ुरत आपके इस खुशी में मैं शरिक नहीं हो सकता उसका तूटा लहजा विलिया को और भी तोड़ गया जाने इसमें क्या था वो तेह कर चुकी थी कि नहीं खुलेगी किस बात का वो चौप कर बोला गिफ्ट और फूलो का आँसों साफ करते अब वो लहजे को हुवार करने लगी काश ये किसी और इस्तेकाख से बुझवा सकता दारिंग के लज़े की यासियत उसे फिरसे भी खेलने लगी इससे पहले क्यों कुछ और कहती दारिंग ने कॉल कार दी विलिया ने हारे वे जवारी की तरह हाथ गोद में गिराए फिर वो कब फाहद के घरवालों के सामने गई उन्होंने का उसे मंगोटी पहनाए उसे कुछ नहीं पता था उसी दिन उसके ससुराल वाले अगले माँ शादी की डेट रख गए उनके जाने के बाद वो सारा के सर हो गई अमा इतनी जल्दी क्या है कुछ दिर रुक जाए वो तो अभी इस मंगनी का कुबल नहीं कर पारी थी कहां शादी विल्या देखो मैं पहले ही बहुत परिशान हूँ अब तो मुझे और परिशान मत करो अमा मेरे अभी कदम तो मजबूत होने दे मैं शादी के बाद कैसे एकदम सब मैनेज करूंगी वो कुल लाई जब फाहद ने कहा है कि वो हर तरह तुम्हारा साथ देखा तो फिर तुम्हें क्या मसला है सारा ने इससे समझाने की कोशिश की माँ को समझाना अब बेसुत था उटान गई थी हेलो विलिया इस वक्त दुकान पर थी के सदफ के कॉल आई असलाम अलेकुम कैसी आंटी विलिया ने खुचदिली से कहा वालेकुम असलाम बिल्कु ठीक कल मैं एक किट्री पार्टी रख रही हूँ मेरे दस बारा प्रेंट्स होंगे तो तुम घर आकर मैनेज कर सकती हो सदफ की बात पर चंड लमें खामोश रही जब से उसकी मंगनी हुई थी तब से दारिम ने कोई रापता नहीं किया था चंड बार वो दुकान पर उसे नजर आया मगर दारिम और बाकी लड़कों से मिलकर वो चला गया था विल्या से उसने कोई बात नहीं की थी ना उसमें हिम्मत थी कि वो दारिम से बात कर दी पहले सोचा मना कर दे फिर ख्याल आया इस वक्त तो आफिस में ही होगा जी आंटी मैं मैनेज कर लूँगी आप बता दिजिए का मेनू क्या रखना है उसने हामी भर ली थैंक्यो मेरी जान मैं ड्राइवर भिर्वा दूँगी बस तुम क्यारा बारा बच्चे तक आ चाना और मेनू में रात में मैसेच कर दूँगी सदफ खुश हो गई जी बहतर फदाफिस कहकर उसने फोन बन कर दिया आपी एक बात कहूँ रात में सदफ के भेज़ेवे मेनू कार्ट को पढ़ रही थी कि यमना उसके पास लिटी उसके लंबे गहने बालों को हाथों में थामें उनसे खेल रही थी कहो मसरूफ संदास बोली आपको फाहद भाई सूट नहीं करते उसकी बात पर फल भर को विलिया का दिल धरका अच्छा कौन सूट करता है फिर उसने लेज़े को ससरी रखा दारिम भाई यमना की बात पुस नहरे से नजरे उस पर डाली खबरदार ऐसी बात आइंदा की उसे गुसे से घुरका क्या है आपी मैंने जब पहली बार दारिम भाई को देखा था तब ही सोटा था कि काश ऐसा ही बंदा मेरी आपा के लिए हो बलके यही हो यमना की बात इसके जखम फरसे हरे कर रही थी उसने बड़ी मुश्किल से इन दिनों खुद को समेटा था यमना चुपकर चाओ वेजार लहजिम बोली काश मैं तुम्हारे ले कुछ कर सकती हो वेबसी से बोली तुम सिफ इतना करो कि आइंदा ये जिकर मत करना विलिया ने बेबस लचे में कहा यमना खामोश हो गई अगले दिन वो उसी घर में मौझूद थी जहां से जिन्दगी ने नया और तकलीफ दरुख किया था गहरी सांस भरकर और काड़ी से उतर के अंदा दाखल हुई सदफ ने दारिम को नहीं बता था कि उनके किटी पार्टी को विलिया होस्ट करेगी सदफ से मिलने के बादो किचन्द मसरूफ हो चुकी थी सदफ ने दो तिन और लड़किया मुलवा ली थी जो विलिया की मदद करवा रही थी अच्छा खासा मैनू था जो चार बचे तक उसे बना लेना था इसके बाद तो बस सर्फ करना था मगर सर्फ करने के जिम्मेदारी विलिया की नहीं थी उसने बस सुपरवाइस करना था हो उतमें सी किचन्द में जादा उतारे टुपटा कंदों पर डाले खड़ी थी सबसे ज़्यादा तसली इस बात की थी कि उसके होने तक दारिव नहीं होगा कि टुब आफिस से रात को ही कराता था मगर कुछ बाते पूरी होने के लिए नहीं होती सदफ तयार होने करीबी पालर गई भी थी उन्हें तसली थी कि विलिया सब मैनेज कर लेगी चिसे पकाने के साथ साथ विलिया ने उनके ट्राइंग रूम की सेटिंग करने की दिम्यदारी बहुज़ी अपने साले ली थी मिनी पीजा और फुकीज वो बेख होने के लिए रखाई थी अब ट्राइंग रूम में काम वालीों के सेटिंग में मदद करवा रही थी के ड्राइंग रूम का दर्वाजा खोल कर तारिंग अचनलत में अंदर आया मम्मी डैडी की ड्राइंग रूम में विलिया को बिना चादर और कंधों पर डुपट्टा लिये खड़े उसने बेयकीन नजरों से देखा विलिया इस अचनक अफ़ताद पर हैरान खड़ी थी सरसे रुख मोर कर डुपट्टा लिया सॉरी वो मैं समझा ममी हाँ है उसने माजूरत की मगर विलिया को देखकर जो चमक उसकी आँखों में नजर आई वो विलिया से छुपी नहीं रही वो धरकते दिल को समझा ले अब रुख उसके जाने मोर चुकी थी कोई बात नहीं वो धीरे से बोली आप वैसे यहां क्या कर रही है अब उसकी अपने घर मौजूद्गी की वज़े द्याफ्त कर रहा था आंटी ने मुझे पार्टी अरेंज करने के लिए बुलाया था उसकी वज़ात पर वो हुले से सरहिला करे गया आंटी नजदी की सेलून गई है विलिया ने सदफ के बारे में बताया मेरे रूम में चाय बिचवा देगी पिलीस दारिम की बात पर बेतास्व चेहर लिये हामे सरी लाकर उसके करीब से गुजर कर किचन के जानी चली गई चाय खुद बनाकर अली के हाथ दारिम के कमरे में भुजवाई उसके बाद वापसी तक विलिया का से सामना नहीं हुआ उसने शुकर किया रात में और टेरिस पे खड़ा ना जाने आसमान में क्या जून रहा था या फिसमत की सितम जरीफी पर पूड रहा था कंदे पर पढ़ने वाले हाथ के दबाव पर उसने मुल कर देखा वियावर उसके साथ आकर खड़े गुए कुछ अरसे से नोट कर रहा हूँ तुम बहुत खामोश हो गए हो बाप से भी शेर नहीं करोगे उनकी बात पर उसन जटके से रुख यावर की जानिब किया कौन सी वज़े उख शायद उन्हें आजमा रहा था विया क्या व बच्ची तुम्हारी इस खामोशी की वज़े है उनकी बात पर उहले से सरनफी मिला कर हरिका समस्कराया यावर कोई मस्कराइट बड़ी तकलीफ दल लगी आप वाकई अच्छे दोस्त है कुछ दिर बाद वो बड़ी आसिया से बोला तो क्या मस्ला है तुम कहो तो हम उसके घरवालों से बात करते है दारिम ने महबब सुनी देखा वो ऐसे ही थे शुरू से दोनों बेटों की खुशी के लिए कुछ भी करने को हर दम तयार ऐसे ही तो उसने विलिया से हाल दिल नहीं कहा था तो उटानता था किया वर उसका साथ देंगे उसके शादी रहे वाली है दारिम के बात पर वो बुच्चका रह गये यह कब हुआ पिछले माँ उसकी मंगनी थी और अब चंदीनों में शादी होने वाली है दारिम की बात पर वो खामोश रह गये तुमने उसे क्यों नहीं बताया सब बताया था वो नहीं मानती ना उसकी अमी मैं बस उसकी खुशी में खुश रहने की कोशिश कर रहा हूँ इसने बेहबसी से कहा वो से क्या तसली देते उस लड़की का क्या बना वो आज फिर से अपने खास बंदे से पूछ रहा था बॉस मंगनी हो गई है, चन्द दिनों तक शादी है उसकी बात पुरादान पीस कर रह गया मनूस इतनी देर से क्यों बताया उठवा उसे, मौका मिलते ही वो मेरे पास होनी चाहिए करवाता हूं में उसकी शादी, गाली उसकी फंकार पर दूसरे जाने उसका खास बंदा काम करे गया कुछ दिनों में वो मेरे पास ना हुई तो तु जानता है कि मैं तेरे साथ क्या करूंगा उसकी बात पर वो होटो पर जुबान फिर कर रह गया जी बास, जैसे ही वो अकेली नजराई में अपना काम कर लूँगा उटल्दी से बोला, कुछ, कहका लगात उसने फोन बंद कर दिया साइरा ने आज उसे दुकान पर नहीं जाने दिया था भाबी अगर विलिया और उसके बास के बिच कुछ था तो आपको पहले बताना चाहिए था आप जानती है आपाने किस कदर बेज़ज़ती की है हमारी विलिया समझने से कासर थी क्यों क्या कह रही है भाबी ऐसा कुछ नहीं है, मेरी विलिया ऐसी नहीं है हमें भी यही कुमान था मगर अफसूस उन्होंने काड़दार नजरों से कमरे के दर्वाजे में खड़ी विलिया को देखकर कहा पागल तो नहीं है ना, वो लड़का जो उन्हें फोन करके अपनी महबब के किस्से सुना रहे आखिर उसी के साथ काम कर दिये, रात तो रात उसने दुकान भी बनवा दी उसे और काम भी देने शुरू कर दिये, आखिर कोई ऐसे ही तो अपना पैसा नहीं लोटाता विलिया हिरान परिशान उनके लिजाम सुन रही थी फोन, लड़का, महबब, सब कुटमुट हो गया, उसी लम्मे दर्वाजा फिर बचा यमना और मुस्तफा जो विलिया के साथ दर्वाजे में खड़े थे, सब सुन रहे थे, दर्वाजे के जानी भागे मुस्तफा ने दर्वाजा खोलो तो दिलावर गुसे में भरा अंदर आया, विलिया उसके जानी बड़ी, मैं शहजाद को पहले कहता था, ये मंदा मुझे ठीक नहीं लगता कर दिया ना, उसने अपना काम, उसका भी लहजा मां की तरह चुपता हुआ था, हुआ क्या है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही, विलिया विबसी से बोली, आपके उन हमतर दिने, फाहद भाई को फोन करके ये कहा है कि, आप और वो एक दुसरे को पसंद करते हैं, लहा किया, सारा ने मलामती नजरों से विलिया को देखा, हमाई यकीन करे, ऐसा कुछ नहीं था, आप, आप मुझे जानती है, मैं ऐसी नहीं हूँ, उसने तो महबत की कुरबानी दे दी थी, फिर दारीम ने उसे क्यों रोन था, क्यों दुनिया के सामनी यूं जलील वर पूरे हैं, इस वक्त वो अपने मकसूस किलब में मौझूद था, जिस वक्त मनजर का फोन आया, वो तेजी से अपने बाजों में जूलने वाली मशूर मॉडल गर्ल को पीछे धकेल कर फोन सुने बाहर के जानी बढ़ा, इतियात करना, उसके घर के पास से मत उठवाना, उ जहर खुन लहचे में बोला, जि बास मैं इस बात का खास एतिमाम करूंगा, उसकी बात पर दूसरी जानी हमेशा की तरह, जी हुजूरी की गई थी, उसे लेकर मेरे फॉर्म हास पहुचना सीधा, उसकी बात पर फिर से दूसरी जानी से अच्छा जी की गर्दान हुई, कल मिलते है, मेरी चुलिया किसंग, मक्कारी से हस्दे उसने फोन बन किया, एक बार वो किसी काम से इस इस इलाके के कांसलर से मिलने गया था, वो इलाके का विजिट कर वा रहा था, वहीं विलिया के घर के सामने से गुजरते, उसकी नज़र चूही च्छथ पर पड़ी, उस उसी पादाश में विलिया की घचाकर उसे उठवा लेगा मगर वो इस बात से अंजान था कि दारिम जैसा बंदा इस मौमले में कूट पड़ेगा उसके असर और सुख से वो अच्छे से वाकिफ था इसलिए बड़े सबाओं से मौमला लेकर चाना चाता था दारिम का छुकाओ विलिया की तरफ वो महसुस कर गया था एकदम उसके घर तक विलिया का चले जाना यकिनन दाल में कुछ काला था लेकिन विलिया के एकदम से रिष्टा जुनने की खबर ने उसे मज़ीद सबर से चलने नहीं दिया अब वो जल्दल जल्द बोस सब करना चाहता था जो वो नजाने कितनी बेकरस और मचबूर लड़कियों के साथ कर चुका था अपने ओदों पर अकरने वाले ऐसे दरिंदे हमारे माश्रे के लिए नासूर से कम नहीं है मगर अपसोस कि ये हमारे दर्मियान बड़े फखर और इज़त से रहते है जब के दुसरों के इज़तों के साथ खेल कर ये नाजाने किस काले कानून के तहद आज़ाद फिरते रहते है तो वो कहां जा रही हो इस वक्त उसे चादर लिटे और बैक कंद से लटकाते देखकर वो किचन से निकल कर अपने कमरे के जानी जा रही थी हहरान हुई कुछ काम है अमा वो संजिद्गी से बोली कोई ज़रत नहीं अब कहर से निकलने की जितनी बेज़ती हमारी कल होनी थी हो गई अब कमाने का खैल ज़से निकाल दो मैं किसी और से बात करके तुम्हें तो अपने घर की करूँ वो गस्ते से उसे देखकर वो ली रात में सिवा एक बार मलामाती नज़र डालने के उन्होंने विलिया से बात ही करनी तर्क की थी वो इन्हें वजाहते दे दे कर ठक गई मगर सायरा ने उसे नज़र उठा कर ना देखा आखिर यमना जबरदसी से वहां से उठा कर ले गई अमा जूते मार ले मेरी चमड़ी उधेर ते मगर बाखुदा मैं आपकी खुशी में खुश थी मैंने दारिम को बढ़ावा नहीं दिया था वो एक बार फिर मां के करीब आते बेबसी से बोली मिलिया एक इज़त ही तो थी हमारे पास कर वो भी न रही उन्होंने पहला शिक्वा किया अमा कुछ नहीं हुआ सब ठीक हो जाएगा मैं बस थोड़ी दिल में आती हूँ शमा खाला फाहद की मां खुदा आएगी सब सही करने आप देखना वो मां के आँसों साफ करके यकीन से बोली क्यों क्या जादू की छड़ी है तुमारे पास उन्होंने कारदा लहजे में कहा नहीं मगर जिसने सब गलत किया है अब वही उसे सही कर लेगा बस घंटे तक मैं आती हूँ प्लीज अमा उसके बात कहीं नहीं जाओंगी जो आप कहेंगी वही करूंगी उसने मनत भरे अंदास में उसे देखा ना जाने क्यों उनका दिल परेशान हो रहा था अल्ला करे तुम जैसा सोच रही हूँ ऐसा हो ध्यान से जाना वो जादा देर अपना गुसा पर अकरार नहीं रख सकी वो थी भी तो इतना हिसास करने वाली बिल्या ने सरी लाया मूँ चादा से धापा और घर से निकल गई घर से निकल का दारे के आफिस के जाने जाने वाली बस पकड़ी तमाम रास्ता वो मुख्तलिफ अलपास तर्तीब दे रही थी सारी रात वो कुड़ी रही थी उमीद नहीं कर सकती थी कि तारी मैसा वार करेगा दिखा दी अपनी अमीरी और देख ली मेरी बेबसी तमाम रास्ता उसमें बरमिश्किल आंसू पिये थे बुद तो होते ही तोटने के लिए है क्योंकि तुम्हारा बुद दिल में सजाए दिलों में बुद नहीं अल्ला की महबत रहती है और दुनिया के महबत को दिल में बसाने वाले शायद मेरी तरह यूहीं तही दामा रह जाते है दिल किया था फोट फोट करोई चीखे चिलाए मगर उसे अभी मजबूत रहना था मन-मन भरके कदम उठाती अंदर के जानी बढ़ी उसके रिसेप्शनिस्ट विलिया को जानती थी जी मैं वो मुस्कुरा कर बोली आपके बास से मिलना है उसके बात पर उसने मुस्कुरा का सर इलाया और दारिम को एक्स्टेंशन पर इतिला दी मैं आप सर के आफिस में जा सकती है मखसूस मुस्कुरा चेरे पर सजा कर बोली मगर विलिया थोड़ा सा भी मुस्कुरा नहीं सकी खामशी से वो तिसरी मंजिल की जानी बढ़ी जहां दारिम का उफिस था उसके उफिस के बाहर खड़े होते उसने गहरा सांस खीच कर खुद को महिम्मत दिलाई अगली लमे वो दर्वाजा तक्यर कर अंदर मौजूद थी दारिम उसे देखते खुशकवार अंदास में खड़ा हुआ उसके खुशी से दमकते चहरे पर विलिया नफरत भरी नज़र डाली मगर जो सर्प्राइस आपने कल मुझे दिया था उसके चहरे और लहजे में मौजूद गैर मामुली पन दारिम को चौंका गया शर्म नहीं आई आपको यह महबत है आपकी किसी की जिंदगी उसकी इज़त को पल भर में दो कौड़ी का कर देना क्या सोचकर आपने यह सब क्या गरीब हूँ मगर बेगरत नहीं हूँ विलिया चोटे-चोटे कदम उठाते उसके मैं इसके करीब आते नफरत से भरे तीर उसकी जानी फेंक रही थी क्या हुआ है? कहना क्या चारिये? मैं नहीं समझा उसके अंदास पर बेतरा हैरान और अब तो परिशान हो गया था आप बैठ कर बात करे अपनी जगे से निकल कर उसकी जानी बाया बैठ कर? मैं यहाँ बैठने और मजाकरात करने नहीं आई सिर्फ आप से यह पूछने आई हूँ किया सोचकर आपने इतनी गिरिवी हरकत की? इसका तनाफूर आमिये जज़जा दारिंग के असाप जोड़ कर रख गया मुलिया मुझे नहीं मालूम आप किस बारे में बात कर रही है वो आपकी बार अपनी बात पर सोच देकर उची आवाज बोला क्या आपने फाहत को फोन करके मेरी और अपनी सौकॉल्ट महबबत के राग नहीं अलापे? क्या आपने उसे ये नहीं कहा क्यों शादी से इंकार करे? कितने रंग है आपके? मुझे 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 जाल में फसा कर जब ये देखा कि मैं आम लड़कियों की तरह नहीं फसी तो उस अंदाज मुझे से बदला लिया है आपने उसका थंडा ठा लेजा और अलफास कोड़ी की तरह दारिम पर वरस रहे थे इनफ विलिया मैं क्यों करूँगा उसको फोन? इसने जुटलाया दोनों आमने सामने खड़े थे तो उसे कैसे आपका नाम पता? उसे किसने फोन किया? ये बात तो ऐसी थी कि मैंने कभी अकेले में खुद से नहीं की तो क्यूं किया आपने मेरे साथ ये? क्यूं वो रोपड़ी? नफरत हो रही है मुझे आपके इस हसीन चहरे से इस लम्हें जानते हैं क्या हुआ है हमारे कल से अब तक लोग आकर मेरी इज़त को तारतार कर रहे हैं मेरी माँ को बाते सुना रहें मैंने आपका क्या बिगाड़ा था? चहरा हाँ तुमें लिये वो विबरसी से रो पड़ी फर गॉड सेक विलिया मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता दारिम उसके करीब आया उसके खुशबो करीब महसुस करके उसने चहरे ससरत से हाथ अटाकर दो कदम पीछे लिए खबरदार खबरदार जो आप मेरे करीब आए दिल नहीं भरा अभी मुझसे बदला लेकर अब अपनी हवज भी पूरी करना चाहते उसके अलफास थे के कोई हतुड़ा शट अप जस्ट शट अप तुम तुम इस काबल नहीं थी कि मैं तुमसे महबबत करता अपने इतने सच्चे जजबे तुम्हारे नाम करता हाँ की थी मैंने कॉल क्या कर लोगी बोलो उसका चहरा गुसे से सुर्ख हो चुका था लहजे में तेजी आ चुकी थी फोन आशाम नजरों से वो विलिया को देख रहा था जिसके आँखों में बेकीनी दर आई उसे किसी कदर उमीद थी कि शायदे दारिम ना हो कि मैं तुम्हें अपनी हवस का निशाना बनाओं तुम चली जाओ यहां से हमेशा अफसोस रहेगा कि कम जर्फ के लिए मैंने दिल में जगे बनाई आपके दारिम के लिटे की काट वीलिया के लिए सुनना मुश्किल हो गए मैं तब तक यहां से नहीं जाओंगी जब तक आप दोबारा फाहद को फोन करके उससे ना माफी मांगे और मेरी पोजिशन ना किलियर करे वो अटल अंदाज में वही की वही जमी रही नहीं करता मैं कॉल क्या कर लोगी हाँ विलिया एक बार फिर उसे लांतान करने लगी स्टॉप इट अपकी बार दारिंग की धार पर सहम गई निकलो यहां से उसका बाजू गुसे से अपने हाथ के शिकंडर में जपड़े उसे लिए वो दर्वाजी की चानी बाया गुसे से उसे बाहर धकेल के दर्वाजा बन कर दिया विलिया शिद्दा से रो पड़ी खामुशे से एक अदम वापस मूर लिए अंदर अपने आफिस में बैठा दारिंग गुसे से हाथों की मुठिया बेचे टेबल पर हाठ टिकाई बामुश्किल विलिया की बातों पर गुस्सा कंट्रोल करा था वो से इतना गिरा हुआ समझती थी मगर फोन फाहद किसा वो क्या कह रही थी उसे समझ नाई किसे पता करें फिस शहजाद का खयाल है वो आज ऑफिस नहीं आया था उसने फॉरण से बेचता है मुबाइल निकाल का शहजाद को फोन मिलाया खुद खिर्की माँ खड़ा हुआ जहां से में गेट का मंज़ा साफ नजर आता था कुछ दिर बाद विलिया वहां से निकलती हुई नजर आई कुछ दिर उसे देखने के बाद उसने चहरा मोड लिया मुबाइल कांसे लगाया चलता हूँ मेस के करीब आया कुछ दिर बाद शहजाद ने फोन उठा लिया हेलो सर शहजाद के आवाज में भी उसे गेर मामूली पन लगा हیلو شہزاد, विलिया के घर क्या हुआ है? दारिम के बात पर बमश्किल हुंकारा भर कर रह गया सर आपने ऐसा क्यूं किया? शहजाद के सवाल पसका दिमाग फिर से टक्रा गया यार, मैंने ऐसा क्या किया है जो मुझे भी नहीं पता प्लीज तुम अभी ये बात छोड़ो कल विलिया के होने वाले शोर को जो कॉल आई प्लीज वो सब बात मुझे ऐसे समझ कर बताओ जैसे किसी अंजान बंदे को बता रहे हो प्लीज यार, वो बेबसी से बोला और फिर शहजाद की सारी बात सुनकर और सर पकर कर रह गया मेरे खुदा, यार यकीन करो मेरा इस मौमले से कोई तालुक नहीं हाँ, मैं विलिया को पसंद करता था मगर उसने मुझे इंकार किया और मैंने दोबारा इस सब का नाम नहीं लिया मैं पागल हो के उफ, वो हकीकत में चकरा गया था पि क्या हो गया था उस बेचारी के साथ इससे पहले क्यों कुछ और कहता उसका गेट किपर अचलत में आफिस में दाखल वा सर जी, सर जी, वो जो बीबी यहां आई थी उनने कोई वेन अगवा करके ले गई उसके बाद पर दारिम का दिमाग भख से रह गया क्या हुआ है सर, दूसरे जाने शहजार परेशान हुआ कुछ नहीं, मैं बाद में बात करता हूँ दारिम ने अचलत में फोन बन किया तुम वहां खड़े क्या कर रहे थे वो गुर रहा है उस पर सर मैंने गोली मारी भी मगर वो चार बनते थे बिबी को डाल कर फटा फट ले गए मगर मैंने गाड़ी का नंबर नोट कर लिया तेजी से बोला, इतनी ही तेजी से दारिम ने सफी का नंबर मिलाया हेलो सफी, उस लोग मेरे ऑफिस के बाहर से विलिया को किटनैप करके ले गए है उसकी बात सुनकर सफी उल्ला भी परिशान हुआ काड़ी का नंबर मेरे गन मेंने नोट कर लिया है कहते साथ ही दारिम ने पोन उसे पकड़ाया नंबर बताओ, पोन उसे पकड़ा कर वो सर पकड़ कर बैठ गया ये लेसा, दारिम ने उसे जानने का अशारा किया हाँ सफी, उसकी आवास की परिशानी उससे छुपी न रह सकी तुम फिकर मत करो, मुझे लगता है शम्स सूम्डो का काम है गाड़ी का कनफर्म हो जाए कि उसी ही जेरे तसरूफ है तो उसके अड़ो पर रेट करवाता हूँ प्लीज यार, विल्या को कुछ ना हो, दारिम की लहज़े में बेवसी थी उसका एक फॉर्म हाउस मेरे फॉर्म हाउस के पास भी है वहाँ भी चेक करो, प्लीज जल्दी, उस पर आँश ना आए दारिम का बस नहीं चल रहा था कि किसी तरह उसे जूर निकाले तुम फिकर मत करो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ दारिम एक दम गाड़ी के चाबी उठाते उठा, ओके आओ सफी ने उसे मना नहीं किया, उगम से निधाल दारिम के आफिस से बाहर निकल कर बेदिली से अपनी मतलूबा बस का इंतजार कर रही थी कि एक काले शिशो वाली काली ही बेन उसके करीब आई इससे पहले क्यों संबलती, चार नकाब पोश उसमें से बाहर निकले विल्या डर के पीछे मगर उन में से, एक ने उसे कुछ सोचने का मौका ना दिया रुमाल वाला हाथ आगे बढ़ा कर एक हाथ से इसका बासो पकड़ा और एक हाथ से रुमाल उसके मूँ पर रखा वो उसकी किरफत मचल कर रह गई, बाकी तीनों ने फुर्ती सोख से अंदर खसीटा दारिम के आफिस के बाहर खड़े, गेट कीपर ने गोली चलाई मंगर वो साब बचका तेजे से गाड़ीं बैट कर निकल गए ओए खबीसो, छोड़ो बच्ची को, मगर उसकी चीख वो पकार बेस उती, उसने दूर होती काड़ी का नंबर जहे नशीन किया और अंदर के जानी भागा जिस लम्में उसे होश आया, वो बैट पर चिट लेटी थी, सारा और आँखे शदीद भारी हो रही थी आंके पहले आहिस्ता से खोली, और फिर आसपास का मनजर देखकर पट से खुल गई, वो तेज़ी से उट बैठी, किसी लगजरी घर का वो कमरा विल्या को परिशान कर गया, उसके याद आया, उसके साथ किसमत ने एक और सितम जरीफी कर दी है, उसका जहीं और नहीं, बीस परदों पर पड़ी, तेज़ी से उसके जानी बड़ी मगरों भी बंद, और बाहर शाम के साये गहरे हो रहे थे, वो बेबैसी से रो देने को थी, या ला, मुझे नहीं मालूम था, वो शक्स ऐसा निकले का, मैंने गलत नियत नहीं रखी थी, मैं तो तेरी रज़ा मे जेब को खंगाला, और तेज़ी से हाथ मारा, तो वो चाकू वहीं मौझूद था, जल्दे से निकाल कर उसे अपनी चादर के डुपटे में गिरह में बांद दिया, वो इतना चोटा सा था, कि किसी को शक भी ना होता, और वो आराम से उसके चादर की गिरह में भी आ गया, उसी इसना में, दर्वाजे के पास हल चल जा लिए, सीधी होकर बैठ गई, दर्वाजे का लॉक खुला, एक डेल डोल वाला गुंडा सा, अंदर दाखिल हुआ, उसके हाथ में खाने की ट्रे थी, ये ले और खा, उसके सामने टेबल पर खाना रखकर वो बत्तमीजी से बो बोला, कौन हो तुम लोग और क्यो लाए हुई हाँ, वो खुद को कंपोस करती, वैक पर गिरफ्त मजबूत करके बोली, जुबान कम चला, चुप करके खा उसे, वो करखतगी से बोला, क्यो अगवा किया मुझे, कहा है तुम्हारा सर गुना, वो चिलाई, उसके अंदास पर उस कुंड़े ने विलिया का मुझे जोड़ से अपने हाथ में लेकर गिरफ्त सक्त की, अगर सुम्रो सर की हिदायत ना होती, तो तेरे इस हुक्मिया अंदास पर, उनसे पहले मैं तेरे होश ठिकाने लगा देता, लेकिन पहले वो तुझे खिराच बक्षेंगे, फिर हमारी बारी आएगी, उसकी बात पर विलिया के औसान खता हो गए, उसके हाथ में मौझूद अपने चेहरे पर उसकी गिरफ्त की तकलीफ भूल गई, मगर उसकी नजरों में जो हवच जागी, वो विलिया को मंजमिक कर गई, ये दारिम नहीं कोई और था, उसके मुझे कि थोड़ी देर तक आकर तेरा दिमाग सिदा कर देंगे, वो आँक ही निकालता, वहाँ से चला कया, या अल्ला ये कौन है, कहां फ़स गई, वो सब पर हाथ रखकर परिशान हो गई, कुछ देर में वो सफी उल्ला के पास मौझूद था, कुछ पता चला, उसके आफिस में दाखिल होते हैं, उसने बेसबरी से पूछा, यार गाड़ी के नंबर से गाड़ी का मौडल और वो शौप पता करवा ली है, जहां से गाड़ी ली गई है, सफी उल्ला ने तमीद बांदी, सफी ने बताते हैं, उसे अपनी मेंस के दूसरे जाने पड़ी कुर्सियों में स एक पर बैठने का शारा किया, तो फिर एक कुर्सी पर टिकते हैं, उसने कुछ उलच का उसे देखा, तो फिर ये मेरी अजान आच कल कुछ गाड़ीों में ट्रेकर्स लगे होते हैं, बस शौप के मालिक से वो ट्रेकर लेकर, हम खुद ट्रेक करेंगे कि वो गाड़ी कहां तुम्हारे ख्याल में उन्होंने ट्रेकर आउन किया होगा, एक और ख्याल कि आते ही वो बोला, मालिक के मताब़ को ट्रेकर आउन करके ही उसने दिया था, गाड़ी के मालिक को मालूम नहीं था, दुआ करो कि वो आउन ही हो, वैसे भी जब इंसान अपने ही बुने हुए चाले में फसने लगता है, तो अपनी ही किसी गलती के सबब फस जाता है, सफी की बात परो में सर हिला कर रहे गया, दिल से दुआ निकली के ऐसा ही हूँ, दारिम ने कुछ याद आने पर मुबाइल जैब से निकाला, हेलो डैडी, एक एशू हो गया है, उसने यावार को कॉल मिला और धीरे धीरे उन्हें सब बताता चला गया, तुम परिशान मत हो, अल्ला बैतर करेगा, मैं शम्स सुम्रो के भाई को बहुत अच्छे से जानता हूँ, उसकी निजबत वो काफी साधा सा बनता है, मैं उससे गुलवाने के ओशिश करता हूँ, यावार की बात ने उ मुझे डिटेल वाटसेप करो, आगे का काम हमारा है, उसके फोन बन करते ही दारिम सीधा हुआ, क्या हुआ, ट्रेकर आन है, उसकी बात पर दारिम ने सुक का सांस लिया, बस वो मुझे ट्रेकर आइडी भेज़ दे, आगे हम खुद पता करवाते हैं, कहने के साथ वो मसलस फोन पर मसरूफ था, फिर से किसी को फोन मिला है, हाँ दानिश, मैंने तुम्हें एक ट्रेकर आइडी भेज़ा है, मुझे चन्द मिनट में पता करके बताओ, ये गारी इस वक्त कहा मौझूद है, उसने अपने किसी आफिसर को फोन करके दायत दी, गारी इशो किसके नाम पर हुई थी, तारिम की बात पर सफी ने पल भर को मुबायल से नजर हटा कर उसकी परिशान शकल देखिया और हॉले से मस्कुराए, मेरी जान, ऐसे लोग अपना सुराक नहीं लगने देते, उसके किसी बंदे के नाम से गारी निकलवाई गई है, सफी की बात पर इसे बस उसे देख कर रहे गया, हर गुजरता लमहा उसके इस्तिराब को बढ़ा रहा था, फोन करो से, आखिर कहां रह गई है, एक घंटे का कहकर गई थी, अब शाम पढ़ रही है, सारा कब से विद्विया का इंतजार कर रही थी, दो एक बार उसके मुबायल पर भी कॉ अब तक वापस नहीं आई, यमना ने चूटते ही, उसे अपनी परिशानी बताई, कब से निकली है, तुमने पहले क्यों नहीं बताया, शाम परिशान हो था, जो भी था, वो इन सब को बहुत अजीज थी, हालात ऐसे थे, मैं कैसे फोन करती, यमना की बात पर चुप रह ग मैं देखता हूँ, शाम ने यमना के कॉल कारते दिलावर को फोन मिलाया, फैलो दिलावर बाजी सुबा की घर से निकली ही है, अब तक घर नहीं वाई, उनका फोन भी बंद है, दिलावर ने जैसे ही फोन उठाया, उसमें परिशानी से बताया, तो मुझे फोन करके क्यों है, उध्यान रखना, कही कोट मेरिच करने ना चली गई हो, उसका तमसकरा उड़ाता लेजा, शहजाद का दिमाग घुमा गया, बकवास मत करो, तुम जानते हो ऐसी नहीं है, शहजाद गुस्ते से बोला, हाँ, अब तक यहीं गुमान था, दिलावर उससे शदीद बद ग दिलावर, ताहमल से बात सुनो, दिलावर उसकी बात कार्ट कर बोला, आपा, अगर वाकिय ऐसी नहीं है, तो लेकिनन, आज वो तुम्हारे बास का दिमाग ठिकाने लगाने गई होंगी, वहीं से कोई खबर मिल सकती है, फौरण उन्हें फोन करो, और फिर मुझे बताओ, शेजाद हुले से मुस्कुराया, बाजी को ना जानने का दावा भी करते हूं, अगर उनकी आदत से वाकिब भी हो, शेजाद की बात पर वो लमा भर को खामोश हुआ, तुम कॉल करो फौरण, दिलावर ने मजीद कोई बात की बिना फोन बन कर दिया, समझ नहीं आ रहीं क मबारबाद दू, या क्या कहूं, तुम्हारा गुमान सही था, सफी फोन बन करके, दारिंग के जाने में तवजवा, क्या, उसने हरा से पूछा, ये गाड़ी शम्स की ही जेरे इस्तिमाल है, और ये गाड़ी इस वक्त, उसकी फॉर्म हाउस के बाहर खड़ी है, सफी ने चापके आफिस आई थी, उसके सवाल पर गहरा सांस भर कर रहे हैं, हाँ, उसी फोन की बावत पूछने और मेरी इंसर्ट करने, लेकिन जो बात मैं तुम्हें बताने लगा हूँ, वो अब ताहमों से सुना, दारिंग ने ताकफ से कहा, सर वो घर नहीं पहुंची अभी त पुलीज यार, इस वक्त मैं बहुत परिशान हूँ, हमने पता करवा लिया है कि वो विलिया को कहा लेकर गया है, मैं पुलीज के साथ वहीं जा रहा हूँ, इस वक्त मेरा एक कजिन जिसका मैंने तुम्हें बताया था, वो बस उसके अड़े पर रेट करने जा रहे है, पुलीज ये बात ज्यादा ना फैले, इन्शालला हम उसे सही सलामत पाजियाब करवा लेंगे, और हाँ, अगर इस दौरा उसकी फैमिली को शम्स सूम्रों के जारें से कोई भी फोन आए, या किसी भी अंजान नंबर से, या फिर कोई और मश्कूक, ना करो हरकत, देखो तो मुझे फॉरान फोन करना, दारीम ने बड़ी मुश्किल से उसे सब हकीकत बताई, जी सर मैं जा रहा हूं, फलीस हमारी बाज़े को बचा लीजिए का, उसके लेज़े की नमी महसूस करके दारीम ने बड़ी मुश्किल से खुद पर बंढ़ा, उसे क्या बताता, कि उस उसे ज़्यादा खुद को यकीन दिलाया था फोन बंड करके वो सफी की जाने मतवज़ हो जो अपना हॉस्टर चेक कर रहा था सफी मुझे भी साथ जाना है दारिम की बात पर सफी का केप सही करता हाथ पल भार को रुका दारिम यह पुलीस केस है मैं तुम्हें ऐसे साथ ले करने लग गए उससे सफी के सवार पर उसने नजरों का साविया बतला मुझे नहीं मालूम यह क्या है मगर इस नहमें जब वो ऐसे दरिंदों में गिरी है मेरा बस नहीं चल रहा हर खानून को बालाय ताग रखकर मैं खुद वहां जाकर उस पर पढ़ने वाली एक एक सफी की बात पर उसने शिदत से आमीन कहा कपकपाती हाथों से वहां मौझूद खाना उसने जहर मार किया रह रहकर उसे अपनी हालत पर रोना आ रहा था वो अभी तक इस गुमान में थी कि दारिम ने यह सब करवाया है कौन है यह सुन्डों खाने से हाथ खिंच करो आप स बैट के दाएं जानी ड्रेसिंग पर बहुत से पॉफ्यूम की शिशिया मौझूद थी वो एक इजस्त में ड्रेसिंग के पास गई और पुष्ट ड्रेसिंग के जानी किये और चेहरा दर्वाजे की जानी किये खड़ी हो गई दर्वाज आहस्ता से खुला अंदर आने वा क्यों लेकर आए हूं मुझे मैं तो तुम्हें जानती भी नहीं विलिया की बात पर उसने बड़ा सा कहका लगाया मेरी जान जो मैं तुमसे चाहता हूं उसमें जान पहचान की ज़रत नहीं होती उसके गलीज नजरे विलिया को अंदर तक हिला गई फिलीस मुझे छोड़ दो तुम तुम्हारे लिए तो और भी बहुत से लड़किया होगी जो ये सब बखुशी कर लेती है बगर प्लीस मुझे छोड़ दो विलिया उसके आगे गिल बिलार सकती थी शायद के उसे रहम आ जाता अरे वा पागल समझा है इतने दिनों से तेरे पीछे अपने बंद की बात पर हसते हरे रंगी शलवार कमीज पहने बाजू और गले में चैने डाले लंबे बार जो उसके शानों पर जोड़ रहे थे पान खाखा कर दांत और जुबान अजीब लाल काले लग रहे थे बता तो एक बहाना था मुझे तो तू चाहिए थी उसे करीब खड़े व शमस की बात पर और पल भर को हिरान वी किस की बात कर रहे हो उसके बढ़ते कदम रुखी नहीं रहे थे विलिया गेर महसुस अंदास में एक हाथ पिछे करके परफ्यूम की एक शिशी पर गिरफ्त मसबूत की अरे वही दारी मियावर मलिक वहां की गुमा कर बोला उसे तो और भी शमस विलिया से ऐसे जुरत की तौका नहीं करता था उसके माते से फून मुपर बहने लगा वो घुसे में भिपरा कमीनी तेरी तो विलिया एकदम भाग कर बैट पर चड़ी मेरे करीब मत आना वरना इससे भी बुरा हाल करूंगी वो हाथ उठाती से वान करने लग मगर वो भी इस लम में बिपरी हुई शेनी बनी थी कुछ पुलीस का सायरन सुनकर उसे और भी होस्ला हुआ एक बाजू तो शम्स के कबजे में आ गया मगर दूसरे बाजू से विलिया ने चाकू वाला हाथ सीदा उसकी आँख में मारा वो तकलीर से बिलबला उठा तो कमीनी ओरत वो आँख पकड़े पीछे को गिरा वो फिर से उसकी जानी बढ़ा मगर विलिया बैट से नीचे उ विलिया इनसान अल्ला गारत करे तुम जैसे फिरॉनों को वो तकलीब से चिला रहा था उसी लम्मे दर्वाजे पर धर धर की आवास आई शम्स बहार निकलो तुमारे सारे बंदे पुलिस की हरासत में हैं विलिया ने आगे बढ़कर दर्वाजा तेजी से खोला शम्स अम देखकर उसने हैरान नजर जाय जानी मोरी जहां विलिया हाथ में फून से लुथरा चाकू लिये उड़े हुए हुलिये में खड़ी थी आँखों से वहशत टपक रही थी चादर नदारत थी सफी ने फॉरान आगे बढ़कर जमीन पर गिरी चादर विलिया की चानी बढ़ाई मगर वो शदीद चौक में खड़ी थी सफी के बड़े विहाद की बज़ाए शम्स को बेकी नजरों से तड़पता देख रही थी सफी ने आगे बढ़कर चादर उसके गिर्द लपेटी चेप से रुमाल निकाल कर उसका चाकू वाला हाथ थाम कर चाकू निकाला तो जैसे विलिया को होश आया मैं सफी ने होटों पर हाथ रखकर उसे खामोश करवाया जिसकी आँखों से आप आंसू बह रहे थे चेहरा ढापें उसने विलिया को इदायत दी उसके चेहरा ढापते ही सफी ने बाहर खड़े बंदों को अंदर आने को कहा और विलिया का बाजू थामे उसे बाहर लेकर निकला कबसे वो फार्म हाउस के बाहर खड़ा महुं इंतिजार था एक एक लम्हा इस वक्त उस पर भारी था आखिर गारी से निकल कर वो बेचानी से बार बार अंदर के जानी देख रहा था उसके बेचानी एकलक तथमी जब उसने सफी के बाजू के गहरे में विल्या को चादर में छुपे अपनी जानी बाते देखा गेट से बाहर आते जैसे ही विल्या की नज़ा सामने पड़ी भारा से खूंग रह गई लो अपनी अमानत उन्हें लेकर फौरा नहां से निकलो अभी मीडिया पहुँचता ही होगा इससे पहले तुम उन्हें ले जाओ सफी उसके करीव रुकते अचलत में बोला विल्या के कंदे से बाजू उटाती हो अंदर की जानी बरा दारिम बेसाफ़ता उसे बाजू के हलके में लेकर खुद से लगा गया व सोच भी नहीं सकती थी दारिम उसे बचाने के लिए ये सब करेका तारिम ने से खुद में भीट कर जैसे उसके सही सलामत होने का यकीन किया विल्या किसी अपने को देखकर बिखर गई उसके साथ लगते ही वो फूट फूट करोई रिलैक्स सब ठीक है आपको कुछ नहीं हुआ तारिम ने उसकी मत्होश होती हालत देखकर बमश्किल उसे खुद से अलग किया सब मुसीबते हम गरीब और परी क्यों तोटनी होती है विल्या आसुजबत करते बमश्किल कहा मुझे वापस नहीं जाना आप मुझे यहीं मार दे किसी से कहीं नहीं बलके आप मेरा गला दबा दे विल्या की बात पर रोचकरा गया क्या उसके साथ इससे आगे वो कुछ नहीं सोच सका क्या हो गया है पागल हो गई है दारिम ने उसे जिलका फिर जबरदस्ती काडिम बिठाया मुझे लगता है वो मर गया है मैंने बहुत चाको मारे है उसे यहां से बच गई हो मगर मुझे लगता है अब पुलीस मुझे पकड़ लेगी फिर मुझे सजाए मौत हो जाएगी विल्या है वहिशत से बोली इसकी बात सुनकर दारिम भूच आपने उसे चाको से मारा गाड़ी चलाते हो हैरस से पूचा था तो क्या करती उसे अपनी इज़त के साथ विल्या जुमला पूरा ना करपाई रोते हुए लब भीच गई आपने अपने डिफेंस में उसे मारा है विल्या और अगर वो मर भी जाता है तो आप पर कोई केस नहीं बनेगा यूर माई ब्रेव करल एक बाज उसके कंदे पर रखे दारिम ने रोती तरपती विल्या को खुद से लगाया और दुसरे से गाड़ी ट्राइफ कर रहा था नहीं वो वो पुलीस वाला मुझे ऐसे देख रहा था जैसे मैं मुझरिम हो विल्या ने सफी का बताया वो मेरा कजिन है गाड़ी की सीड पीठे करके उसे एहतियार से लिटाया सीड बेल्ड बांद कर गाड़ी स्टार्ट की यकिन हम स्ट्रेस से बेहोश हो गई थी उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई और जल्द जल्द किसी हास्पिटर या क्लेनिक पहुँचना चाता था शहजाद और दिलावर मसलसर दारिम से राबते में थे कुछ देर पहले दारिम ने फोन करके बताया था कि वो विलिया की बास्याबी के लिए शम्स के फॉम हाउस पहुँच चुके है इसलिए उसके जल्दी जल्दी शादी का बद्द बस कर रही थी मगर ये फिरॉन हम जैसो को इनसान नहीं केड़े मकोड़े समझते है यमना के साथ लगी सारा मसलसर रो रही थी आपा को कुछ नहीं होगा अमा आप परिशान नहों यमना का खुद रो रोकर बुरा हाल था इसे इसना में शहजाद का फोन बज़ा आपा मिल गई है अभी वह बेहोश है सर उन्हें लेकर हॉस्पिटल गए है दिलावर चलो सर ने बुलाया है शहजाद फोन बन करके अजलत में उन्हें बताता हुआ बुला दिलावर के लिए बाइक के चाब उठाकर दर्वाजी के चानी बढ़ा अल्ला तेरा शुकर मेरी बच्ची ठीक हो अब ए अल्ला उसकी असमत महफूज हो सायरा आसमान के जानी देखे मुससर गिरहा विजारी कर रही थी हॉस्पिटर के हाथे में गाड़ी रोकते हुआ अपनी जानी के दर्वाजा खोलकर तेजी से विलिया के जानी बाया उसे बाजों में उठाए वो अंदर के जानी भागा उस हॉस्पिटर के इंतजामियों से सदफ के हवाले से बहुत अच्छी तरह से जानती थी सर फेरियत एक नर्स उसे यूँ एक लड़की को उठाए भाग कर आते देखकर पूछने लगी एमेर्जनसी केस दारिम ने उसकी बात का मुखता सा जवाब दिया रुके सर मैं स्ट्रेचर लाती हूँ वो भागती वे एक जानी से स्ट्रेचर खसी टलाई सर आपकी गाड़ी खुली है आप बंद करके आ जाए मैं उन्हें ले जाती हूँ उसने फौरण वहां मौजूद वाट बॉइस को आवाज लगा कर बुलाया दारिम हैतिया से उस स्ट्रेचर पर डाल कर बाहर के जाने गया उसे विलिया के अलावा इस वक्त किसी चीज का भूश नहीं था बढ़ी लॉप करके वह तेज़े से अमर्जन्सी के जानी बढ़ा जहां डॉक्टर्स पहले से विलिया को चेक करने पहुंच चुके थे खैयर बेटा ये कौन है एक डॉक्टर एमर्जन्सी से बाहर आते हुए बोला नर मेरी कजीन है कैसी तबियत है क्या हुआ है उन्हें दारिम को समझ नहीं आई कि क्या पुछे ये तो आप मुझे बताया कि उन्हें क्या हुआ है उनके एक बाजों से आस्तीन का कपड़ा फटा हुआ है और वहां उंगलियों के निशान है जैसे किसी ने तशद्द किया है और दारिम को मश्कूक नजरों से देख रहे थे सरकुछ गलत लोग उनके पीछे पड़े थे बस उन्हें से बचा कर लाया हुँ दारिम ने नजर जुकाई बाल बनाई वो उसकी इज़त पर उससे ज़दा आँच नहीं आने दे सकता था ओ अल्ला रहम करे बस बच्ची सी टेंशन के वज़े से बेगोश हुई है मैंने रसबात में हिला कर विलिया को रूम में शिफ्ट करवाने का बंदोबस करने लगे दारिम बाहर ही खड़ा था दारिम नजर की तो दिलावर शहजाद अपने जानी बाते दिखाई दिये कैसी है आपा दिलावर ने से हाथ में लाते ही तफक्र से पूठा अल्हम्दिलिल्ल आपके पेशन को रूम में शिफ्ट कर दिया है आप लोग वहां जा सकते हैं एक नर्स में उनके करीब आते धीमे लहजे में कहा शुक्रिया तीनों तेजी से बड़े दिलावर आगे था शहजाद ने एकदम दारिम के कंदे पर हाथ रखकर उसे रुकने का इशारा क्या सर आप से कुछ बात करनी है शहजाद की बात पास ने उलचकर शहजाद की परिशान चहरे की जानिब देखा हेलो सदफ कैसी हो पूर उठाते ही डॉक्टर मुबश्रा की आवाज दूसरी जानिब से सुनाई दी हाँ मैं बिलकुल ठीक हूँ तुम सुनाओ आज कल कहां बीज आफिस में ही होता है क्यों खेरियत आफिस में तो नहीं हमारे हॉस्पिटल में किसी लड़की को लेकर आया है लड़की की हालत बहुत बिख्री हुई सी थी तुम समझ रही हो ना मुबश्रा ने जितना सरसरी अंदाज अपनाया था चाहने के बावजूत सरसरी हर्गिज नहीं था क्या मतलब क्या कहना चारी हो तो और दारिंग तुम्हारे हॉस्पिटल में नहीं नहीं तुम्हें कोई गलत फेमी हुई होगी सदफ उलचकर रह गई थी फिर मुबश्रा को जुटलाया खेर है तो वह दारी मी मैं तुम्हें लड़की की तस्वीर भेचती हूँ जवान लड़का है ध्यान लखा करो वो तो मज़े से तीली लगा कर फोन बन कर गयो सदफ हैरान परेशान फोन हाथ में लिए बैठी रह गई कुछ देर बाद वैटसेप पर जिस लड़की की तस्वीर आई वो विलिया थी हॉस्पिटर के बैठ पर वो बेहोश पड़ी थी सदफ बेहकी नजरों से तस्वीर को देख रही थी आप कब आए यावा स्टडी से निकल कर लाउंज में आए जहां सदफ मुबाइल हाथ में लिए बेहकी नजरों से कुछ देख रही थी सदफ क्या हुआ उनके बरावर बढ़ते उन्होंने जोर से कहा सदफ ने चौक कर यावार को देखा फिर मुबाइल कर रुक यावार के जानिब किया यावार ने एक नजर मुबाइल के जानिब देखा जहां विलिया की तस्वीर थी एकदमों लब भीट गए सदफ ने बड़ी कोवर से उनके तासुरा देखे लगता है कि इस तस्वीर के पीछे चुपी कहानी से आप अच्छी तरह वाकिफ है सदफ के तंस पर वो लब काटने लगे आप मसरूफ थी इसलिए मैं आपको बता नहीं सका और फियावार ने सब बात उन्हें कह सुनाई सिवाए इसके के दारीम उसे पसंद करता है तो दारीम वहां क्या कर रहा है पुलीस केस था तो पुलीस से इंडर कर दी पुच्छे कर बोली सदफ क्या हो गया है हम उस बच्छी को जानते है इसलिए दारीम उसकी मदद के लिए पहुंचा सदफ की बात पर उन्होंने बमश्किल अपना लहजा हमवार रखा ये सिर्फ मदद है या कुछ और उनके बात पर एक बाध फिर यावर का चछरा मतगर हुआ मिरी इतला के मताबक सिर्फ मदद उन्होंने भी मतوازन लहजा अपना का जवाब दिया ये मदद ही होनी चाहिए वो एक एक लबस पस जोर देखकर बोली साइड वाले सोफे पर मौजूद अपना बैग उठाया और गुस्ते से उठकर कमरे की जाने बढ़ी दारिम ने उन्हें सकती से मना किया हुआ था सदक को दारिम के विलिया के लिए पसंजिद्गी की रती भर भी खबर न मिले जिस दमें उसे हो शाया शाया शायजाद और दिलावर और दारिम तीनों उसके पास मौजूद थे आंके खोल कर उन्हें देखते उसने उठने की कोशिश की कैसी तवियत है आपा दिलावर एकदम उस उठता देखकर उसके करीब आया विलिया ने तीनों से नजरे चुराई अपनी चादर को खीच कर कुछ और अपने गिर दिला पेटा ठीक हूँ दारिम ने उसे नजरे चुराते देखकर बड़ी मुश्किल से खुद पर जब्द किया मुझे घर जाना है वो टांगे लटका कर बैट पर बैठी पहले डाक्टर को चेक करने दे अगर आप बिलकुल ठीक है तो हम घर चलते है दारिम ने उसके इरादे भाब कर फौरण शहजाद को इशारा किया जो डाक्टर को बिलाने भागा विलिया ने उसकी बात पर कोई जवाब नहीं दिया उसे दारिम से शदीद जिजक महसुस हो रही थी अपनी कुछ देर पहले की मतोश हालत याद आई जब वो उसके बाजों के घेरे में बिखरी वी थी और वो से समयट रहा था थोड़ी ही देर में डॉक्टर मुबशिरा अंदर आई उसे अच्छे से चेक किया आप अपना टेस्ट करवाना चाहेगी उन्हें डॉक्टर साजिद ने वही कहानी बताई थी जो दारिम ने उन्हें विलिया के बारें बताई थी किस बात का टेस्ट उसने उलच कर उनके जानिब देखा देखो बेटा मैं डॉक्टर हूँ और जिस हालत में आप यहां आई थी शायद आपके साथ जाधा थी उन्होंने बात अदूरी छोड़ दी दिलावर, दारीम और शायद की मौजूदगी में उनकी इस बात को सुनकर उसका दिल के जमीन फटे और उसमें समा जाए शायद और दिलावर ने एकदम नज़रे चुड़ाई मेरे पेशन्ट इस वक्त ठीक नहीं है, बेतर है कि आप सब चीज़े किलियर करवा दे, हम बेतर जानते है कि क्या करवाना है और क्या नहीं दारिम के ठेरे साथ लहजे पर वो चुपके चुप रह गई, फिर तेज़ी से बाहर निकली, शहज़ाद ये चाबी पकड़ो, उन्हें गाड़ी में बिठाओ, मैं बिल कलियर करके आ रहा हूँ दारिम ने फौरण विलिया को वहां से हटाया, उसका जर्द पढ़ता चरह उसे चुपा नहीं रह सका था, दिलावर शहज़ाद के सामने उससे ज्यादा फिलहाल उसे होसला और तसली नहीं दे सकता था, तमाम रास्ते उस सब खामोशी रहे, शहज़ाद दारिम के बराब जैसे वह अंदर आई, साहरा भाग कर उसके पास आई, महबस इसके एक पिनक्ष को छूख कर देखा, उसे सार लगाए भीटा, शुकर अल्ला का, मेरी बच्ची वापस आगी, उस शिद्ध गिरिया से रो रो कर बिहाल हो गई, खाला अंदर चले, सर आप आईए, दिलावर ने उन दोनों को पकर कर अंदर के जानिप किया, और मूर कर दर्वाजे में स्तादाधा धारीम को देख झार अंदर आने का इशारा किया, ativasलाम अलेकुम्, धारीम ने अंदर दाखिल होते, साहरा को एक शुक्री génér," तमने आच हमारी बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने आ बार बार ऐसे मत कहें, इंशालला मुझरिम जल्दी कैफे किरदार तक पहुंचेगा, मैंने आपके घर के बाहर मजीद सेक्रेटी बढ़ा दी है, अब तो अब कोई खत्रा नहीं होगा, अगर फिर भी कोई परिशानी वाली बात हो, आप प्लीज मुझे फॉरान कॉल समझाया, मैं अब चलता हूँ, एक दो दिन तक डैडी के साथ आउंगा, दारिम की बात पर उन्हेंने कुछ चौँक कर, उसके जानी देखा, क्या ये किसी बात का अंदिया था, आप प्लीज विलिया का खयार रखे का, और प्लीज उनसे फिलहाल किसी किसम की, पूच गु प्लीज तुम लोग उनका खयार रखना, मैं भी आता जाता रहूंगा, दारिम केहते साथ ही उट खड़ा हुआ, आप थोड़ी देर बेटते बटा, उसे उटते देखकर वो बोली, फिर इंशालला, केहते साथ ही उनके आगे ढुका, सारा ने महबबस उसका ये अंदास द यावर और सदफ दोनों लाउंज में मौजूद थे, उनके दरमियान खामुशी देखकर दारिम को कुछ अनोनी का हिसास हुआ, असलाम अलेकुम, और जहनी तोर पर इस वक इतना मनतशर था के लहजे में खुशकवारियत नहीं ला सका, वालेकुम असलाम, तो तुमने भी सोशल वर्क शुरू कर दिया, सदफ के कारदा लहजे पर उसने उर्जी नजरों से माँ को और फिर सवाले नजरों से बाप को देखा, सदफ ये तरीका नहीं बात करने का, उन्होंने बीवी को टोका, आप एक निट चुप रहें, क्यों तुम उस लड़की की इस कदर करते फिर रहो, पूछ सकती हूँ मैं, उनकी बात सुनते हो खामोशी रहा, उनके सामने मौदूद सोफे पर धब से बैठते, उसने सर सोफे के पुछते से ठिकाया, नहीं, मैंने सोशल वर्क शुरू नहीं किया, अब की बार वो सीधा हुआ, और माँ की गुसे से घुरती आंखों को देख कर बोला, तो फिर, वो तरख कर बोली, फिर ये कि मुझे विलिया से शादी करनी है, उसने तो बड़े आराम से अपनी खुआश का जार किया था, मगर सदफ को लगा, उसने कोई बम फोड़ा है, दिमाग खरावे तुमारा, अब की बार वो गुसे से चिल हुआ, तो मैंने कब कहा है कि शादी खेल तमाशा है, मैं बिल्कुन संजीदा हूँ, और बहुत पहले से विलिया को पसंद करता हूँ, मेरे ख्याल में एक सोशल वर्कर की हैसियत से आपको खुश होना चाहिए कि आपका बेटा इतना नेक काम कर रहा है, और बड़े तहमल हुदा ना करे, हो भी जाता, मैं तब भी, उसी से शादी करता, उसने अटर लहजे में कहा, तुम पागल हो गए हो, ये बात तुम्हें उसने बताई और तुमने यकीन कर लिया, वो दरुश्त लहजम बोलती एकदम अपनी जगे से खड़ी हुई, दारिम भी उनके सामने जी, बिल्कुल, वैसे जैसे सारीम ने एक गयर मसब की, लड़की को पसंद करके शादी की, उसने कहा कि वो लड़की अच्छी है, और आपने बिना देखे यकीन कर लिया कि वो अच्छी है, क्या तब आपने चान बिन करवाई कि वो कैसी है, वहां का तो माशरा ऐसा है, ज जहां शादी रिलेशन्शिप की तरजीहात में सबसे आखिर में आती है, वहां तो बच्छे भी शादी से पहले हो जाते है, कि तब आपको फिकर नहीं हुई कि आपके बेटे से पहले किस किस से ये तालुक बना चुकी है, जानिम के सद लहजे पर सदफ का एकदम हाथ जाए, मुझे आप ऐसे हजारों थपर मार ले, मुझे अफसोस नहीं होगा, मगर आपके डबल स्टेंडर्ट पे बहुत अफसोस है, वो गरीब है, उसके साथ किसी ने उसकी मजबूरी का फायदा उठा कर, क्या इसलिए उसमें आपको हजारों एब नज़र आ गई है, सार प्रैंक रूंप में बैट का ज्यादाती का शिकार होने वाली लड़कियों के लिए, तो आप लोग सारा सारा दिन बोच सकती है, मगर उन्हीं अपना नहीं सकती, दारिम के टूटे बिकरे लहजे पर वो लब भेट गई, डैडी, आपको कोई अतिरास, अपकी बार उसने चलना, वन्ना तुम्हारे बगएर भी मैं इसका निकाह करवा कर अपनी बच्चे को घर ले आउंगा, या वन्ने अपना फैस्ता सुनाया, सदफ कोई भी जवाब दिये बगएर, कमरे के जानी बढ़ गई, तुम दिल छोटा मत करो, देखो दारिम, हमने अपनी जिन्दग में हर किसी को खुश नहीं कर सकते, ना हम इसलिए दुनिया में आए हैं, उसकी बेवकुफी को मैं बिलकुल भी ये कहके जिस्टिफाइ नहीं करूंगा, कि वो तुम्हारी माँ है, तो उसकी बात मानना तुम परफ़ज है, तुम नहीं बेटे, वो गलत कर रही है, और इस जाकर आराम करो, वो हमेशा उसे ऐसे ही समेट लेते थे, वो एकदम उनके गले लगा, थैंक्यू डैडी, महबस उन्हें खुद से भीचा, एन्य टाइम, माई डियर, उन्होंने भी उसी महबत भई अंदाज मुसे जवाब दिया, अगर वो शक्स हवालाद से बाहर आया, तो सफी ये जान लेना, कि मैं फिर किसी भी कानून को कुछ नहीं समझूगा, उसके सीने में गोलिया मैं खुद उतारूंगा, रात के फ़र अपने कमरे की बाल कुरे में खड़ा, वो सफी से फोन पर बात कर रहा था, तुम फिकर मत करो, उसके खिलाफ इतने केसे खोल दि विलिया का जिकर सुनते उसके होंटों पर मुस्कुराहा दोड़ गई, औरत को इतना ही निडर होना चाहिए, उसकी यही बहदुरी मुझे पसंद है, वो किसी हाल में कमी खौफजदा होती है, दारिम का मोड़ वाकरी बदल चुका था, बहुत बरी दरा शम्स का चेहरा ब दारिम बता चुका था, जी जनाब, आपकी कल भी, मुझे अश्र जरूरत है, दारिम खुश्कवाल लहजम बोला, तो हमेशा हम सब के लिए, इंस्प्रेशन ही रहा है, अब भी नंबर ले गया, सफी के लहजे में उसके लिए फखर और महबत थी, अच्छा बस, मुझे सा बिदाय कलमात कहकर फोन बन कर दी, अभी वो अंदर जाने का सोची रहा था, कि एक बार फिर फोन गुन गुनाया, आने वाली कॉल देखकर उसके टहरे पर बड़ी ख़़ीव सी मुस्कुराइट बिकरी, मैं तो उमीद कर रहा था, आपकी जाने से कॉल कल ही आजाएगी, लेकिन अच्छा लगा, आपने एक पूरा दिन इस बारे में सोचा, तारिम कलहजा बश्याश था, आप कल नहीं आएंगे, दुस्य जानिब से कहे जाने वाले अलफास पर अपकी बारों खुल कर मुस्कुराया, बता रहिए या पूछ रहिए, विलिया कुस लब में उसका अच्छ बश्याश लगा, खुल रहा था, मैं आपको बता रही हूं कि कल मेरे घर आने की गलती मत किजे का, क्यों आपने अंकल को मुस्से बात करने के लिए बेजा, वो गुस्य से भरी बैठी थी, मैंने उन्हें हर्गिस नहीं कहा था, कि वो आपसे डारेक्ट ये सब बा मुझे आपसे शादी का शौक नहीं चड़ा जो मैं इंकार करूँ, वो चिड़ कर बोली, चले फिर जिसे शौक चड़ा है, उसे तो अपना काम पुरा करने दे, विलिया उसके तमिनान पर और बिचिड रही थी, ये आपकी हिमाकत है, वो किसी तरह उसे इस सबसे दस्तब परदार होने के लिए मना लेना चाहती थी, ये आपकी गलत फहिमी है, इस बरजस्ता चवाब पर विलिया को काड़ी में होने वाली गुफता को याद आई, वो तब भी अपनी बात से पीछे नहीं हटा था, मैं कल कुछ खा लूँगी, उसने धंकी दी, बिलकु जरूर ख खाएगा जो निकाह के लड़ो हम लेकर आएंगे, आपो शौक से खाएगा, मैं हर्गिस मना नहीं करूंगा, कशरारती रहटा विलिया को एक आउख नहीं भारा था, आप समझ क्यों नहीं रहे, आप मुझे एक दोजख से निकालकर दूसरे दोजख में ले जा रहे, वो पलो पूर सोच, अंदास में वहीं खड़ा रहा, उसे नॉर्मल होने में अभी बहुत वक्त चाहिए था, और तब तक दारिम को उसकी हर बात को हसकर सैना था, विलिया के घर के लिए निकलने से पहलो सदफ के पास आया, मेरी कोई भी खुशी आपके बगर अदूरी है, आ आप कैसे सोच सकती है कि अपनी जिंदगी के इस एहम लमे को में आपके बगर गुशारूंगा, यावर तयार खड़े शीशे के सामने बाल बना रहे थे, जिस वक्त वो तरवाजा नौक करके अंदर आया, सदफ सादा हुलिये में नाराज सी बैट पर बैठी थी, यह तु बच्चों को इतना ही अपने मातहित रखना चाए कि बगावत पर ना उतरे, ब्रश ड्रेसिंग पर रखकर कफ के बटन दरूस्त करते हुए संजीदा नजर सदफ पर डाल कर बोले, मैंने कब उन्हें मातहित किया, उसने और सारी ने, हमेशा जो चाहा, वो माना है, वो हिर करती हूँ, उन्होंने नजरे चुराई, बात को तूल मत दो, चलना है तो चलो, यावने बात समेटी, प्लीज ममी, वो भी मिसर हुआ, तुम्हें ये सब करते ही, ये क्यों नहीं नजर आ रहा, कि लोग क्या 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 नहीं कहेंगे, मेरा एक सरकल है, उसके रादे से मतज जलजल करना चाहती थी, तुम्हें वो सरकल अजीज है, मगर अपनी उलाद नहीं, यावने मलामती नजरों से उन्हें देखा, छोड़ दो, दारम, तुम उठो, सफेर चलवार करमीज में मलबूस उन्होंने अपने फुबरू बेटे को देखा, ममी, आप कुछ मत करिये का पस सिब शामिल हो जाए, वो फिर आज भरे लहजे में बुला, मैं वहाँ सिब तमाशाई की हैसित से जाऊंगी, मुझे किसी से खुश रिकला किसे पेश आने का मत कहना, वो जिसने कभी जीद नहीं की थी नजाने उस लड़की के पीछे इतना जीदी क्यों हो गया था, ए अभी तक सर जार मुपहार बैटी हो, दारीन ने सुबही ड्रैवर के हाथ सफैद खुबसरा सा सूट उसके लिए बिजवा दिया था, सारा घंटे से उसकी मनते कर रही थी, मगर वो तस्यमस ना हुई, आप मेरा गला दबाते, मगर मैं ये शादी नहीं करूंगी, पलंग क पुष्ट के साथ टेक लगाए, टांगे सीने के साथ लगाए, वो सामने किसी गयर मरही नुक्ते को देखते वे बोली, क्यों मेरी जिन्दगी को मुश्किल बना रही हो, सारा रोने वाली थी, अमा ये अच्छे इंसान के साथ जादती है, बेटा खुशी से तुम्हे वाला मसला उठा था, ना जाने वो कौन है, अल्ला करे उसके साथ जिन्दगी में कभी अच्छा ना हो, वो अंदर आती, मियमना ने बड़े करब से बेहन को देखा, तुम इस वक्त सब को छोड़ो, और बस उठकर तयार हो जाओ, ये देखो, मेरे हाथ जुड़े है, तेर इस दर पर आया है, उसके जाने के बात कोई नहीं आएगा, उन्होंने उसे हकीकत का आइना दिखाया, मत आय कोई, मुझे परक नहीं पड़ता, वो अधर धरम लहजे में बोली, विल्या तू ऐसी तो ना थी, सारा बेबसी से बोली, पहले मैं दागदार भी तो नहीं थी म मा, वो आँसों धरी आँखों से मा को देखकर बोली, उन्होंने बढ़कर उसे खुद में भेंच लिया, तो दागदार नहीं है, उसे यकीन दिला रही थी, या खुद को, किस किस को यकीन दिलाएंगे हम, वो इनके शाने से सर उठा कर बोली, दारिम भाई को इस यकीन की कब के खामोश खड़ी यमना बोली, उच जाओ आपा बस कर दो, वो भी उसके करीब आती बोली, वो गहरा सांस बरकर खड़ी हुई, निकाह की पेपर्स पर साइन करते, उसका बस नहीं चड़ रहा था कि उन्हें आग लगा देती, सदापा तो गई थी, मगर सलाम दूआ क किसी से मखातिब होना जरूरी नहीं समझा, सायरा को तो अबल उनके आमद की उमीद नहीं थी, मगर सदफ के रूखे रवया का उन्हें दुख नहीं था, दिलावर और शेहताद के घरवाले मौजूद थे, उसके अलावा सायरा ने किसी को नहीं बुलाया, वो नहीं चाहत उसने लिपस्टिक लिखा रखी थी, और इस रूप में भी, वो बेहत प्यारी लग रही थी, विलिया बस साद जुकाय बैठी रही, बहन अब रुकसती करे, उसके कमरे से निकलते हुए सारा से मखातिब हुए, उनके हमरा यावर के ही चंद दोस्त और रिश्टदारों मे सिर्फ सफी था, बाकी किसी को उन्होंने नहीं बुलाया था, यावर के कहते ही अमना, विलिया पर चादर डाल कर उसे अपने साथ लिये, कमरे से बाहर आई, सदब पहले गारी में जाकर बैठ चुकी थी, भाई साथ कोई ऊच नीच हो जाए तो माफ कर दीजेगा, सारा आ पुछ को आ लेजिम बोले, बहुत शुकरिया, दारिम भी सबसे मिलकर विलिया का हाथ थामकर अपनी गारी के चानी बढ़ा, उसका सर्द कपकपा था, हाथ दारिम के गरम हाथ में और विक पकपा रहा था, घर आते ही यावर ने काम करने वाली मुलासमाओं को विलिया को दारिम के कमरे में पहुचाने का कहा, सदब पहली अपने कमरे में जा चुकी थी, दारिम लाउंच में मौटू सोफे पर बैठा, हाथ आपस में बांदे न जाने क्या सोच रहा था, परिशान क्यों हो, यावर उसके कंदे पर हाथ रखकर उसे करीब बैठे, नहीं परिशा उसके लिए खुद को मजबूत रखो, यावर की हर बात उसके दिल में उतर रही थी, डैडी थैंकि सो मच, उत शक्र से लबरेज लह जिम बोला, उठो जाओ अब उसके पास, उसका कंदा दबा कर, वो भी उठकर कमरे के जानी बढ़ा, विलिया चादर उतार कर बैठ पर घुर रही थी, आसों चहरे पर मुद्वातिर बह रहे थे, साहरा ने उसे एक बैग दिया था, जिसमें चंड कपड़े थे, अब कुछ जरूरत का सामान, वो अभी उठकर उन कपड़ों से पीछा चुडाना चाहती थी, जो उसे अपने जिसम पर कीड़े की तरह काटते मह चाहती थी, जो कल तक उसकी आसों नहीं पहुंच सकता था, अब उसका महरम बन कर उसके हर दर्द का मदावा किसी से भी पहले कर सकता था, वो दर्वाजे की लौक की आवास सुनकर वीलिया की हाथ कपकपाए, मगर उसने फिर भी सर उठकर नहीं देखा, सोफे पर मوجود बैक से कप्रे निकालने मस्रूफ रही, जब अपने कंदे पर दारीन का हाथ महसूस किया, अब की बार वो उसे इग्नोर नहीं कर सकी, उसका हाथ कुसे से चटक कर आसों से लबरेज आंकों से उसे देखा, तो इंकार नहीं कि आपने क्यों, उच चटक कर वो ली, क्योंकि मुझ जानते हैं, मगर दुनिया नहीं जानती, वहां से इजद बचा कर निकली थी, यह नहीं मालूम था कि दुनिया दागदार बना कर छोड़ेगी, कहा था ना, मार दे मुझे, नहीं मारा आपने, देखे, देखे, यहां, वो अपने हिज्यानी अंदास में उसे परे हटते, अ किसको मेरी सफाई में ये बताएंगे कि मरे साथ वहां कुछ नहीं हुआ था, काच ये सब पता होता तो एक टाकू में अपने सीने में भी मार कर वही मर जाती, रोते रोते वहीं जमीन पर बैट गई, दारिम उसके करीब बैटका उसे खुद में भेंच गया, उसकी मतोश, शालत देखकर वो खुद पर जबत नहीं कर पाया था, लड़की इज़त उटा दे तो भी वो बुरी, वो इज़त बचा ले तो भी वो बुरी, ये किसी के पास चन्गंटे गुजार आई है, मैं कैसे दुनिया को दिखाओं में पाक हूँ, उसके गंदे से लगी, फूट लेप कर दिया है, उसका बादू थामे, सर उठाकर, रोते हुए को लाई, मुझे दुनिया की पर्वा नहीं, मुझे सिफ आप से गज़ है, मत खुद को ऐसे कहो, उकरब से बुला, उसका लफ्ज लफ्ज उससे तकलीफ से दो चार कर रहा था, मत हात लगाया, आप भी ता पाग साफ है, और उसके लिए मुझे किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, खामोशी से कप्रे चेंज करो, मैं आप के लिए कुछ खाने को लाता हूँ, और अब एक बार भी अपने लिए ऐसे अजियत भरे अलफास इस्तिमाल किये तो मैं बहुत बुरी तरह पेशा उठो, चेंज करो, अच्छे से मुहाद धो, कुछ खाने के लिए लाता हूँ, खुद खड़ा हुआ, फिर हाथ पकड़का उसे भी फर्स से उठाया, कपड़े उसके हाथ में थमाकर वो कमरे से बाहा निकला, कुछ दिर बाद खाने की ट्रे थामे कमरे में आया तो वो कप उसा से देखा था, मना जब भी इस हुलिया में देखा, नजरे सरत से उसके रूप से हटा लेता, मगर आज वो उसे यूँ देखने का हर हक रखता था, सोफे के आगे चोटी सी शिशे की मेस पड़ी थी, दारिम ने ट्रेप उस पर रखी, वलिया ने चौक कर उसे देखा, पिटांगे सोफे से लटका लिए, दारिम उसके खरीब बैठा, उना महसुस अंदाज में पीछे खिसकी, मुझे भूख नहीं, भारी लेज़े में उससे नजरे चुराक कर कहा, कभी-कभी भूख के बगए भी खाना पड़ता है, क्योंकि ये जरुवत है, चाहत नहीं, द कंदे के साथ कंधा टकराते, उसका लेज़ा कंभीर हुआ, वलिया एक दम और खिसकी, दारिम ने हाथ बढ़ाका से नजदीक करते, इसकी दूरी होने की पोशिश तर्प कर दी, ऐसे दूर होगी, तो मैं हर मस्थिध बालाय ताक रख तूंगा, उसका सरगोशी नुमा ले एक बात पूछो, कुछ देर खामशने से खाने के बाद, वलिया की आवास सुनाए दी, सो पूछो, महबा से चूर लहज़िंग बुला, येकिनन आपके बहुत से रिसॉर्से होंगे, क्या आप उस कॉल्व को ट्रेस करवा सकते हैं, जो उस दिन वहाथ को की गई थी, वलि वलिया का मूँ उसकी बात पर खुल गया, मेरी इस बात में ये बात कहां से निकलती, वहरा से मूँ खुले उसे देख रही थी, वो जिस किसी ने भी किया, मुझे अब नहीं जानना, आप मेरी है, मिरे लिए ही काफी है, दुबरा किसी का नाम यू मेरे सामने मत लेना, मैं उसकी तस्वीर तक नहीं देखी, विलिया ने चबा चबा कर कहा, तो दुख है, खाने से हाथ खीच कर कमर पीछे, तोफे की पुछते से टिकाते एक हाथ भी, उस पर धरा, ऐसे कि वलिया उसके बादू के हलके में आ गई, जी नहीं, उचिड़ कर बोली, कुछ देर पहले उसे देखा नहीं, उस एक्स का बड़ा दुख हो रहा है, फिर से उसे चिड़ाया, मुझे किसी का दुख नहीं हो रहा है, अंदाजा नहीं था, क्या आप शकी भी होंगे, प्लियर टेबल पर प्रटखने वाले अंदाज में रखे, अभी आपने मुझे जाना ही कितना है, उसके कंदे पर हुले से उंगलिया फेटे विलिया को कनफ्यूस कर रहा था, उसके चेहरे पर बिखने वाले सुर्खियों से मज़ा दिला रहे थी, वो अब उसकी थी, यही एहसास ही बहुत था, वो एकदम उठकर बैट की जानी बड़ी, दारिम ने उसका भागने वाला देखकर मस्कुराहत दबाई, मुझे सोना है, बैट पर बैटते उसने दारिम को कुछ बोलती, आँखों से नजरे चुराई, जरूर, उसे मजीद तंग करने कर आदा मलतवी करके उठा, इंटर कौम पर मुलासमा को कमरे में आने का कहा, कुछ दिर बाद दर्वाजे पर न देली पर गोली रखकर पाने के किलास बढ़ाए, उसने खामशे से गोली खाली, दारिम ने खिड़की के परदे दरुस्त कियर नाइट बलब आउन करके लाइट आफ की, वलिया सांस रोके ऐसे ही बैठी रही, दिल की धरकन तेज हो चुकी थी, रिष्टे का हिसास अब हो उसे अपने साथ लिटा कर वाजू के घेरे में ले लिया, इस रिष्टे को आगे बढ़ाने की मर्जी में आप पर छोड़ता हूँ, उसके अलफास वलिया की दिल की तेज होती धरकन पर फुवार बन कर बरसे, एक सुकून सा रखवोपे में उतर गया, हुले से उसके जान अपने सीने पर सर रखे, उसके हाथ पर हाथ रखे, उसे अपने लफजों से सिराप कर रहा था, एक हाथ हुले से उसके बालों में फिर रहा था, उसके आसाब इस गोली सी तो नहीं, हाँ, दारिम के अलफास और महुबत भरे लंस इसे जरूर पुर सुकून हो गए थे, च उसकी जानिब से करवट ले दी, मैं फरिश्टा नहीं, उससे मुखातिब होते थोड़ा सा फासला बढ़ा कर लेटा, उसके आँख खुली दारिम की करवट वलिया की जानी भी थी, खामोशे से कितने ही लमे वो उसके फुबरू चहरे को देखती रही, हाथ बढ़ा कर उस के छे बजे थे, अक्तुबर के वाइल दिन थे, इसलिए बाहर हलकी हलकी खुनकी थी, फिरके से लौन का मनजर साफ नजरा रहा था, एक दम उसे अंदर घुटन महसूस होने लगी, वाश्रूम जाकर पहले मुहाद धुया और खामोशे से कमरे से बाहर आ गई, दोबारा के नक्षे से वाकिफ थी, शिडियों से नीचे उतरी, फ़र सो खामोशी थी, वो भी सी खामोशी से बाहर लौन में आ गई, जा बजा खुसरत फूलों, पौदे, दरख्त लेला रहे थे, खामोशी से कितनी दिल वो यहां वहां चक्का लगा दी रही, फिर ठक कर सामने दर को डिस्टाप करना मुनासिब नहीं समझा, अंदा जाने की बचायों लौन में ही उसके पास आ गए, वलिया ने कदमों की चाप महसूस माई जानी देखा, यावर को अपनी जानी बाता देखो तेजी से खड़ी भी, अरे बैठो बैठो, उसे बोखलाहट में खड़े होते देखकर चेहरे पर मुस्कुराट सुझाए, उसे बैठने का इशारा करने लगे, असलाम उलेकुम अंकल, वो बैठते ही बोली, वालेकुम असलाम, अंकल नहीं डैडी, उसकी तसी करने लगे, उसने जटके से सर उठाया, दारिम का डैडी, तो तुम्हारा भी डैडी, उस आज भी आख खुल गई, दोबारा नीन नहीं आई, तो सोचा, यहां आ जो, कितना सुकून है नहीं, अब की बार उसने तफसीन से जवाब दिया, बेटे सुकून हमें तब ही महसूस होता है, जब वो हमारे अंदर होता है, उनकी बात पर उसने उलच कर उनके जानिब तो क्या ये सुकून, उस शक्स की मरूने मिनना था, उसने खुद से सवाल किया, एक बात पूछू, टेड़ी, जिजगते उन्हें मुखातिब क्या, जी मेरा बेटा, जरूर, बचहरे पर नरम तासुरात भी उससे देख रहे थे, आपने दारिम को मुझसे शादी पर क्यो सपोर्ट किया, मैं जानती हूँ, आंटे इस हक में नहीं है, है ना, उन से सवाल करते तस्दीक चाही, ये जरूरी नहीं होता कि हमारे फैसलों में हर दफ़ा हमारे साथ जुड़े लोग, हमारे साथ थे, हर एक की अपनी सोच होती है, और हम उसके सोच को ना तो ठीक करने क एक्तिया रखते हैं, ना हमें करना चाहिए, मुझे उनकी सोच से सरुकार नहीं, हाँ, मैंने दारिम की आंकों में तुम्हारे लिए महबत भांप ली थी, और वो ऐसी महबत थी, जिसमें अमीरी करीबी, खुबसूर्ती या मामली शकर, ये सब बाते मानी नहीं रखती, त अब जब वो तुम्हें देखता है, ऐसा लगता है कि वो एद्गित की हर चीज़ फरामोश कर चुका है, बैटे जो कुछ आपके साथ हुआ, उसमें आपका कोई कुसूर नहीं था, नहीं, आप खुद को इस चीज़ से बाहर निकालो, और ये तब ही ममकिन है जब अपने एद्गित की महबतों पर यकीन करोगी, और दुनिया को फेस करोगी, उनकी बात पर वो सा चुका गई, इनसान खुद को बड़ी जल्द अजियत मुब्तिला कर लेता है, लोग शायद उसे इतनी जल्दी अजियत नहीं देते, जितनी जल्दी वो खुद को देता है, और प केले-केले वॉक पर चले के, यावर के कंदों पर पढ़ने वाले दबाओं के साथ दारिम की बश्याश सी आवास उन्हें बहत भली लगी, वलिया जो हाथों को मरोडने मसरूफ थी, उसकी आवास पर चन लभों के लिए, हाथों की हरकत रोकी, कुछ देर पहले ही उसकी आ बागने के लिए पर तोड रही थी, फौरण उठकर अंदर के जानी बढ़ी, मुतमें हो वो तो अंदर जाती वलिया को देख रहा था, और यावर उसे उनके सवाल पर एक जानदार मस्कुराइट उसके लबों पर खिली, बहुत, उमीद है वो जल्द ही इस फेस से बाहर जाएगी, उसने मस्कुराइटी नजर उन पर डाली, इन्शालला, वमी ने रात में आप से कुछ कहा, एक दम उसका चहरा संजीता हुआ, यावर की भी मस्कुराइट से मुटी, उससे वक्त लगेगा वलिया को कुबूल करने में, उमीद अच्छी रखनी चाहिए, उसे प पर मौजूद थे, सदफ का इंतिजार कर रहे थे, सदफ ने बादल नौखासता जवाब देते, दारिम के बरावर में बैठी, वलिया पर एक अच्छती निगाँ डाली, यावर और दारिम ने खामुशे सदफ का उखड़ा उखड़ा रवया देखा, अब अगर यह हमारे खांदान का हिसा बन ही गई है, तो कोई धंके कपड़े भी उसे दिलवा दो, उसके कपड़ों को देखकर उन्होंने दारिम को देखकर तन्जियन कहा, वैसे तो मुझे हर हाल न प्यारी लगती है, लेकिन खेर, आपका हुकम सरा आंखों पर थोड़ी देर तक शौपिंग करवा लाता हूँ, माँ की बात पर लंभा बर को उसने उनकी जानिक देखा, फिस साथ बैठी वलिया को बाजो के गेरे में लेकर उसके सर पर प्यार करती माँ को गोया चिड़ाया, वो इस महबत भर नजारे को देखका सुलक गई, अपनी तरफ से उन्होंने, उसकी काम मा करते चहरे से वाकिफ था, रिसेप्शन का क्या करना है अब, आखिर हम ये बात कब तक छुपाएंगे लोगों से, मुझासल वरिया को कचोड़ के लगा रही थी, छुपा तो हम अब भी नहीं रहें, ना हमें जरुरा थे छुपाने की, मैं तो वैसे भी रात को अपने सब मिलने वालों और रिष्टेदारों को मैसेज कर चुका हूँ, यावन ने बड़े मज़े से एक और बंब उन पर गिराया, जहां तक बात थे रिसेप्शन की, बच्चे जरा रिलैक्स हो जाए तो वो भी करनेंगे, वैसे भी रात ही सारिम को बताया था, वो दो हफ़तों त तालुक रखोगी, और बच्चों की मौमलात में तिजस्पी लेने की बचाए, उनके रास्ते खोटे करोगी, तो यही होगा, उन्हें अपकें से हाथ और मूँ साफ करके टेबल से उठ चुके थे, दारिम को साथ आने को कहा, उसका हाथ थप थपा कर उठा था, उनके जात जिस्टे के बाद वो कमरे से बाहर नहीं निकली, सदफ की बाते बार बार उसके दिमाग में घुम रही थी, वक्त याद आया चब इस सब के होने से पहले वो मीठे लहिजें बोलती थी, कितनी अच्छी लगती थी वो उसे, वो हमेशा सोचती थी कि उसके पास भी बहुत स शौपिंग कर वाला है। उसके करीब बैट पर बैटते उसका हाथ थामना चाहा। जिसे वलिया ने पॉरन पिछे किया। सदफ गलत तो नहीं कह रही थी। वो इस काबिल नहीं थी के उनके इतने अच्छे दिल वाले बेटे की किसमत में लिखी जाती। मुझे नहीं जाना। वो सहुला से इंकार कर गई। उसके लहजे के उदासी दारिम से ढखी चुपी नहीं थी। क्या हुआ। रात तक उसे दारिम के कुर्बा से मसला नहीं था तो फिर आप यकिननी सदफ के रविये के बाद हुआ। बस मुझे नहीं जाना। मुझे दुनिया को नहीं देखना। उनके तमसकर उड़ाती नजरे मुझे बरदाश नहीं होती। वो बस रो देने को थी। विलिया आप तो बहुत बहादूर थी ना मुझे उस विलिया से महबत हुई थी जो मर्दों में शान से खड़ी काम करती थी जो मर्दों की हरीस नजरों को अपनी जूती की नौक पर रखती थी जो अपने हक के लिए ड़ जाती थी फिर ये क्यों उसे लमा लमा उसका होसला बढ़ाना था कुछ देर पहले कि कहीं यावर की बात उसे याद आई पेटे अभी रोज उसका होसला शिकन होगा और तुम्हे रोज उसका होसला बढ़ाना पड़ेगा वो जैसे जैसे लोगों में जाएगी वो उसे ताने देंगे मगर तुम्हे उसे इतनी मजबूती दे जाते हैं में बहाद्रो नहीं रही व्योक्त quando मेरा करदार साफ था कोई मेरे करदार कर उग्ली ठाने वाला नहीं था अब जिसका दिलिकर एगा हो मेरे कुछ बै नहीं की सकूंगी उसके लिज़े में क्या कुछ ना था तकलीफ हसरत और श्दीर तरीं दुख अच्छा करूंगी उसके लज़िम बेजारी थी वह जो हर बीवी करती है अपने मिमिया का दिल खुश करती है तारी फसूल करती है वो मज़े से जुखते देखकर बोला आपको बहुत तज्रूबा है वो ना चाते भी उससे इस तरह की बहस में हिस्सा ले ले लेती थी पता नहीं क्यो तजरूबा नहीं मुशाहिदा है उसने अपनी बात पर जोर दिया वलिया बेख से कपड़े निकाल कर अभी तक दारीम के अल्मारी में नहीं रखे थे उसे बैक से कपड़े निकालते देखकर दारिम ने अफसोर से सरी लाया आपने क्या अभी वापस अपनी अमने के घचाना है वल्या कपड़े निकालकर मुर्ति उसकी बात का मतलब समझने से कासिर थी क्या मतलब? सवाल नजरोस से उसे देखा अब आपको यही रहना है डिया तो अपने कपड़े इस बैक से निकाल कर मेरी अलमानी में रखकर उसको अपने होने का शर्फ बक्षे दारिम की बात पर उसने खामोश निकास पर डाली और अगर मैं आपकी चीजों और जगे पर हिसेदार ना बनना चाहूं अपनी बात का सर उसके चहरे पर देखा जहां उसकी बात सुनका उसका चहरा मतखर हुआ आहस्ता से चलकर वो उसके मकाबल आया इस्सेदार तो आप निगा कि पेपर स्पस साइन करते ही बन गई थी इस हिस्से पर अपना हक ना जताना चाहें तो वह अलग बात है अगर उसके अलावा अगर कोई फजूल बात आपकी दिमाग में पक रही है तो उसे ठीक करना मुझे आता है रात में भी आपको बावर करवाया था अब भी कह रहा हूँ आपको अपनाया है तो ये साथ मरते दम तक निभाओंगा मुझे दूर होने या इस रिश्टे को खतम करने का सोचना भी नहीं इसकी आँखों में ज्ञांकते हुँ मजबूत लहजिंग बोला वलिया ने हैरस उसे देखा वो कैसे इसकी सोच तक रसाई हासल कर गया था मैं आपको डिसॉफ नहीं करती साजुका कर वो फिर दारिम का इम्तिहान ले गई उसे कंदों से थामते अपने नद्धिक किया या आप नहीं मैंने डिसाइड करना था अरे डिसाइड करके ही आपको अपनी जिन्दगी में शामिल किया है महबत ने अपकी बार उसके टहरे को चुआ उसने पीछे होना चाहा मगर दारिम ने फिर से ये कोशिश नाकाम बना दी यूं दूर मत हुआ करे क्यूं मेरा जबता आजमाती है दारिम की बात पर अपके उसने खफा नजर उस पर डाली फजूल बातें नहीं करे मेरे साथ मूफ उला कर बोलती हो इस लमे दारिम को और भी प्यारी लगी जाए चेंज करे खुद पर बंद बांते उसने वलिया के बाज़ उपर से हाथ अटाया हो तेजी से वाश्रूम के जाने बड़ी पिछ कलर का हलके काम वाला खुबसरा सा सोट पहने वो दारिम के साथ उसके गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठी थी कि नखियों से देखा जो आसमानी शलवां खमीस पहने गाड़ी चला रहा था यकिनान उसका लिबास बहुत कीमती होगा आच से पहले उसे अपनी कमाईगे का हसास इस बुरी तरह नहीं हुआ था चितना अब हो रहा था यकिनान इस अदफ की बातों की असर था दारी ने एक नज़र खुद को देखती वलिया पर डाली उसके देखते ही वलिया ने सरह से चहरा मूर लिया मगर वो भी नज़रों की चोड़ी देख चुका था हाथ बढ़ा का स्ट्रेय ओन क्या फिर वलिया का हाथ मजबूती से अपने बाएं हाथ में थामा और दूसरे से गाड़ी चलाता रहा उसने हाथ चुडाने के कोशिश की मगर दूसरी जाने गिरफत मजबूत थी आप जितना मुच से दूर होने के कोशिश करेगी मैं अतना ही करीब आँगा एक गहरी नजवस पर डाली आप तंग कर रहे मुझे रूहां सी लहजम बोली दारिम ने एक जानदार कहका हवा के सपुर्ट किया अब इतने से मैं आपकी हिमत जवाब दे कि उसकी बात का मफूम समझते वलिया ने खामोश रहना ही मुनासिब समझा स्टेडियो पे गुणने वाली सिंगर के आवाज और अर्फास ने उसे भी मुझमित किया अच्छा ना अब पेचे नहीं भूंगी हाथ छोड़ दे अभी उबेचागी से बोली देट्स माइ गरल तारिम उसका सर्द पढ़ता हाथ छोड़ा घर के बाहर गाड़ी रोक कर वो दोनों उत्रे वलिया ने दर्वाजा बचाया कल तक वो इस घर और इस महले में जिल्ला तर रस्वाई सह रही थी आज उसे घर के बाहर खड़ा देखकर कितने ही जानने वाले गली में फिरते हसरत भाई निगाहों से से देख रहे थे तो यह है पैसे की ताकत कल की वो कम माया आज सब के लिए रश्क की हैसियत रखती थी उसने तुल्के से एद्गित लोगों को देखा दारिम उसके साथ साए की तरह खड़ा था और इस साएबान नहीं उसे आज फर्श से अर्श पर बिठा दिया था दर्वाजा खुलते ही दारिम ने उसे अंदर दाखिल उने का शरा किया अमा देखे आपा और दारिम भाई आये है मुस्तफा उसे देखकर खुशी से चिलाया वलिया ने महबबस से भाई को प्यार किया फिर दारिम ने उसे साथ लगाया साएमा और यमना तेजी से कमरे से निकल कर सिहन में आई माशालला मिरे बच्छे आए है वलिया बढ़कर मां के बाजों में समा गई ऐसे लगा बेकरार दिन को सुकून मिल गया है और उसका शान तचरा देखा सुकून तो सारा को भी मिल गया वरना वो कल की बहुत परिशान थी तारिम महबबस से पहले सारा से मिला फिर यमना के सर पर हाथ फेरा कैसी हो लिटिल गर्ल महबबस से पूछा बिल्कुल ठीक दारिम भाई वे खुशे से फूले नहीं समा रही थी और भाई पढ़ाय कैसे चल रही है मज़े से मस्तफा के कंदो पर बाजू धरे उसे लिए वो उसी के कमरे की जानी बढ़ा उसके कमरे में जाने तक बिल्या ने उस पर से नजरे नहीं हटाई कैसा साहर था वो एकदम सब को अपने सहर में जखर लेता था लगी नहीं रहा था कि कुछ दिन पहले वो उन सब के लिए अंजान था तो खुश है वल्या साहरा ने दारिम के जाते इस से पूछा वो तीनों भी यमना के कमरे में आकई हाँ अमा बहुत उसने नजर चुरा कर कहा कहीं माँ आँखों में छुपा दर्द ना जान जाए तुम दोनों बाते करो मैं कुछ चाय पाने का बंदबस करती हूँ साहरा उटते वे बोली अमा बस चाय बना दे नाश्टा देर से क्या था बस थोड़ी ही देर बैटना है वो जानती थी कि साहरा अपनी हैसे से बढ़कर करने की कोशिश करेगी वोने इस तकलीफ में नहीं डालना चाती थी अच्छा अच्छा वो उसकी बात पर सरह लाकर किचन के जानी बड़ी उफ आपा आज तुम्हें और दारिम भाई को एक खटे देकर मुझे बहुत खुशी हो रही है यमना उसके गले लगकर खुशी से जगमगाते लहजें बोली तुम्हारी इस खुशी के लिए मैं बहुत तकलीफों से घुशी हो उसकी खुशी के बरक्स वलीया का लहजा थका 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 था यमना ने पीछे उकस का चेहरा देखा तुम्हारी सांस अच्छी नहीं ना उसकी बात पर इस्तिजाई हसी वो अच्छी मा है और अच्छी माय कभी कभी अच्छी सांसे नहीं होती क्योंकि उन्हें बेटे के लिए अपनी बहुए उनके मियार की नहीं लगती और वो हक पर है वलीया ने हकीकत पसंदी से कहा ऐसे कैसे तुम तो इतनी अच्छी हो और पहले तो उन्हें अच्छी लगती थी यमना ने उसकी बात पर मुफ ला कर कहा पहले मैं सिर्ग गरीब थी मगर आगवाशुदा हो गरीब को तो वो शायद कुबूल कर ले थी मगर अगवा शुदा को कुबूल करना हर किसी के बस की बात नहीं वलिया के जवाब पर यमना का दिल सुकड़ा अच्छा ये बताओ अम्मा ज्यादा उदास तो नहीं थी उसने बात करूप मोरा हाँ थी तो बस तुम्हारी सास के रवए से ही ज़्यादा परिशान थी असाफ गोई से बोली अम्मा से कहना परिशान नहो डेडी और दारिंग बहुत अच्छे है उसने तसली दी अच्छा सुनो घर के खर्चे की फिकर मत करना मैं कुछ दिनों में ऑनलाइन काम शुरू करने लगी हूँ तुम किसी को मत बताना आपा वो तो दारिंग भाई ने कल अम्मा को खर्चे के पैसे दीये थे और कह रहे थे कि अब से इस घर की जिम्मेदारी मेरी यमना की बात पर हक्का बक्का उसे देखती रह गए नहीं तुम अम्मा को कहना हो पैसे वो हरकीस इस्तेमाल नहीं करेगी मैं दूंगी वैसे भी अभी इस सबसे पहले मैंने जो इविंट और्गनाइज किये थे उनके काफी सारे पैसे पड़े है तुम मेरी बैग अम्मा को दे देना उसमें इतने है के चार पाँच माह तो आराम से निकल जाएंगे फिर मैं कुछ और इंतिसाम करूंगी वो फिकर्मन जहजिम बोली वो दारिम का मजीद अहसान नहीं लेना चाहती थी इससे पहले की यमना की बात पूरी होती सारा की आवास पर चुप हुकर गई आई अम्मा वलिया ने उंची आवास में कहा बोलो वलिया उसे सवाल नजरों से देखा तुम पहले चल कर चाह पियो यमना ने बात बदल दी वहां से निकल कर दारिम करो किस जानी था वलिया को नहीं मालूम था वो तो उसके घर के रास्तों से अभी नावाकिफ थी दारिम खामशे से काड़ी चला रहा था किसका फोन गुन गुनाया वायरलेस हेट फोन उसके कान में लगे हुए थे फोन को आउन किया तो हाजरा की कुछ गुसूली और कुछ चहकती आवास सुनाय थी यूँ चीटर इतनी खामशे से शादी भी कली और किसी को हवा भी नहीं लगने थी दूसरी जानी वो चिला रही थे दारिम मुस्कुरा रहा था आखिर मिली गई तुम्हें तुम्हारी मुहबबत नहीं जानती थी कि दारिम किस से बात कर रहा है मगर उसकी बात पर वो तकलीफ से लब भीच कर रह गई चलो खर कोई बात नहीं रिसेप्शन कब है वो दारिम की आदत से वाकिफ थी जो बात तो बताना ना चाहे उसे कुरेदा जाये तो शदीर कुस्सा हो जाता था इसलिए हाजना ने कुरेदना मुनासिब नहीं समझा दो हफते बात सारी मारा है फैमिली समय तो बस उसके आने पर रखेंगे मौर कार्टिस ने बताया वलिया तुम्हारे साथ है उसके सवाल पर दारिम ने एक नज़र अपने साथ बैठी वलिया को देखा जो नजारे देखने मगंत यहां मेरी बात करवाओ वो मिसर हुई है अब तुम लोग बीच में टपक पड़ो मुझे अपनी बीवी के साथ बचा गया जानता था अभी किसी की सरासी बात भी उसके हॉस्टे डगमगा देगी बड़ी मुश्किल से उसे सदफ की बातों के असासी निकाल पाया था उसकी बात पर वलिया के चरे पर लाली बिखरी दारिम यूमीन अच्छा जनाब बीवी के आते ही बदल गए वो उसे सलवाते देने रगी हा हा इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में वो कहा हाता आने वाला था रात में बात करवाता हूं उसे तसली देते दारिम ने फोन बन गया एक मौल के सामने गाड़ी रोकते देखकर वलिया पर एकदम वहशत सवार हुई मैंने आपको कहा था मुझे अपनी जाने को दर्वाजा खोलते उसे भी उतरने का इशारा किया आप खुदी चले जाएं मुझे नहीं उतरना वो हटधर्मी से बोली दारिम ने गहरी सांस खेची या कोई ऐसा नहीं जो आपको जानता हो लिहासा कोई आपका तमसकर भे नजरों से नहीं देखेगा वलिया लोगों के पास इतना फाल्टो टाइम नहीं होता कि वो लोगों को देखते और उनके बारे में तफसरा करते रहे उसे तहम्मल से समझाया मुझे वहशत हो रही है डर लग रहा है उसके अंदर ये कैसा खौफ था मैं आपके साथ हो ना उत्रे शाबाश दारेम ने फिरसे से समझाया वो नफी में सरी लाएं लगी वलिया अपकी बार दारेम ने आँखी दिखाई अच्छा अब डराये तो मत उसे दारेम का रात वाला रूप याद आया जब जोड से चिलाते उसने वलिया को जोड़ा था उसके गुस्से से बहुत डर गई थी अब भी डर कर जल्दी से काड़ी सुतरी बहुत बुरे लग रहे थे अभी आप आँखे दिखाते मूफ लाये मज़े से उसके साथ चलते उसका बाजो थामे उसी की बुराया कर रही थी आप भी बहुत बुरी लगती है यू बेवज़े डरती हुई मुजदिल सी वलिया मुझे बिल्कुल मुहमबत नहीं है वो भी मज़े से उसकी बुराया उसी से कर रहा था अभी तो एक दिन में ही बुरी लगने लग गई वलिया ने चिड़कर जवाब दिया हाँ ना प्यार तो दिखा ही नहीं रात से कभी रोना धोना तो कभी लड़ना मुसक्राहर दबाते हूँ फिर से उसे चिड़ाने लगा खुद तो बड़ा प्यार निचावर कर दिया है गुस्से से बोलते हूँ क्या कहे गई थी समझ तब आया जब दारिम खुलकर हैसा मैंने तो ममी और डैडी के सामने भी प्यार निचावर किया था आप ही ला टमाटर बन रही थी दारिम का गंभी लहचा उसकी बोलती बन कर गया उसे परवा नहीं थी इस लम्हें कौन उसे देख रहा है वो कहां आ गई है और ये नोग जोगी तो दारिम ने उसकी जिन्दगी का हिस्सा बनानी थी उसे जवाब देने की बज़ा है तेज़ी से एक दुकान में दाखल हुए फिर दारिम ने उसे क्या कुछ दिला कर दिया और शुमार नहीं कर पाई बस कर दे मैं अब गिर जाओंगी कहीं वो तंग पड़ गई थी मगर दारिम फिरते हुए तंग नहीं पड़ा था लोग गलत कहते हैं कि मर्दों को दुकान दुकान फिरने से चिड़ होती है वलिया ने उसके मुस्ताकिल मिज़ाजी को देखका चोट की हाँ तो ये ओफर महदूद मुद्द के लिए है आइंदा आपको फिक्स टाइम मिले का उसी में शॉपिंग करनी होंगी वो हरी जंडी दिखा कर बोला फिर तो मैं अपने अलफाज वापस लेती हूँ वलिया ने जल्दी से बात बदली दारिम मस्कुरा कर रह गया कुछ खाना है दारिम के पूछने पस ने नफी में सरलाया नहीं कहीं बैट कर नहीं या तो घर चले या फिर गाड़ी में बैट कर कुछ खिला दे वो आकरी में ठग गई थी दारिम उसे लिए गाड़ी के चानी बढ़ा जिस लमें वलिया की आँख खुली सुबा दारिम उसे के लिए तयार हो रहा था गुड मॉनिंग ड्रेसिंग से बैट का मनजर वाज़े नजर आता था वो शिशे से वलिया को उठते देख चुका था मॉनिंग आप कहां जा रहे हैं उठकर बैठी पास पड़ा डूपटा उठा का शानों पर डाला और बाल समिटे आफिस जा रहा हूँ एक जरूरी मीटिंग है जल्दी खतम करके आ जाओंगा परफ्यूम स्प्रे करते वो मस्रूप से लहजें बोला मलिया ने आँखे बंद करके इस मस्हूर कुन खुश्बू का अपने अंदर उतारा ना जाने वो कौन सा पाफ्यूम इस्तिमार करता था बहुत दिल्फरे खुश्बू होती थी उसकी आप रेस्ट करना डैडी शायद घर पर हो उनसे बाते कर लेना नहीं तो स्टडी रूम में जाकर किताबे पढ़ लेना उसकी जानी बाते उसे वक्त गुजारने के तरीके बता रहा था वो सर इलाकर बैट सुतरी जब वो उसके मकाबल आया वलिया ने सर उठाकर सवाली नजरों से उसके जानी देखा कैसी बीवी है शोहर के नाश्ते की कोई फिकर नहीं मैंने कहा जा रहा हूं तो भी पूछा ही नहीं के नाश्ता किया या नहीं उसकी नीम के खुमार में डूबी आंखों को अपनी गहरी आंखों में जखड़े मुहबत भरा शिक्वा किया मुझे ख्याल नहीं रहा आप बस दस मिनट वेट करे मैं अभी नाश्ता बना देती हूं माते पर हाथ मारते तेजे से उसके साइट से गुजर कर वाश्रूम के जानी बढ़ने ही वाली थी कि बाजू दारिम के हाथ के शिकंचे में आ गया मजाग कर रहा हूँ अब टाइम नहीं आफिस जाकर करूंगा उसे वापस अपने मकाबिर खड़ा किया आप मुझे पहले उठा देते ना पता नहीं इतनी नीन क्यों आने लग गई है वो शर्मी लगी से बोली जब आपके दुख बाटने वाले मौजूद हो तो फिर सुकून भरी नीन्दे ही आती है महबबा से उसके सबीर चरे पर उमलिया फेरी वलिया खफीर सा पीछे होना चाहती थी फिर याद आया उसने धंकी दी थी जितना दूर हुई उतना करीब आऊंगा इसलिए धरकता दिल लिये वही खड़ी रही अब जाए ना देर हो रही है उसे टस्से मसना होते देखकर याद दिलाया इसकी बात का जवाब देने के बजार दारिम ने बढ़का उसे खुब से लगाया उसकी खुश्बू अपने अंदर उतारने लगा आप ऐसे क्यों कर रहें गबराई कभी ये मत सोचना कि मैं आपके साथ नहीं या कोई कुछ भी कह कर मुझे आपसे मतनफर कर देगा अब इस घर पर यहां की हर चीज़ पर आपका भी उतना ही है कर जितना हम सब का है आप इस घर का हिस्सा है ममी के बातों को पलीस दिल पर मत लेना एक तरफ आपका इतिमाद बहाल करता हूँ तो आप उनकी बातों को दिल से लगाकर सब तहस नहित कर देती हो मुझे पर इतना जुलम करके आपको तरस नहीं आता उसके माते से माता ठिकाए बोजहल आवाज में उसे बेबस करने के सब हर्बों से वाकिफ था शाम में जब वो शौपिंग से वापस आए दारिम ने उसे मा के पास बेचा के वो उन्हें चीज़े दिखा दे शायद मा का मूट बहाल हो मगर सदफ के रूट रवये पर वो फिर से दारिम के साथ अजनवी हो गई और यह अजनवियत रात तक बरकरार ही वो तो सो गई मगर वो रात देर तक लग जाता रहा मैं जान बुचकर नहीं करती मुझे डर लगता है अगर आप भी मुझे से बेजार हो गए तो मैं आपकी महबत को चाहते भी कुबल नहीं कर पा रही अगर कल को आपने मुझ मौल लिया तो मैं कहीं की नहीं रहूंगी उसकी आँखों में भरने वाला पानी दारिम ने बहने से पहले हातों से चुन दिया जब सब जानते हुए आपको अपनाया है तो ऐसे कैसे किसी की बातों मैं आका छोड़ दूँगा दारिम की महबत भरे लहजेरे से तक्यूए पहुचाई यह सब आपको इसलिए कह रहा हूँ कि अभी मैं जा रहा हूँ मेरे पिछे कोई भी बात हो आपने कोई हिमाकत नहीं करने प्लीज रैडी मुसलसल मम्मी को समझा रहे मगर कुछ लोग समझते हुए वक्त लेते हैं और शायद औरते कुछ ज़्यादा ही आखरी बात पर उसे चोट की आपने मुझे टॉंट किया उसकी शरायत पर तो तौक्का के मताविक को भड़ा कुछी कोशिच तो नहीं की थी लेकिन अगर आपने महसुस कर लिया है तो कुछ कह नहीं सकता बंदे उचका तो इसके पास से हटते अलमारी की चानी बड़ा लैपटॉप बैग तमेट निकाला अच्छा आप मूड आफ नहीं करो अच्छे से सी आफ करो मुझे वो अभी भी वहीं खड़ी उसे खूर रही थी दारिम उसके अंदास पर मुस्कुराया इतना गुस्ता कहां से आ गया है आपने शाह से फिर उस पर चोट की आप गुस्ता दिलाते हैं सारा अलदाम उस पर लगाए उस्मान के लिए शुक्रिया वो गुस्ता और नखरे इसी को दिखाते हैं न जिस पर सबसे ज़्यादा मान होता है उसकी गुस्ते से लाल होती नाग पर महबत भरी निशानी देते उसे नज़े जुकाने पर मचबूर कर दिया जल्दी आ चाना कमरे से निकलते जिसके आवास पर दारिम का हंडल पर धराहाद लमा भर को थमा उसकी दो जाओंगा मुड़का उसे देखा जिसके चेहरे पर खौफ सथा ऐसे जैसे भीर में बच्चा अकेला रह जाए लगर उसे मजबूत बनाने के लिए कुछ जंगे उसे खुद मेरी पिले उसे अकेला छोड़ना था दारिम ने घर से निकलते वक काम वाली को कह दिया था के वलिया का नाश्ता उसके कमरे में ही दे आए नाश्ते से फारी को कर जिस वक काम वाली बरतन उठाने आई वलिया ने से पुकारा आंटी है घर पे जिजग का पुछा नहीं वो तो दारिम साहब के जाने के कुछ देर बाद ही चली कई थी बस बड़े साब घर पे है वो सरहिला गई कुछ सोचकर कमरे से बाहर निकली डाउन से टीवी के आवाज आ रही थी वलिया ने सीडियों से जाका तो यावर बैठे थे वो सकुन की सांस देदी नीचे उतरी यावर उसे सीडियों से उताता देखकर मुस्कुराए कैसा है मेरा बच्चा उसे अपने करीब सोफे पर बैठने का इशारा क्या वो भी आराम से बढ़ गई मुझे दारीव ने बताया था यहां स्टडी रूम है फिड़ टीवी के दाने बेट नसुर नजरों से देखने के बाद उसने यावर से पुछा हाँ हाँ बिलकुल है और तुम्हें अपनी कलेक्शन दिखाओं उसके यूं किताबों में दिचस्पी लेने पर बेहत खुश है टीवी बन करते हो उसे लिए दाएं जाने बने कमरों की तरफ बढ़े एक कमरे का दर्वादा खुला कमरे की तीन दिवारों में अल्मारिय बनी हुई थी और उनमें किताबे सजी थी एक जानिब टेबल रखी थी जिसके गिर्द चार टेबल थी जो दिवार खाली थी वहाँ उन चारों की फैमिली पिच्चर लगी थी उसी के नीचे आरामदा सोफा रखा था उसने अभी तक सारिम को नहीं देखा था उसने भी दिल्चस्पी जाहर की हाँ हाँ क्यों नहीं तुम बैटों में तुम्हें अलबंस दिखाता हूँ उसे बैटने का शारा करते हो तेजी से एक जानी बड़े बड़ा सा अलबं निकाल का सोफे पर वलिया के पास बैट गए अफिक इतने घंटे वो उनके साथ वहाँ बैटी बाते करती रही उसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ तस्विरों के वालावा मुक्तलिक किताबों पर सेर हासिन तफसिरा चंद किताब यावा से जास्त लेकर कमरे में ले आई उसका मूर बेहत खुशकवार हो चुका था उस लम्हे एक किताब लिये वो बैठी के साइट टेबल पर पड़ा मुबैल गुन गुनाया हाथ बढ़ा का उठाया तो दारिम कॉलिंग लिखा था कब से आपको और डैडी को कॉल करना था दोनों नहीं उठा रहे थे उसके फॉन उठाते उपरे शाये से बले सारी वो मैं डैडी के साथ स्टडी रूम में थी शर्मिन्दा हुई वाव गिरेट खुशकवार लेटे में कहा आपकी मिटिंग हो गई और याद आने पर पुशने लेगी हैं मिटिंग हो गई इनफेक्ट दुबई के कमपणी के साथ कुछ देन चल रही थी तो वाज फैनल हो गई है उसने तफसीर से बताए मबारक हो उसने भी खुशदिली से मबारक बात दी चले किचन में देखे क्या बना है मैं बस घर पहुँचने वाला हूँ फिर इखटे लंच करते हैं वो फोन बन करने से पहले उसे काम पर लगा चुका था फोन और किताब साइट पर रखती हुँ तेजी से उठी खाने के बाद वो बैट पर बैठा लैपटाप सामने रखे काम में मसरूफ था बैट के दुसरी जानी वो किताब हाथों में लिये पढ़ने से ज़्यादा कुछ सोचने मसरूफ थी सुने एकदम कुछ सोच कर से पुका रहा हुँ दारिम ने मसरूफ अंदाज में जवाब दिया आपके पास और लैपटाप है वलिया की बात पर उसने चौंक का देखा हुँँ स्टडी में पढ़ा हुआ है एक और क्यों फिर से काम के जाने मतवज़ होते उसने उसी अंदाज में पुछा बस वैसे ही सोच रही थी कि कुछ सर्च कर लिया करो वो बात बना गई मसलन क्या सर्च करना है मिया को काबो में करने के 101 तरीके वो गैर संजीद्गी से बोला यह तरीके देखने की ज़रत नहीं मुझे उसा जटक कर बोली उफ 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 क्या कहने इस अर्तिमाद की इधर देखना जरू मेरी तरफ उशास इसके बाज़ों पर हरत रखकर उसे अपनी तरफ मतवज़े किया कोई नहीं देख रही मैं आपको उसकी शायात वो जान गई थी नफी में सरिलाते सर और जुकर रह शाम में कुछ अच्छा सा बना दे क्या फाइदा शेफ बीवी का जिसके हाथ का कुछ अभी नहीं खाया वो लहजे में बेचार की समो कर बोला क्या खाएंगे किताब बन करके अब उसने दारिम के जानेब रुक गया जो आप खिला दे बलकि एकटे चल कर बनाते हैं घड़ी पर वक्त देखा शाम के खाएंगे का बना रही थी मेरे दिल चा रहा था आपके साथ इस्तिकाख से खड़े होकर वो सब बनाओ उसके कंदे पर हाथ रखे वो अपनी खुआशे बता रहा था तो ये खुआश पूरी होने बे मासुमिया से बोलता वो इसलमे वलिया को छोटा सा बच्टा लगा उस्ता जाले शामने मुझाशे से इजाज़त देती इससे पहले बाहर निकली किचन में पहुंच कर उसने वहां काम करती मुलासमा को जाने का हुकम किया दो एपरन किचन के कैबिनेट से निकाले वो लिये उसके करीब आया बजाया उसे पकड़ाने की कंदे से थाम का सकरुख मुडा और मज़े से उसे एपरन पहनाने लगा बल्ये ने दाएं बाएं हाथ खोल कर हैरत का इजहार किया कि मैं खुद भी पहन सकती थी जैसे ही वो बान कर उसके लामने आया और खश्मा की निगाहों से देख कर बोली जी बिल्कुल मगर मेरा मानना है कि जब आपको असिस्ट कर रहा हूँ तो पूरी तरह करो अच्छा बता है कि क्या बनाना है उसके जहरे के जावी बिगरते देखकर मौद बदल गया वो खामशी से फिरिज के जाने बढ़ी कुछ दिर उसमें देखती और साथ साथ सोचती रही मसला एफीसा गौरस तो नहीं पोछ लिया अपने सवाल के जवाब में इतनी लंबी खामशी देखकर और उसने हांक लगाई सोचने देना मुड का उसे घुरा फिर फिरिज से क्रीम का पैकिट निकाला लेमन टाट तो नहीं मगर इससे मिलती जुलती एक चीज़ बनाने लगी हूं बिसकिट कहां होंगे डारम दिल्चस की उससे देखने लगा फिर बढ़कर एक कैबिनेट से बिसकिट निकाल का उसके सामने रखे विलिया ने जल्दी से चंड बिसकिट के पैकिट खोल कर एक जानिब रखे बिलेंडर में डाले अब उनको आप बिलेंड करें मज़े से उ बिसकिट के मिक्स्टर को चखा वालिया ने बिलेंड हुए बिसकिट की अच्छी तरह टैय बिठाई दारिम के मिक्स्टर को चखा वाओ बेश साखता उसके मों से निकला टेस्टी है ना वलिया उसके तौसीफी अंदास पर खुश हुई बहुत थोड़ा सा मीठा और थोड़ा सा कड़वा पिलकुल आपकी तरह महबस उसे देखते थोड़ इसी क्रीम लेकर उसके नाक की नोक पर लगाए दारिम वो होले से चिलाई मेरी तवर्जे खराब ना करें अच्छा ना वना तो भी खाना पड़ेगा उसे धंकाने लगी वो खिल खिलाया जब तहे अच्छी तरह बिच गई तो वलिया ने मोल्ड उसकी जानी बढ़ाया अब इसे आदे घंटे के लिए फ्रीजर में रखे ताके सैट हो जाए दारिम ने उसके हाथ से मोल दिया और फ्रीजर की जानी बढ़ा ये तो फ्रीजर में रखने से सैट हो जाएका आपको कहां रखों कि आप भी मेरे साथ सैट हो जाए दारिम की गेर मतवा का सवाल पर सके चेहरे के रंग बदले आप हर बात में मेरी अपनी बात क्यों निकाल लेते हैं वो खब की बरे नजरे उस पर डाल कर बोली क्योंकि वो शायर ने क्या पूप कहा है इतनी मनमानिया अच्छी नहीं होती तुम सिर्फ अपने नहीं मेरे भी हो इसका जुमाइनी लहजा वलिया की नजरे जुकाने के लिए बहुत था इससे पहले कि कुछ क ममी कैसी है महबस सिमा की जानी बढ़कर उन्हें साथ लगाते महबस सिमा थी पर प्यार कियाा वालैकूब स्लाम ठीकूँ हूँ एक कार्दार नजर वलिया पर एडाली सब काम व küç कहां गई है सवालदारीं से था मगर नजरे वलिया की जानी songs फर्माश dulcie पεί Companiesुर उनर लेकर किचन में आ गया तो इनको भेज़ दिया आपको क्या तो ही वलिया दे देती है महबस उसकी जानी देखकर माँ से मखातिव हुआ मेरे पास कामवालियों की कमी नहीं है पिरिज की जानी बढ़ते उसे खोल कर पानी की बोतर निकाली और कुटेली नजर वलिया पर डालकर तंस किया किचन मौजूड टेबल के साथ रखी कुर्सी को घसीट कर उस पर बैठते एक गलास सीधा करके पानी उसमें डाला और घूट घूट पीने लगी जे बिल्कुल वो आपकी बहु की तरह आपका ध्यान नहीं रख सकती दारिम के चहरे पर अपकी बार गहरी संजीद की आई एक नजर वलिया को देखा जिसने आंसों से लवरेज आंखे चुकाई वो हमेशा से मेरा ध्यान ही रख रही है दो दिन से पसंद होगी मुझे हर्गिस नहीं है उन्होंने हर लिहांस बालाय ताग रखकर अपनी नापसंदिद्गी का खुलकर इजहार किया मा का हसास से आरी लेजा उसे शदीद तकलीफ से दोचार कर गया एक नजर वलिया को देखा जो होटों पर हाथ रखे आंसों को रोकने की कोशिश कर रही थी दारिम ने बेबस इस उसे देखा फिर एपरन उठा कर जोर से टेबल पर फैंक कर तामने रखी कुरसी को जोर से हमारी सदफ तो सदफ वलिया भी डर गई दोनों ने सहन कर गुसे से तनफन करते दारिम को किचन से जाते देखा सुकून मिल रहा होगा तुम्हे मेरे बेटे को मेरे मुकाबले पर लाते एक कड़ी निगास पड़ा ली आंटी ऐसा कुछ नहीं है एकीन करे मेरे बस में होत तो वो अपनी माँ खो देखा अगर इस खांदान के इस अहसान की कदर करती हो तो उसे दूसरी शादी करने के लिए राजी करो तुम जिसी से तो मैं हरकिस उसकी नसल चलाने की खोईशमन नहीं हूँ उसके कानों में जहर उंडेल कर वो भी किचन से बाहर जा चुकी थी व अगर वो मसलसल उसे इग्नोर कर रहा था खामोशी से सरजुकाय वाश्रूम में बंद होके दारी में सर ठाकर वाश्रूम का बंद होता दर्वाजा देखा फिस सरजुकाया रात तक उसका मूड वैसा ही रहा खाने के टेबल तक वो खामोशी रहा सारी म दो हफ़तों की कर जाने नहीं देते थे आपने और टार्ट बना लिया था दारी उन दोनों से एकसर बेनियास एकदम वलिया से मखातिवा वो एकदम चौंकी उमीद नहीं थी कि इतनी देर की नाराज़के बाद भूलाय का जी बना ली थी वलिया तो लाए दारी ने नेपकिन से हाथ साफ करते कहा सदफ ये अलतफाद देकर वेचताप खा रही थी आज आपकी बहुने टार्ट का नेमल बदल बनाया है जिस पर ममी ने अपनी बातों के डेकुरेशन भी कर दी थी दारी ने एक मलामती नजर माँ पर डाली उन्हें अंदासा नहीं था वो एकदम इस बात का हवाल कर रही है तो ममी उसे मकाबले में पर मत लाए वो मेरी बीवी है उसे जितना जल्दी आप एकसेप्ट करेगी बहतर है उसके साथ अच्छा नहीं कर सकती तो बुरा भी मत करें वो संजीद की से एक एक लवस बस जोड़ दे कर बोला क्या मैं तुम्हारी दुश्मन हूँ उ अगर जो अगवा शुदा का टेग लगा है वो मैं आखिर दिल की बाद जुबान पर आ गई अगर आपकी अपनी बेटी होती उसके साथ ये होता कि आप उसे घर से निपाहा निकाल देती आज वो खुलकर उनसे बात कर रहा था क्या बकवास कर रहे हो वो तड़क कर बोली सिर्फ ये सोच करी आप देहल गई है तो सोचे वो जिनकी बेटी है वो किस तकलीफ से गुज़ी होंगी लमा भर को उसकी मा ना बने मगर ये सोच लेकर आपकी बेटी इस जगे होती तारिम की बात का उनके पास कोई जवाब नहीं था कोई भी जवाब दिये बिनाव खाम करनी में वो वॉक कर रहे थे दोनों खामोश थे एक बात कहूं वलिया ने हिम्मत मुझतमा करकि कबसे दिमाग में चलने वाली सोच और इरादे को अलफास का जामया पेनाना चाहा कहें वलिया ने एक नज़र साथ चलते दारिम को देखा गिरे ट्राउजर पर स्किन कलर की टी-शर्ट पहने रफ से हुलिये में भी वो अचीब दिलकशी रखता था रात के पहर इस वक्त हासी खुनकी थी मगर इस लमें उन दोनों को अपनी मुंतशा सोचों के सबब महसूस नहीं हो रही थी आप दूसरी शादी कर ले उसकी बात पर लमा भर को रुका उसकी जान में तो था कि वह वाविला करेगा शदीद गुस्ता दिखाएगा मगर वहां तो सुकूत था मेरे लिए सिर्फ आपका नाम ही बहुत है मैंने तो इतने की भी चान नहीं की थी आपने मुझे कहा था इस रिष्टे को आगे बढ़ाने की मर्सी मुझ पर है मैं इस रिष्टे आपकी मा के मुकाबले पर आजाओं महबत की है आपसे आपके हर रिष्टे से महबत में तकलीफ नहीं दी जाती आपसे ही सीखा था आंसों से भरी आँखों ने दारिम को बेबस किया जब फाहस रिष्टा जुड़ने पर आपको मैंने ये कहकर मना किया था कि मैं अपनी मा पे बुझ दिलि के ताने दे रहे आपकी मा के सामने डर चाओं गुनेकार बन चाओं लगा के एक और कहर को आवाज दू नहीं दारिम ये नहीं कर सकती मैं अपनी ताकत रिष्टों पर दिखाने के हकमें नहीं उस रिष्टों के लिए तो इस्तिमाल कर सकती हूं मगर बसी सिरो दी, इसहार भी तो किया तो कहां, सरे रहा, वो दोनों ही अजीब थे, दारीन ने इसहार किया तो भीड में, और वलिया ने इसहार किया तो सरे रहा, कुछ महबते वाकी अजीब होती है, गर्स सिपाक, उन दोनों ने एक दूसरे से ऐसी ही महबत की थी, जिस इतनों की चाहा से मुबर्रा, जात की हुसूल की चाह लियो, दारीम ने अपने गिले होते बाजू, खोर को उसे अपनी हसार में ले लिया, अब उसे कुछ और सोचना था, वो घुस्से में है, उसके बाद पर उसके कंदे से सर उठा को से देखा, वो नाखुश है, और नाखुशी उससे को ही जर्म देती है, वलिया ने उसके तस्यीर की, अच्छा फ़र्ज करो, दूसे शादी कर लेता हूँ, मगर जानती है, उसके बाद पर सवाले निगाहों से देखा, दोनों में तवाजन, पहली के हुकुख पूरे करके फिर दूसरी करना, उसकी बाद पर उसका खामुशी से वापसी किरा ली, बुजदिल, दारिन की मस्कराते लेजे ने उसे चड़ाया, हाँ, हूँ बुजदिल, मुड कर उसे घुरा, भगोडी भी, उसके करीब आते एक और लकप से नवाजा, हूँ कियास, और मज़े से कंदे उचका कर बोली, अच्छा दूसरी श अच्छाई से यहाँ भी अपना ही सोचा है, खुद्गर्स हसीना, वापकी असीर है, उसकी बात पर वो खिल खिलाई, जब से उसके निकाह में आए थी, यह पहली बेफिकरी की हसी थी, क्या यह महबत के जार का अजास था, दारिन ने उसके चमकते चहरे को देखा, एक इत्हान ना लिया करे मेरा, जितना वक्त चाहिए दे दूँगा, मगर किसी और को हमारे बीच लाने की बात मत करे, अब क्यों संजिद्की से बुला, क्यामत, वाले दिन जब अल्लह कहेगा, खुद्गर्स क्यों बनी, तो आपका नाम ले दूजी, कि आपने बनाया था, सा और वही बात दोराने लगी, फाइदा भी क्या है, दारी ने भी तरकी बातर के सवाल किया, मैं अकेली आपके ताने सुनने वाली नहीं होंगी, उसकी बात पर खुलकर मस्कुराया, स्टूपीड, हस्ते वे घर के सामने आते, उसका हाथ थाम कर अंदर की जानी बड़ा, अ दारीम और आपने एकदम उन्हें शौक देकर उनके अंदर से एहसास वाली बात खतम कर दी है, अब सिर्फ बदला है, और उन्हें घुसा है कि दारीम ने आपको अपनी पसंदिगी का बता दिया, लेकिन मम्मी को नहीं बताया, हाला कि वो हमेशा कहता था कि कोई भी अमीजी करें मगर उन्हें एहसाद दिलाया कि बेजरर है और दारीम को पीछे लगा कर उनसे मतनफर करने वाली नहीं है, सारीम ने तफसील से उन्हें एक एक पहलू दिखाया, देखे डरी, मम्मी का इसे रिश्टा ही ऐसा है कि उसमें जरा सा जोल रिवायती रवयों को ज सोचे की, और मौमला बहतरी के जानिबाएगा, सारीम और उसकी वीवी साइकाइट्रिस्ट थे, दो साल पहले उसकी वीवी ने इसलाम कुबूल कर लिया था, और अब उसका नाम जैनिफर से नाजिश हो गया था, यावन ने सारीम को एक एक बात बता कर उसे मदद चाही, स इसी तरह साइकलोजी में भी हम मफरूजों पर ही बात करते हैं, कौन सा रवया ममी को वलिया के लिए बहतर कर दे, और वलिया को इस फेस से निकाल दे, कुछ नहीं कहा जा सकता, उचन पल रुका, वलिया के बुजदिली इस वज़े से है कि वो बहुत बड़े ट्रामा से गुसरी है, यह चोटी बात नहीं होती कि आप रेप विक्टम का केस बनते मनते बच जाए, और उस पर उसने खुद को बचाने के लिए ही सही बहरहाल शमस को बेदरीग मारा, यहां तक क्यों मरते मरते बचा, कोई भी नरम दिल इनसान सिफ एक जानवर को गलती से मार दे तो रातों की नींदे उड़ जाती है, तो एक जीता चाकता इनसान था, बेशक वो नरमी के लायक नहीं था, लेकिन वलिया ने मारा तो है न, यह सब चीज़ें मिलकर अभी उसको इस फेस से बाहर नहीं निकाल सकी थी, कि दारिम ने निकाह का मौमला चेर दिया, उसे समलन कभी मौका नहीं मिला, मैं यह नहीं कहता कि आपका यह फौरी फैसला गलत था, मगर यह इतना गलत ना लगता, अगर ममी के जाने उसे वैसा ही रवीया मिलता जैसा आपके और दारिम के जाने से मिल रहा है, अब वो इस ट्रामा से और एक और साइको टेंशन में चली गई ह और वो अहसास से कम तरी है उन्हें सारिम के एक एक बार ठीक लग रहे थी बस आप कोशिश करे वलिया खुद मम्मी के सामने आए बहादूरी से है तो ये भी एक मफरूजा मगर ऐसे में ये होगा के मम्मी जो उसकी खामुशी और उसकी बुद्दिली से उस पर हावी हो रही है वो रिलाइस करेगी कि उसे दारिम की जिंदगे से निकालना या बिना किसी वज़े से यूं हर लमा उसकी तजलीर करना आसान नहीं है सारिम ने बात पूरी की थेंक्यो बेटा यावर तशक्र आमेज लचे में बोले इतनी दूर होकर भी वो इन सब के लिए बेहत परिशान था मेरे घर का मौमला है मैं आप सब की मदद ना कर सको तो मेरे डिग्री किस काम की उमस ने खवगी से बोला चलो तुम अपना काम करो बाकी देखते हैं यावर ने फोन बन करते कहा देख लो अब हो गया तुम्हारा शौक पुरा वो मेरा बेटा है मेरा दारिम है सदफ उसे चैलेंज करती निकाहों से देखकर तमसकर उड़ा रही थी सामने दारिम और उसकी दूसरी बीवी खड़े थे दारिम खामोश था तो मैंने उन्हें मना तो नहीं किया था मैं खुश हूँ कि उन्होंने आपकी बात मान ली है उपस तो लहजे में बोली काफी दिन उसने तुम्हारी बीवी की हैसे से वक घुशा लिया है अब उसे पैसे दो और अपनी जान चुड़वाओ सदफ की बात पर वलिया कच्छरा लुट्टे की मानी सफैद हुआ आंटी आपने दारिम की दुसरी शादी के लिए ऐसी कोई शर्त नहीं रखी थी आंसों को गोला हलक में अटका हाँ तो मैंने भी कब कहा था कि वो तुम्हें भी साथ रखे उनकी चाल पर वो चकरा कर रह गई वलिया ने आज भी निकाहें दारिम की जानी बठाए कि वो उच्छ कहे कर मगर वो तो नज़रे चुडा रहा था तो क्या वो भी ठक गया था बस यही तक साथ निभाना था उसे तलाग दो और निकालो यहां से तहकमाना लहड़र में दारिम की जानी देख कर क्या हुआ? दारिम उसके कंदे पकड़े जिंजोड रहा था. वलिया ने पट से आंके खोली, दारिम सामने था. रोती बिलक्ती वलिया को समार रहा था. आप मुझे तलाग तो नहीं देंगे न? वो अभी तक कुछ देर पहले वाले लम्हे के सहर में थी. दारिम का कंदा था में वो यकीन चा रही थी. दिमाग सही है, लहजे में गुस्ता चलका. अब जब थोड़ा होश आया है तो देखा कि वो और दारिम तो बैट पर है. आपकी दूसरी बीवी कहां गई? कुछ हैरान होकर दारिम से पूछा जिसने शिकायती नजरों से उसे देखा. दिमाग के गहरे से निकली ते तो बनाम भरी सांस ली, जो कुछ देर पहले हुआ था, वो फौब था. कभी ये भी देख लिया करो, कि मैं और आप महबत के सफर पर रहे. लेकिन नहीं, फौब भी ऐसे देखना जो मुझे जलाए. दारिम ने से वापस लिताते, बुरे बुरे मु बन आते कहा, आप मुझे छोड़ेंगे तो नहीं, वो अभी भी खौब में मिलने वाले शौक के जिरह सर थी, नहीं मेरी जान. उसका सर अपने कशादा सीने पर रखे, उसके गिर्द बाजों का घिरा तंग गिया, ऐसा कभी नहीं हो सकता, उसका इतना कहना ही. विलिया के आसा थटा कर उसके बाजों पर गिराफ्त मस्बूत की, ऐसे जैसे उसे अब कभी खुद से दूर नहीं होने देगी. सोने की कोशिश करो, मैं मर भी गया, तो मिले हूँ आप ही के संग रहेगी. उसके बात पर वलिया ने उसके सीने सर उठा कर दहल कर उसकी जानिद देखा. दा आपने रिष्टा नहीं बढ़ाना और मुझे पकड़ा ऐसी हुआ जैसे मेले में गुम हो जाओ का. दारिम हलकी फलकी बाते करके उससे रिलेक्स कर रहा था. हा ना, खुआप में तो बेदीद बने हुए थे. और फिर से अपने ख़चात मजे से बतान लगी. दारिम का ना सो चुका है तब आहस्ता से बैट सुठी. वो अश्रूं के जाने गई वजू करके जा नमाज बिचाई. इस वक्त से बहतरीन वक्त हो ही नहीं सकता था अल्ला से बात करने का. दो नफिल पढ़का सिजदे में गिर गई. ऐ ला, मेरी मदद फर्मा, मैं इस आजमाईश में नहीं उतर सकती. मुझे इस आजमाईश में मट डाल. आंटी का दिल नरम कर दे. या मुझे उनकी बाते बरदाश्ट करने का होसला दे दे. मैं इतने अच्छे शरीक हयात की नाकदरी करके तेरी नेमत की नाशुक्री नहीं कर सकती. मेरे दिल में और इतने प्यारे शक्स के दिल में मेरे लिए महबद डाली है. तो हमारे एद्वित वालों को भी हमारे जिन्दगी को सहर करने की तौफिक दे. मैं दारिम के दूसरी शादी नहीं करवा सकती. कि मेरे बसमें नहीं. ना मैं उसकी मां से अपने हग के लिए बत्तमीजी कर सकती हूं. तो अल्ला उन्ही उसकी महबद का जवाब महबद से दे सको. मैं बेसकून रहती हूं. जब उसकी महबद भई नजरों को बेफैस चाने देती हूं. यह शक्स मेरी सद महरी के तो लाइक नहीं. यह तो हर लमा महबद के जाने के लाइक है. मैंगर मुझे लगता है उसकी मां को नारास करके जो मुहबत हासिद की वो मुझे रास नहीं आएगी इस से पहले कि ये शक्स मेरी महबत ना मिलने से मुझसे मूँ मूँ ले या ठक जाए इसकी माँ का दिल मिरे लिए मूम कर दे मेरी मदद फर्मा मैं कल उनके सामने जाकर उनसे बात करना चाहती हूँ मुझे हिम्मत देना कि जहां ये शक्स मेरे लिए इतना कुछ कर रहा है मैं उसकी माँ का दिल अपने लिए हमवार कर सको एए ल्ला मुझे हिम्मत देना वो मसलसल आला है से दुआ गो थी ना जाने कितनी देर वो वही बैटी रही उसे वक्त गुषने का अंदाजा ही नहीं था बस ओ लुछा को मना कर ही उठना चाहती थी और फिर ऐसे वक्त जब ल्ला से उसका बंदा कुछ मांगता है तो ल्ला कभी उसे खाली हाथ नहीं लॉटा था ये वक्त तो ल्ला का भी पसंदिदा है और यकिनन वलिया भी उसके पसंदिता वद्दों में से थी जो वो हर मुश्किल के साथ उसके लिए आसानी भी लिखता था सुबह जिस वक्त यावर और दारन वॉक और जॉगिंग पर निकले वलिया को वो वक्त सदफ से बात करने के लिए बहतरीन लगा उसके आदत थी नमास पढ़कर वो कुछ देर कुरान पढ़ती थी चंद सफे पढ़ने के बाद उसने फिर से अल्ला से दूआ मांगी दलकते दिल से वो यावर और सदफ के कमरे के बाहर खड़ी थी अल्ला का नाम लेका दरवाजे पर दस्तक दी कमिन के आवाज पर वो कमरे में दाखली सदफ के तो वहम गुमान में भी नहीं था कि इस वक्त वो उनके कमरे में आएगी क्यों आई हो लहजा तीखा था खुट बात करनी है आपसे वो इनके लहजे की परवा की बिना बैट के करीब आई जहां वो बैटी कोई किताब पढ़ने मसरूफ थी उसकी बात पर उन्होंने बुरा समू बनाकर तवर्जे फिर से किताब के जानी मभजूर की जैसे उसे देखना ना चाहती हो इस रवए के बाटूत उसने होसना नहीं हारना था वो उनके करीब दो जानों बैट गई क्या कर रही हो उससे इतनी बेखबर भी नहीं थी जितनी बन रही थी उटो यहां से उन्हें बुरा लगा क्यूं वो नहीं जानती थी फिलीस मैं आपका जादा वक्त नहीं लूँगी उटे यही बैट कर कह लेने दे उनके बैट पर फैली टांगों पर धीरे से हाथ रखा कुछ लंगस हमारे फोल चटखाने के लिए काफी होते है मैं जब पहली बार आपसे मिली तो अंताजा हुआ दारिंग की परवरिश वाकई एक अजीन गोदने की है वो सामने मوجود साइड टेबल पर रखे लेम के जानी देखते बोलना शुरू हुई उचाते हो भी उसे खामोश रहने का नहीं कह सकी फिर आप मेरी इंस्परेशन बन गई आपका अपने साथ रवया देखकर मुझे आपसे बेहत महबत हो गई और मैंने सोच लिया जिन्दगी ने जब मौका दिया आप ही की तरह इंसानिये की खिदमत करूँगी इसकी बात पर उन अज़रे चुड़ा गई मगर कभी कभी हमारे दूसरे के बारे में ख्यालाद गलस साबित होते है उसका अंदाजा तब हुआ जब आपको मुझसे नफरत हुई मैंने कभी दारिम को लुभाने की कोशिश नहीं की मैं उनके और अपने दर्मियान मौझूद इस स्टेटरस के फर्क से बहुत अच्छी तरह आगा थी इसलिए जब उन्होंने मुझसे अपने ऑफिस के एनिवल डिनर की रात इज़ार महबत किया मैंने उनकी रती भर हुसला वजाई नहीं की और उसी रात मेरी माने मेरे रिश्टा पका होने की खबर सुनाई मुझे वो मौका बहत्रीन मौका लगा जिसका फायदा उठाकर मैं दारिम को किसी भी इमत्याई कदम से रोक सकती थी और मैंने कुछ दिन बाद उन्हीं एक खबर सुना कर ऐसा ही किया मैं इस बाद से इंकारी नहीं कि मुझे उन्से मुहबत है क्योंकि शायद कुछ लोगों की मुहबत अल्लहा खुद बाद दिलों में डाल देता है हमें उस लम्हें नहीं पता होता कि ऐसा क्यूं हुआ लिकिन फिर जल्दी या बदेर अल्लहा की हिकमत समझ आ जाती है मैंने कभी नहीं चाहता ना चाहती हूं कि मेरे वज़े से दारिम आपके बदे मुकाबल आए माओं के रुद्बे तक दुनिया का कोई और रिष्टा नहीं पहुँच सकता ना ऐसी वेवकुफाना खुआश रखनी चाहिए वो आज भी आपके बेटे हैं वो कल भी आपके ही बेटे रहेंगे मैं हरकिस उनको आप से छीन नहीं सकती ना ऐसी चाह है मैं गुनेगा नहीं हो सकती इसलिए आपको मा समच कर आप से दर्खास करने आई हूँ कि पिलीज आप इस इंसेक्रिटी में ना रहें विलिया कहती जा रही थी सदफ ने उसे एक बार भी नहीं ठोका उसने हिम्मत मुश्तमा करके कहा अगर मैं रेप विक्टम होती तो आप यकीन करें मैं मर जाती मगर दारिम से कभी शादी करके आपको और इस घर के किसी फर्द को तकलीब से रोचार ना करती अब की बार उसकी आँखों में आंसू जिल मिलाए सदफ की आँखों में उसे इस लमी महरूमी नजर आई मैं गरीब हो सकती हूँ बुरी हो सकती हूँ मगर मैं जूटी नहीं हो सकती उनकी टांग से हाथ उठा कर उसने उनके किताब पर धरे हाथों पर हाथ रखा दारिम की दूसरी शादी करवाना मेरे बस में नहीं है मैं ये जल्म अपने साथ नहीं कर सकती ना दारिम को इस अजिया से दोचार कर सकती हूँ आप मुझे उसके लिए माफ कर दे और दूआ कीजेगा आसो ठाकेलते वो इस लब में बड़ी तकलीव से गुसर रही थी अल्ला मुझे मौझे मौद दे दे ताकि आप फिर उनके लिए दूसरी बीवी ला सके खुदकशी हराम ना होती तुम ये कपकी कर चुकी होती आप तो माँ है ना अलाद के लिए दिल से निकलने वाली दूआ कुबूल होती है बस दूआ करे मैं इतने सारे बोज़ कंदों पर रखकर ठक गई हूँ आपकी नफरत का बोज़ तारिम की महबत का बोज़ तोनों ने मुझे अद्मुआ कर दिया है पता नहीं कौन लोग होते हैं जिन्हें दुख मिलने के बाद हार्ट अटेक हार्ट फेलियर हो जाते हैं मैं तो हर लमा अजियर से गुजर रही हूँ पता नहीं मेरा दिल बंद क्यों नहीं हो जाता आंके जुका कर चेहरे पर बेहने वाले आंसों को सदक से छुपाया मुझे माफ कर दीचे का उनके हाथ से हाथ उठाकर आंसों साफ की सदक की दिल को कुछ हुआ खामोशी से उठकर चेहरे आई थी वैसे ही उनके कमरे से बहार निकल गई तारिम जिस लमें वापस आया वा किसी गहरी सोच मुटला थी क्या सोच रही है उसने दारिम के कमरे में आने का नोटिस भी नहीं लिया था सर उठाकर उसे खामोश नजरों से देखा क्या हुआ अभी तक रात वाले खौफ का असर है उसके करीब बैट पर बैटते वो शरारती अंदास न बुला वलिया हुले से मुस्कुराई नहीं मैंने अपनी हर कोशिश कर लिया बस मैं इतना ही का सकती थी उसके कंदे पसर रखे वो क्या कह रही थी दारिम को कुछ समझ नहीं आई क्या कह रही है किस बारे में उलजा मुझे कुछ दिनों के लिए मेरे घट छोड़ाएंगे कुछ दिनों के लिए उसकी बात पर वो छिटका क्यों? उसके सवाल पर उसके कंदे से सर उठा कर वलिया ने भवे सुकिड़ी क्या मतलब क्यों? शादी हुने का ये मतलब थोड़ी है कि में अम्मा के पास नहीं जा सकती उसने अचंबे से पुछा दारिम ने एक सफाथ नज़र उस पडाली पहली बात तो ये कि आपका असल घराब वो नहीं ये है दूसरी बात ये कि आपने जो पहली बात की थी उसका मकसद क्या है फल्यान एक गहरी सांस भरी कुछ नहीं बस ऐसे ही कुछ बातों का कोई मकसद नहीं होता बस हम अपने दिन की तसली के लिए कुछ रस्वात को अलफाज दे देते हैं आंखे जुकाय बोलती हो दारिम को बहुत डिस्टरब लगी दो दिन बाद सारीम और उसकी फैमिली आ रही है दारिम ने जिसे रोकने का जवाज जुटा हाँ इसलिए बस दो दिन के लिए ही जा रही हूँ उसकी बात पर वो सर हीला गया ओके आप तैयारी करो मैं आफिस जाने से पहले आपको छोड़ दूगा दारिम की बात पर वो सर हीला गयी सब खैरियत है ना वो जो बैक समित आई थी सारा को कुछ खटकी क्या हो गया है अमा अगर मैं चन्द दिन रहने आऊंगी तो इसका मतलब है कि कोई खैरियत नहीं है फिर ही आऊंगी सारा के तश्वीश बरे अंदास पर जुण लाई नहीं मैंने मतलब नहीं धा सारा कड़ बढ़ा गई अच्छा तुम आराम करो यमना उसके पास ही बठी थी क्या हुआ है परिशान लग रही है उसके चेहरे पर फैला तफक्र देखकर बोली कुछ नहीं बस ऐसी उस दिन जब मैं आई थी तो तुमने कोई बात करनी थी वलिया को एकदम याद आए आपा वो असल में न वलिया के एकदम पूछने पो उसका सांख सुकड़ा क्या है यमी बोलो न वो पहले ही परिशान थी और अभी यमना और परिशान कर रही थी आपा वो फाहत के घर फोन कॉल मैंने और शेजाद भाई ने करवाई थी यमना ने आँखे बन करके जल्दी से बता दिया क्या यमना की बात पर वो एक चीख नुमा आवाज उसके हलक से निकली यमना ने तेजी से उसके मूँ पर हाथ रखा प्लीज अमा को मत बताना मुझे माफ कर दो मुझे और शेजाद भाई को लगा था कि ये सब करके हमारे उनसे जान छूट जाएगी और तुमारे दारिम भाई से आराम से शादी हो जाएगी शेजाद भाई को भी दारिम भाई नजरों से देख रही थी आपा यकीन करो हमें अंदाजा नहीं था प्लीज माफ कर दो कबसे गिल्ट है मगर मैं तुम्हें बता नहीं पारी थी ना मौका मिलदा था वलिया सर पकड़ कर बैड़ गई और अगर जो दारिम को अप पता चल जाए तुम्हारा और शहजाद का इ तुम तोनों ने बहुत गल्त किया है उसे मलामध धी नजरों से देख कर रेंगई आपा तुम्हारी मोहबद में किया था सच में हमें अन्दाजा हो रहा था कि दारिम भाई तुम्हें पसंद करते हैं यमना एकदम उसके कले लगकर जैसे उसे काम डाउन करने लगी मोहब पहले ये सोच लेना कि तुम्हारी अच्छी नियांत का खम्याज़ा भी कभी कभी अपने बुगत सकते है। यमना जरूरी नहीं होता कि हर अच्छी चीज हमारे मुकदर में हो। उसका होना ना होना सिर्फ अलला जानता है कि वो क्यूं है और क्यूं नहीं हम इस кажется को नहीं जान सकते हैं क्यूंकर हर चीज और शक्स हमारे लिए नहीं होते हमें खैर नजर आने वाली चीज में कभी कभी शर्ट छुपा होता है और जो शर्ट नजर आता है कभी कभी उसी में खैर होती है लेकिन इसका भी अंदाजा हम नहीं कर सकते बस अपनी फैसले लह पर छोड़ देने चाहिए उस अल्ला ने जो बह सान से मिलने वाली तकलिफ के मदावे भी अल्ला ने साथ साथ रखे होते हैं वो बुर्दबारी से समझा रही थी मैं दारिम भाई से माफी मांग लूँगी उस शर्मसार लहजें बोली जरूर वलिया उसे मजीज हमिदा नहीं करना चाहती थी इसलिए बात समिटी शाम में बैठी मुस्तिफा को पढ़ा रही थी जिस वक्त दर्वाजा बचा जाओ देखो मुस्तिफा को दर्वाजे के जानी भेजा थोड़ी देर बाद मुस्तिफा के हमरा दारिम को अंदर आते देखका वो हिरान ही खायरियत ना सलाम न दूआ दारिम ने उससे सलज़निश की ओ सौरी असलाम अलेकुम मगर आप इस वक्त हैरानगी सवा थी वो तो उसे कह कर आई थी के दो दिन रहेगी आपकी अम्मा का घर है तो मेरा ससूरा ले मैं जब मर्जी आऊं वो बेनियाजी से बोला दारिम की आवास सुनकर सारा भी बाहर आई बढ़कर उसके सर पर प्यार सुबा से वलिया की खामुशी देखकर जो घबरात हो रही थी दारिम का नॉर्मल रविया देखकर तसली हो गई बैठो बेटा उसे उनुस खड़े देखकर बोली नहीं आउंटी वो मेरे फॉर्म हाउस पर कुछ फ्रेंड्स आ रहे हैं तो इसलिए वलिया को लेने आया मस्कुराहाट रोकते दारिम को गुस्ते से देखती हो पैर पटक कर अंदर के जानी गई बैठो बटा पानी तो लो यमना बैटे दारिम भाई आये हैं पानी ला यमना का आवास लगाए जो कमरें बैठी पर रही थी और बैटा अमी अब्बू ठीक है उनके हमरा चार काम किया आपको कहां भी था कि मैंने दो दिन अमा के पास रहना है वो खफ़ा से रहज़ें बोली हाँ तो यार अब एकदम प्रोग्राम बन गया अगले हफ़ते आठा ना उसे तसलिए थी कौन से दोस्तों का प्रोग्राम बना है अब वो मजीद तफ्तीश करने लगी है क कुछ दारिम के मुक्तसा जवाब पर उसने भवे उचखाई मैंने तो कोई खास कपड़े भी नहीं रखे थे अब उसे एक और फिकर लाहा कुई कोई बात नहीं आप ऐसे भी मलेका अलिया ही लग रही है दारिम की बात पर उसने कड़ी निगां डाली सच्च में वजाक न खामद नहीं आई वो किस कॉल की बात कर रही है जो यमना और शहजाद ने फहद को की थी उसने वजजाहत कियो मस्वराया हाँ जिस दिन आपके साथ वो साया हुआ और जब मैं आपको हस्पिटर लेकर गया था शहजाद ने उसी दिन मुझे सारी बात बता कर माफी मांग दारिम ने सरसरी अंदाज में बताया आपको घुसा नहीं आया उसे उसका परसुकून अंदाज देखकर हैरत हुई जाहर है उसलमें तो बहुत आया था इसलिए कि मेरी पोजिशन आपके सामने खराब हुई थी और फिर आपने इतनी बाते सुनाई थी सबसे बढ़कर शर्म सार किया था आइम सो सोरी वो उसी शर्मिंदगी के सिरे सर बोली कोई बात नहीं गुजरी बातों को जितनी जल्दी भुला दिया जाए उतना अच्छा होता है वन्ना वो दिमा की तरह हमें खा जाती हो कुछ बावर करवा रहा था और अगर तुसरे भुलाने नहीं वलिया ने उसे गहरी संजीदगे से पूछा हम दूसरों को खुद पर इतना हावी ही क्यों आने दे कि हमारी सोचे हता के हमारी सांसों के कुल मुखतार बन चाए ये उनकी गलती नहीं हमारी गलती है दारिम के बात पर उसे नजर जुका कर हातों की उंग्लिया मरोडी आप घर में बता कर आए हैं कि हम फार्म हाउस जा रहे हैं कुछ सोच कर उसने दारिम से पूछा हाँ मैं पहले घर गया था अपने कपड़े लिये थे तो मम्मी घर पर ही थी उनने बता आया था उसकी बात पर वलिया ने एक नजर उसे देखा उनका मूट कैसा था उसे सुबा क इसकी बात बताना भी नहीं चाती थी लेकिन बेचैन भी थी के सदफ के बारिम पता चले नजाने इसकी बातों के बात उनका क्या रद्यमल था बिल्कुल ठीक था हलाके मज़े लगा था कि वो कोई तंसिया आपके हवाले से कोई चुपती हुए बात करेगी लेकिन उनने बड़े आराम से कहा अपना और वलिया का ख्याल रखना मुझे खासी हैरत हुई दारिम के बात पर उसमें खुशकवार हैरत से देखा कोई बात हुई थी आपकी ममी से इसकी हैरत दारिम से चुपी नहीं रही नहीं मैं तो वैसे हैरान हुई हूई हूँ जैसे आप हुए ह एक दम बात बदल गई उमीद की एक किरन नजर आ रही थी कुछ देर बाद वो लोग फॉर्म हाउस में मौझूद थे वहां पहुचकर क्या वहां बुजरे पल एक फिल्म की तरह वलिया के जहन में गर्दिश कर गए दारिम तो आते ही सो गया चबके वो वहां मौझूद म बहुत खुश हुए महमान कब तक आएंगे किचन में बैठी वो चाय पी रही थी जब उसने एक मुलाजमा से पुछा कौन से महमान उसके सवाल पर चौंकी साहब के महमान मतलब दारिम के दोस्तों ने आना था ना उसकी बात पर उनके चहरों पर अभी बी उलचन थी नही बीबी साहब ने तो बस कहा था कि मैं और तुम्हारी बीबी आ रहे हैं मेमानों का तो नहीं बताया था इसकी बात वो चाय छोड़का देज़े से किचन से निकली कमरे में दाख लोई तो दारिम बीबी और अंदे मूँ बैट पर लेटा सो रहा था गुस्ते से उसका कंद अडियल गोडी की तरह इड जाना था दारिम के बात पर उस अदमे से बेहाल हुई मैं गोडी लगती हूँ आपको पूरी बात में से उसने क्या कमाल बात निकाली थी तश्विया दे रहा हूँ डफर दारिम अफसोस में सर इला कर बुरा तो तश्विया के लिए आपको ग अलाकर सामने बड़े सोफे पर जा बैठी अभी मैं और भी बुरा बने वाला हूँ जस्ट वेट एंड वाट डारिम के गंभीर आवास पर उसका दिल धड़का क्या मतलब उच्छोंकी कुछ बातों का कोई मतलब नहीं होता बस जजबात को अलफास दे दिये जाते हैं कोन की बात पर उसे खत्रे की घंटिया बच्ती सुनाई दी आपके रादे ठीक नहीं लग रहे उसने खबराते वे अपने ख़चात जाहर किये मेरी जान मेरी तो नियत भी ठीक नहीं है दारिम के रहजे की गंभीरता कम नहीं हो रही थी दर्वासे पर होने वाई दस्तक में उ उसे लिए वो वहां मौटरूत कुर्सियों पर बैठा जब कभी हम अपने इद्गित के लोगों से मिलने वाली तकलीफों से ठक जाएंगे तो चंद दिन यहां आ जाया करेंगे दारिम की बात पर वो हॉले से मुस्कुराई और जब मुझ से तंग आ गए अपने दाये जा अचाए सुर्खी को देख चुका था मगर उसे तंग करने का इरादा मौकिफ नहीं किया पानी में चांद काक्स कितना अच्छा लग रहा है वलिया ने उसकी फुद पर से तवज्ज हटाई मेरा चांद भी बहुत अच्छा लग रहा है महबत पाश लहजे पर उसने बेख का इसार इसकदर खुल कर क्यूं कर रहा था क्यूं वलिया भी तो इनसान है और बाकी भी उसकी जाने से हत्तल मगदूर एहतिरास किया नहीं बाकी इनसान है और वलिया मेरी जान है दिन की धरकन तेजवे आप यह सब बाते सुनाने मुझे तनी दूर लाया है वचा कर भी नजरों को फुद पर से हटा नहीं पा रही थी नहीं महबत करने यहां लाया हूँ दारी ने मुसक्राहर दबा कर कहा उफ मैं जा रही हूँ एक दम वो वहां से उठे अच्छा बैठो कुछ बताना है आपको उसका बाजो पकड़ कर वापस खिंजा मैं आपके शौप पर रेस्टोरेंट बना रहा हूँ रिसेप्शन के बाद आप वो जॉइन कर रही है शहजाद दिलावर सब आपके साथ होंगे और मैं इस बारे में कोई आर्गिमेंट नहीं सुनूंगा मुझे अपनी वलिया के वो सब वाप पुरे करने हैं जिने लेकर वो इस भीड का हिस्सा बनी थी माजी में क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसे सोच सोचकर लकीरे खिशने का फायदा नहीं आप सुकून तब ही हासिर कर सकते हैं जब हाल और मस्तक्बिल की फिकर करें गुजरे हुए पर हमारा इस्तियार नहीं नहीं हम उसे वापस लाकर सब सही कर सकते हैं हां मगर हमारा अपने हाल और आने वाले कल पर पूरा इफ्तियार है ताके कल को हमारे पास पच्टावा ना रहे दारिम का एक एक लफज उसके दिल में उतर रहा था अब अन्दा चले ठंट बढ़ रही है दारिम के जानिब देखकर उसने मस्कुरा कर इस बात में सरे लाए मुझे अफसोस हुआ कि आपने यमना को मुझे से पैसे लेने से रोका लेटे हुए दारिम ने मामूल की तरह उसका सर अपने सीने पर रखा हुआ था जब कुछ याद आने पर उसने कहा खेर आपकी इसी खुददारी को देखते मैंने आपके रेस्टरेंट का सोचा है ताकि आप खुद कमा कर अपनी जिम्मेदारी निभा और यहसान वाला कीड़ा भी आपके दिमाग से निकले दारिम की बात पर वो हौले से हसी बहुत दात निकल रहे हैं उसके हसने पर उसने चोट की हाँ तो आप इतने अच्छे से मुझे जच करते हैं कि मैं खुद हैरान रह जाती हूँ इसका मतलब है कि आपको मुझे सच्ची महबबत है मगर मुझे नहीं हुई अभी वो लहजे मुझे दुख लाकर बोली हाँ ना आपको वाकर मुझे मुझे महबबत नहीं वैसे जो मेरी दूसरी बीवी खुआब में देखी थी क्या हो प्यारी थी दारिम की बात पर गुस्चे से लेटे उट बैटी और खुंखवार नजरों से इसके जानी देखा बहुत बत्सुरत थी उसके बिल जलाने वाली मुस्चे से बोली तब ही आपका रो रोकर बुरा हाल था दारिम ने अफसोर से सरी लाया वैसे तो कह रहे थे कि दूसरी शादी नहीं करनी अब कल से बहाने बहाने से टॉपिक बार बार चिर रहे उसके सीने पर गुस्से से हाथ मारा हाँ तो आपका जोश देखकर मुझे भी आखर दिर्चस्पी होई गई दारिम के बाद पर उसने तीखी नजरों से देखा हाजरया का नंबर दू उसे कन्वेंस कर लो शरारती मस्कुराहत मसलसल चहरे का हाता किये हुए थी उसके तने नकोश दारिम के मस्कुराहत पर और तन गए मस्कुराते वे एकदम उसकी जानिब जुकते उसके चहरे पर महबत के फूल खिलाए वलिया बुकला गई आप जो मैं करने जा रहा हूं मुझे उस पर हरकिस अफसोस नहीं है आपके और मम्मी के दर्मियान मौझूद सर्द मौरी तोड़ने के लिए जरूरी है उसका कमभी लहजा वलिया के हवास मखतल कर गया दारिम नहीं उसने शदीद खबरा कर उसे रोका मगर महबतों का सालाव उसके लिए रोकना मुश्किल हो गया दारिम ने रिष्टे को बढ़ाने के फैसले का इफ्तियार अपने जिम्मे ले लिया सुबह जिस लम्मे उसकी आँख खुली वो उज़े विक्रे विलिये में सोफे पर बैठी थी हाथ माथे पर रखा हुआ था दारिम के उटते उसने गुसे से उसके जानी देखा क्या हुआ मेरी जान सुबह सुबह किस गहरी सोच हो मुपतला हो इसका शरारती लहज़ा वलिया को सुलगा गया बात मत करे मुझसे इंताए बुरे हैं आप वो फंकारी मुतल मैं हूँ उसने बड़ी मज़े से ये इल्जाम खुबूल किया खबरदार अगर अब आप मेरे पास आये उसे अपनी जानी बाते देखकर वो उंगली उठा कर वान करने वाले अंदास बोली आप दोनों का दिमाग ठीक करने के लिए जरूरी था अब करो मेरी दूसरी शादी का शौक पुरा कपड़ा खुद पर से हटाते वो वाश्रूम के जानी बड़ा और वो सर हातों पर गिरा गई उसके वह मुगमान में भी नहीं था कि दारिम उसके वजूद पर इतने आराम से अपनी च्छाब बिठा देगा वो तो सदफ की रजमन्दी की मुंतजर थी जब तक वो उसके साथ छीक न होती वो ऐसा कुछ सोचना भी नहीं चाहती थी मुझे वापस जाना है जैसे वो वाश्रूम से बाहर आया उसे देखी बिना वो सपार्ट लहजिम बोली जरूर वो तो जैसे तैयार बैठा था मैं कभी आपको माफ नहीं करूँगी नमाकों से देखा जो कल रात से हट धरम बना हुआ था मैं सब की कभी माफी मांगगा भी नहीं तोलिये से मुखुश्क करता वो बावर करवा गया जहर लग रहे इस वक्त की बात पर वो फिर से मुस्कुराया रात को प्यारा लग रहा था उसके चड़ाने पर तन्फन करती वाश्रूम में जाग उसी सारा गुसा वाश्रूम के दर्वाजे पर निकाला घर वापर जाते भी उसका मेज़ाच उखड़ा उखड़ा ही था सारिम तो कल पहुँच तेरे तो मशुरों की खेर नहीं अच्छी भली मेरी बीवी को मुझसे खफा करवा दिया गाड़ी सलाते की नक्खियों से नारासी वलिया को देखकर वो दिल में सारिम से मुखातिपा ये वशुरा भी सारिम का था कि यहुँ वलिया को फैसले का इश्तियार दे कर उसने गलती की है सदव के रविये के बास अगर वो उनकी बातों में आकर कोई गलत खवाश कर बठी तो इसके पास सिवाए पश्टावे के और कुछ नहीं रेगा लहाज़ जरूरी है कि दारिम से अपने होने का यकीन पूरी तरह दिलाए और वो रुष्टा बढ़ाए वगेर मुम्किन नहीं वो जितनी मज़ी बातों से तसली दे लेता मगर कभी कभी जजबाती सहारे की जरत जादा होती है ये बताने के लिए के हमें दुनिया की परवा नहीं और वलिया को इस वक्त उसके जजबाती सहारे की शदीद ज़रत थी दारिम ने सुबाही सारिम को वलिया के शदीद रद्यमन से मतालिक मैसेच कर दिया था मगर अभी तक उसने नहीं पड़ा था वो जबरद्सी का कायल ही नहीं था अपनी आदत के पर खिलाफ जो कर बैठा था अब वलिया के रवये से अंदर एक अजीब जंग चुड़ गई थी आखिर अपने अर्स के दर्मियान इस सर्द महर फामशी को तोड़ने के लिए उसने प्लेयर आउन कर दिया गारना था कि दारिम की दिल की आवास वो भी तो उसे रोशनी की जाने लेचाना चाहता था जिस हिम्मत और होसले वाली वलिया को उसने पसंद किया था वो उसमें वैसी ही वलिया को तोबारा जिन्दा करना चाहता था लेकिन वह जान था कि वो फिर से बैसे ही हो गई है जिस अंदाज मुझे सदफ के सामने अपना आप मनवाया था वो उन्हें सोचने पर मजबूर कर गया था कि कहीं तो उन्हीं की गलती है जो सब उन्हें ही समझाने लगे है और ये काम उस दिन सुबा वलिया ने कर दिखाया था जो काम दारिम की बाते और यावर की तंस नहीं कर सके वो वलिया बड़ी आसानी से कर गई थी अमा के घर छोड़ाओं दारिम ने बिलाखर उसे मुखातिब करने का होसला करी लिया नहीं मुक्तसा जवाब वलिया अपकी बार फुकार में शिद्दत थी मुझे इस वक्त आपकी आवाद भी तुनी उस प्रकाता जवाब देखता हूँ असर स्वीट पर रखकर आँखे मुझे दारिम ने अपकी बार खामोशी क्यार कर ली उसे वैसी रूट वलिया के जोलग में पर आई चो कर ली और दूसरी बार मिलने पर लगी थी दारिम ज़ेरे लख मुस्कुराय वापसी हो रही थी कर पहुँचकर और दारिम से पहले गारी सुतर कर अंदर के जानी बढ़ी दारिम ने गाड़ी अंदर ले जाने की बचा ऑफिस के जानी बढ़ा दी उसने दारिम की गाड़ी स्टार्ट होने के आवाफ कर लेड़ के इंतिहाई बुरे है बुरे का जो आखरी लेवल है बस वो है आप तक यह को दारिम समझकर दिल की भडास निकार रही थी बिलकुल नहीं बोलूंगी आपके साथ एक और धंकी आपकी अम्मा को पता चल गया ना मिनिट से पहले मुझे घर से बाहर करेगी एक और इतिलाव से दी पता नहीं कहां गए होंगे हैं यह फिकर महबत भी तो थी ना जितना भी गुस्सा आजा था महबत का क्या करती अपना बैक भ खार का तग्ये पर सरक्खा और चंदी लबों में गहरी पुर्सकून नीन सो चुकी थी ना जाने कितनी देर सोती रही थी तरवाजे पर होने वाली मुसलसल दस तक पसकी आँख खुली मुंदी मुंदी आँखों पर सामने लगी भड़ी पर वक्त देखा शाम के पांच ब पूछा है अब डाट कर भेजा है लगता था दारिम उसकी अच्छी खासी किलास ले चुका है हाँ वो बस ऐसी आंख लगी पता ही ना चला और जाहत देने लगी हमें तो आपके आने का पता भी नहीं चला था वो तो चौकितार ने और दारिम भाई ने फोन करके बताया द बेज़े या आन्टी वापस आए हैं वो कमरे से निकल ही रही थी जब उसने पूछा जी बड़ी बाजी तो आ गई है आपका पूछ भी रही थी इसकी बात पर उतका खुन खुशक हुआ अच्छा तुम जाओं में आ रही हूं नीचे फिर खुद में हिम्मत पैदा की जो कैसे उसे अलग कर सकती थी एक अलवी ही मुस्कुराहट ने उसके चेहरे का हता किया बैट से उतरकर वार्डॉप के जानी बढ़ी जो दारिंग ने उसे शौपिंग करवाई थी उसमें से एक खुबसरत सा काले और बलू और पिंक रंगों के अमतिजाच का ड्रेस निकाला जिस पर धागे से हलका हलका सा काम हुआ था कपड़े बदल कर मुँ हाथ धोकर उसी के हमरा यरिंग्स पहने जो उस दिन दारिंग में ही दिलवाय थे साथ हलके से पिंक लिपिस्टिक लगाए घने बालों को ढीली सी टोटी की शकल दी उसकी तैयारी मुकमा ती शिशे के स सामने खड़े होकर खुद पर एक तनकीदी निगार डाली एकदम नजरदारिंग के परफ्यूम पर पड़ी उठाकर हलके से खुद पर स्प्रे किया आंखे बंद करके इस खुश्बू को सांसों के हमरा अंदर उतारा हुत्मेल होकर बाहर के जाने कदम बढ़ाए नीचे सामने करसी पर बैठते देखकर उन्होंने अपने बरावर वाली करसी के चानी में इशारा किया वलिया खामशी से उनके साथ रखी करसी पर आकर बैठ गया गौस उसका चेहरा देखा बेटे की महबत के आसार उसके चेहरे से जहलक रहे थे जहान दीदा औरत थी बहुत कु तुम्हें लिए हॉस्पिटल पहुचा मिने एक दोस्त जो उस हॉस्पिटल में डॉक्टर थी और तुम्हें ट्रेट कर रही थी उसने तुम्हारी तस्विर खीच कर मुझे बेजी और ये कहा कि दारिंग तुम्हे लाया है मगर दोनों बड़े बिखरे हुलिये में हैं उसी लमे में हो, अजीब सा दुख था उनकी आवाज में, वलिया यक्टो को ने देख और सुन रही थी, जब मा मा दोंगी न, तब मालूम होगा कि मा बाप में भी ऑलाद को लेकर बड़तरी और कमतरी का हिसास होता है, मा सारा दिन ऑलाद के लिए प्याग देती है, अपना स समझती थी कि मैं अपनी बच्छों की बहतरी न, मकर जब सारिमने शादी की, तब उसने भी बाप को सबसे पहले बताया,ICIA गो, अब जब सार, दारिमने भी तुम्हें पसंद किया, तो भी उसने बाप को सबसे पहले बताया, मुझे ऐसा रगा, मैं उनकी जिदागियों में कहीं हूँ ही नहीं फिर निकाह का फैसला और बागी सब बस तुम से एक अंग देखे चिड़ हो गई मैं अपना गुस्दा उन दोनों पर तो उस तरह ना निकाल पाए मगर तुम मेरे अताब का निशाना बन गई और यकीन करो ऐसे ही होता है हमेशा बरतर अपने से कमतर और कमजोर पर ही आँखे निकाल सकता है वो कभी अपने से बरतर को कब कुछ नहीं कह सकता तुम मेरे रवये से खौफ़दा हुई और मैं तुम्हें खौफ़दा करती गई और ये सब करते में इतनी अंदी हो गई, अंदाजा ही नहीं हुआ कि किस किस तरह, तुम्हारे दिल आजारी कर गई, उनके लेज़े में नमी बुदी, दारिम की बातों से मेरा सक्ती का खोल चटाक रहा था, मगर उसमें आखरी कील तुम्हारी बातों ने लगाई, बेटे मे जल्दी से सदक के बंदे हाथ खोले, मुझे कोई हक नहीं पहुंचता था, कि मैं तुम्हें इसा पहुंचाती, विलिया ने बढ़कर उनके आंसुसाब के, मुझे अंदाजा था, आप ऐसी नहीं है, मगर मैं अंजान थी कि आप ऐसा क्यूं कर रही है, मैं आपको फिर यक यकीन दिला रहे थी, मुझे यकीन है बेटे, अब यकीन करो, अब तो तुम पर फख रहे कि मेरी बहु ने एक हवस के मारे जहन को शिकिस्त दी, वो महबब से उसका चेहरा हाथों में थाम गई, नहीं आंटी, मम्मी, उन्होंने फॉरण से टोका, मैं समझती थी, मैं हौसले वाला होता है, मलिया जैसे उन्हें समझ कई थी, सही कह रही हो, मगर मुझे अफसोस है, एक औरत होकर मैं तुम्हारे लिए लड़ने की बढ़ाये, तुम्हारे ही मुकाबल आगे, बहुत शरमसार थी, आप ऐसे नहीं सोचे, अब मुझसे वादा करे, उसकी बात प वो महबबस से वो ली, आज बेटे की पसंदिद्गी के लिहासों से देख रही थी, तो वो और भी अच्छी लगी, आप भी बहुत अच्छी है, बस ये शैतान है जो हमारे बीच आकर हमारे रिष्टों को कमजोर बनाता है, और हमें आजमाईश से दो ठार करता है, मगर व यावर और दारिम से कम और एक दूसरे से जादा बात तो मस्रूफ थी, वो खामोशी से दोनों का चैसा ले रहा था, यावर से शारों में पूछा उन्होंने मुस्कुरा थे, फक्त विक्ट्री का निशान बनाया, रिसेप्शन की तैयारी कब करनी है, कल सारी मुनासिश प तो फिर तैयारी भी शुरू करनी होगी, तदक न यावर को मखादित किया, जैसे आप कहें, इस विकेंड पे वो आ रहे हैं, तो अगले विकेंड पे रख ले पे, मेरा खयाल है, एक हफ़ता काफी होगा आप खौवातिन की तैयारी के लिए, यावर भी नॉर्मल अंदास सुबार्चित कर रहे थे, इसका मतलब था कि वो इस सब की कुछ ना कुछ वज़े जानते थे, इस नॉर्मल नहीं था तो दारिम, तो बस खामशे से उन तीनों की बाते सुन रहा था, दारिम खाना तो सही से खाओ गटा, उसे कुरसी खिसका कर वहां से उस्ते देखकर सद से वाकिस हो चुके थे, कि वो उलच गया है, कहां तो सदब, वलिया की शकल नहीं देख वही थी, और उसे घर से निकलवाने की ठकर में थी, तो ये काया पलट कैसे, तो जान चुके थे, अब उसे भी आज़ा करना चाहते थे, उसके कंदे पर हाथ रखे, उसे लिए वो ब मुझे पुकार कर माफी मांगे रोने लगी, आज अगर ये लड़की मुझे ये सब ना कहती तो मेरी आंखे कभी न खुलती, हम कभी कभी महबबतों में इतने अंदे हो जाते हैं, कि अवलाग के खुशी किस से और किसमे हैं, उसे बुला कर बस ये सोचते हैं, कि हमारी ओल हमारी हर बात माने, ये बेल अचक अंदाज भी बेटों को माहों से इस वक्त दूर कर देता है, जब वो उनकी महबबत को खुबल नहीं करती, बैटियों की शादी करके भी माएं उनकी माएं रहती है, मगर बेटों की शादी करके वो सिर्फ उनकी बीवी की साज मन जाती है और यू अपना बेटा फोर देती है, यावर में दारिम को खोना नहीं जाती, वो इस लमी आगाही की मंदिलों पर थी, यावर ने उस सुबह की एक एक बात इसे बताई, फिर बचाए उस पर तंस करने के मैंने उसे समझाना बहता समझा, तो मगर अपने रवायों को नहीं पर वो खामोशी रही, इसलिए कि मैं इस बास से वाकित हूं कि वो यहाँ उसे हम से चीने के रादे से नहीं आई, यह नहीं होता तो तुम्हारी अब तक की बातों पर वो लगाए बुझाए करके दारिम को लेकर अलग हो चुटी होती, वैसी नहीं है, शक की निगाह से द तो तुम्हारी हर सोच गलत साबिक कर देगी, दारिम के महबत उसके साथ है, क्या उसे उसे गलत इस्तिमाल करके इस घर पर कोई जारादारी कायम की, मैंने हर सावाल पर वो ला जवाफ हो चुकी थी, एक औरत होते हैं, तुम्हें तो फखर करना चाहिए किस हिमत और होसले के समग देती हो, और अपनी बहु को हर लमो, पचो के लगाती हो, कि ये ही तुम्हारा इल्म है, तुम्हारा तज्रूबा कहता है, बस उसके बार सारा दिन वो घर रहे कर, शायद अपने रविये की बदसूर्दी का सोचती रही, और आज शाम में उसने विलिया से माफी मा नहायत अदब और इत्राम से उन्हें वो सब बावर करवा गई जो यावर और दारिम शायद महीनों लगे रहते तो ना करवा सकते, उसके कित-कित अदब पर वो कुर्बान जाए, सुकून और इत्मिनान उसके रगवपे में उटर गया, ऐसी ही तो बीवी की उसने चाह की बीखते की जो इससे भी पहले, उसके रिष्टों को अधमियत और प्यार दें, उसके बंक कहें, वो ऐसी ही निख़ी। वॉक खतम करके जिस वक्त और ओकमरे में आया वलिया मौश रूम जाकर बरःश करके व topics कमरे में आया, तो वलिया काफी के हम्रह कमरे में मौशूद दारिम नेक्स नजों से देखा जो, उसकी कौफी का कप साइट टेबल पर अपने के बाद वाडरॉप के जानी बढ़ना चारे थी, लेकिन दारिम वहां इस्तादा था, सीने पे हाथ बांदे वाडरॉप से टेक लगाए, उसने गहरी निगाहों से देख रहा था, वलिया के मश्कूक नजरों से देखते सवाल कर गई, शुकर, मैं समझा दुबान कहीं और रख आई हैं, जो इशारों में बाते हो रही हैं, चेहरे पर शरार्ती मुस्कुरार सचाय वो, वलिया को जिच करने का काम शुरू कर चुका था, बहुत पुराना जोख है, भगे उठका करो जिसे बदमजा हुई, जो पुराना है, तो क्या हुआ, हम तो नहीं हैं, फास खड़ी वलिया का बाजो पकर के कुछ और करीब किया, जिसे उसने हजब तवक्या जटक कर फास्ता फिर से बढ़ाया, ममी से राजी हो गई, यमना से राजी हो गई, बाकियों से भी राजी है एक मुझ गरीब से नाराज में कब तक बरकरार रखनी है, उसके अंदास परो महबत भड़ा शिकवा कर गया, उन्होंने मुझे चीट नहीं किया, अंदास नरोटा ही था, हाँ, तो मैंने भी तो आगहा कर दिया था, मुस्कुराट लगों में दबाए, वो उसमें फिर से एक सेकंड पहले बताना, क्या बताना होता है, तो क्या मैं एक पेपर प्लैन बना कर आपके सामने रखता, फिर आपके साइन लेता, वो मज़ाख उड़ाने वाले अंदास बोला, सबर नहीं था आपके अंदा, मैं मम्मी को राजी करने के बाद इस रिश्टे को बढ़ाना चाहते थी, लेकिन आप उसे जगे पर फसीवी थी, तो यार मम्मी अब राजी हो गई है ना, उसकी मन तक समझने से कासर था, तो इस वक्त तो ना आपको पता था ना मुझे पता था, उससे जुटाने लगी, वैसे मम्मी से बात करने के लिए थाइंक्यू, दारिम कुछ याद आने पर बोला, उस तब मैंने आपके लिए नहीं, अपने लिए किया था, मूँ बना खर बोली, मैं सौरी नहीं करूँगा, उसे हनूज नाराज देखकर को याद दिलाने लगा, मैं भी आपके कुछ नहीं सुनूँगी, कॉफी ठंडी हो जाएगी, पी और मुझे क कपड़े चेंज करने दे, उसकी तवज़ बटा कर अपकी बार उसके बंधे बाजों पर हाथ रखे, उसे जबरदसी वाहां सहटाया, दारिम कौफी की जानी बढ़ा, जितनी देर में उसनी कौफी खतम की, तब तक वो कपड़े चेंज करके बाहर आ चुकी थी, मज़ए स उसकी दुआ जरा पसंद नहीं आए थी, कम असकम रोध होके मेरे पास तो रहती थी थी ना, उसकी बात पर वलिया ने बेस आखतम उस्कुरार चुपाई, यह सब करने से पहले सोचना चाहिए था, आपको ही शौक था ना, मेरे अंदर की बहादुर वलिया को जगाने का, यही बहुत था, वरना उसकी शिदत पसंदी पर वो शदीद परिशान हो गया था, आप मनाये अपने हनीमून, चिडाने वाली हसी हसी सोफे पर लेड़के, बुरे बुरे खुआब आएंगे, लाइट बन करते उसे धंका रहा था, नहीं अब नहीं आएंगे, इत्मिना व पर था, और अगर मुझे बुरे खौब आए तो, मैंने कितने प्यार से आपको उस रात तसली दे थी, ये बदला दिया, मेरे रहसानों का, दारिंग की दोहाईया, बैट पर लेटे, वो हर तरह उसे अपने पास आने के लिए कन्वेंस कर रहा था, मगर वो भी टस्यमस नह हो रही थी, वो हैसान नहीं महबत थी, और इस महबत की ही वज़े से मैं आप से बात कर रहे हूं, शुकर करें, अम्मा के घर नहीं चली लिए खपा होका, वलिया ने भी मज़े से उसकी हर दोहाई का जवाब सोच रखा था, अल्ला करें, रात को बिजली करके, फिर फिल्म का रिसेप्शन का ड्रेस नहीं लूगा, फूले मुह से एक बार फिर तड़ी लगाई, आपकी पसंद में मेरी पसंद, वो मज़े से बोली, तो मेरी खुशी में आपकी खुशी क्यों नहीं, तक्ये पे हार ठिका कर थोड़ा सा उंटा होकर उसे नायट बलब की रोशनी मे देखा, तो मेरी खुशी में आपकी खुशी क्यों नहीं थी, वो भी तर्की बद तर्की बोली, मेरी वलिया इतनी धिटका भी नहीं थी, बुरा समू बनाकर वापस सर तक्ये पर रखा, आपका सर है, अब सो जाए, फुद तो कॉफी पीकर नीन भगा ली मुझे सोने दे, मुँ दूसरी जानिक करके उसे खामोश रहने का कहा, सारिम और नाजिश के आते ही, घर में जैसे चहकारे गुंजूठी थी, उनके प्यारे से बच्चे, बहुत जब वलिया के साथ भी फ्रेंक हो गए थे, जैसे ही दारिम को मौका मिला, उसने सारिम को गे लिया, तेरी व दिये थे, अब बता कैसे सही करो, सारिम से मशुरा मांगा गया, अच्छा बेटे, अब सब सैट हो गया है, तो इल्जाम मुझ पर, सारिम उसे आंके दिखाने रगा, सौरी बेटा, इस मौमले में अपना ही दिमाग इस्तिमाल करे, तुम जैसे डपर के साथ इतनी ही नेकी बहुत थी, सारिम ने हाथ उठाकर गोया, उसके मदद करने से साफ इंकार किया, यू आर सो मीन, दारिम उसके अंदास पर मसनी गुस्से से बोला, आखिर भाई किसका हूँ, उसके आंके फिरने पर, वो बुरा सुम बनाया, उसे देखकर रह गया, दो पहर का खाना खाकर नाजिश, सारी मौर, बच्चे ठकर उताने के लिए अपने कमरे में जा चुके थे, सदाफ और यावर रिसेप्शन के लिए मार्की की बुकिंग के लिए निकल चुके थे, अब वो रह गए वो दोनों तो वलिया भी खामुशी से उटकर किचन में जा चुकी थे, रात के म अकेला बैटका टीवी देखता रहा, फिर उपता कर कुछ सोचता किचन में पहुचा, जहां से महबबत शुरू की थी, तो तजदीदी महबबत भी वही से शुरू करने में क्या हाश था, किचन में आते ही काम करने वालियों का हैस्ता से वहां से जाने का इशारा किया, वल कारिम की तबज़े करदन पर मौजूद, तिल ने अपनी जानी मवजूल की, पहले बार तिल ने ही उसे अपनी जानी खीचा था, तब भी किचन का ऐसा ही मनजर था, तब उसे देखने और छूने का हक नहीं रखता था, मगर अब हर तरह का इस्तिकाक रखता था, वामुश इस तरह तंग करेंगे, शर्ते आयत करनी शुरू की, एहद लिये, कभी नहीं, आहिस्ता से सर उसके कंदे पर रखा, रिसेप्शन का ड्रेस मेरी मर्जी का होगा, एक और शर्त, सब आप की मर्जी का होगा, बड़े आराम से मान गया, सोफे पे नहीं सोगी, कुछ चर्ते इसकी भी थी, अकर आप तंग करेंगे तो, अब सोफे की बजाए, दूसरे कमरे में चली जाओंगी, दारिम ने एकदम कंदे से सर उठा कर उसकरू का अपनी चानी मोड़ा, आँखों में शराज समाई थी, मैं कितने आराम से सब मान गया हूँ, अब मजीद धंकिया दे र आराम से आएगी, महबत से भरपूल है, जिम्में कहते हैं समयट लिया, मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे अब अपना नाम और निशान मिल गया है, जिससे ढूनने के लिए, तपती धूप से और नाचाने कितने तूफानों से गुजरी हूँ, पर उठा कर उसके नरम पिखने वाली, आँको मभूत कर रही थी, तारिम बे स्टेल गिरे, थ्री पी सूट पहने, उसकी मैकसी के हमरंग टाय लगाए, बेहत खुबसरत लग रहा था, सब चहरों पर इतमिलान था, मेरे बच्चे कितने खुश लग रहे, अल्ला नजर बच से बचाए, स्टेज से दूर खड़े सदफ ने महबब से वलिया, दारिम और सारिम और नाजिश को देख कर कहा, चारों स्टेज पर बैठे कह कहे लगा रहे थे, आमीन, यावा ने बिजल से उनकी दूआ पर आमीन कहा, कभी कभी बड़ों को अपने बच्चों की खुशियों के लिए खुद को ब बनाएं और रिष्टों को जोड़े रखने के लिए अगर अपनी अना, अपनी खुशियों, अपनी खुशियों की छोटी छोटी कुर्बानिया दे दे तो क्या हच है, रिष्टे भी बच जाएंगे, और महबबते भी कायम रहेगी, मगर ये तो तौफिक भी सिर्फ उनही को कुछ नहीं बताया गया था, मैं आज आपको अपनी फिवरेट जगे पर अच्छी सी कॉफी पिलाने ले जा रहा हूँ, ब्राउन लेदर की जर्केट जिसके नीचे ब्लू शार्ट और ब्लू ही जिन्स थी, वो इस नमें उसे सबसे खुश्रत इंसान लगा, इन तीन मह को इतनी बेपना महबबत दी थी, कि वो हवाओं में कैसे न उड़ती, हाथ बढ़ा का उसके छेहरे पानाने वाली लटो को महबबत से पीछे किया, खदर का स्टालिश, ब्लैक ट्रेस, पैने शॉल को मफलर की तरह गले में डाले, ब्राउन लेदर की ही जैकेट में सोचती कि वो दारिम को इस दुनिया की सबसे हसीन नड़की लगी, या फिर महबबत की नजर हर महबूब को हसीन बना देती है, अब तक तक तो तकरीमन आपकी हर फ्योरेट जगे पर हम जा चुके हैं, ते कौन सी तर्यास की है, उसके सवाल पर मुभम समस्कुराया, कुछ देर ब बहुत पसंद है, आख महबत का जहां बसाए, वो वलिया को बता रहा था, ये तो मुझे पहली बार बता चला, एक हाथ मोड़कर कोहनी टेबल पर ठिकाए, हाथ की मुठी बनाकर ठोड़ी के नीचे ठिकाए, वो मस्नी हरस से बोली, और एक और बात बताओं, अब कि उसका लहजा रासदाराना था, मुझे यहां के ओनर से शदीद महबत हो गई है, उसकी बात सुनकर वलिया ने बमश्किल मस्कुरह चुपाई, अच्छा तो शादी के तीन महाँ बाद ही आंके फिरने लगे, मस्नी गुस्से से दारिम पर आंके निकाले, बस क्या करे, दिल का क्य किसी पर भी किसी भी वक्त आ सकता है, उसने बेचारगी जाहर की, देखो आपको क्या कहेगी, एक तरफ खामुशी से उसकी महबत पड़ी रहेगी, उसकी बात पर वो कब से हसी रोक रही थी खिल खिलाई, मुझे इस दिल पर सिर्फ मैं ही, मैं नजर आनी जही हूँ, हाथ की अचीब गरीब महबत एक दुसरे से करते थे, दी एंड, पिर मिलेंगे, कोई अच्छी सी खुबसरा सी नोविल के साथ, दुआओं में याद रखे का, अपना धेर सारा खयाल रखे का, खुदा हाफिस,